सो विजिबल अडिबल है आल क्लियर आल सेट हलो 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 जल्दी से बचा दीजिए मुझे कि आपको आ जा रही है तो आज जो टॉपिक है वो है स्पेक्ट्रम 1857 रीवोल्ट ठीक है सो मैं आपको बताऊंगा कि हम इस सीरिस को कैसे कॉंटिन्यू करेंगे तो हम इस सीरिस को जो कॉंटिन्यू करेंगे वो ऐसे करेंगे कि जैसे हम alternate days के उपर classes करेंगे alternate days के उपर classes का मतलब क्या है कि जैसे आज है और then Wednesday then उसके बाद Friday हम class करेंगे तीन दिन मेरी class होगी जो है यहाँ पे और तीन दिन हम discuss करेंगे spectrum की series और मैं history को अपने तरीके से बढ़ाऊँगा spectrum को मैं अपने तरीके से बढ़ाऊँगा काफी लोग कहते हैं कि starting वाला जो topic है वो आप जो है वहाँ से start कर दीजिए जो पहला topic है लेकिन history को पढ़ने का अपना तरीका है मेरे पढ़ाने का अपना तरीका है तो मैं start करता हूँ हमेशा पहले 1857 से लेके 1947 ठीक है और थोड़ा सा modern trend होता है तो थोड़ा सा उसमें नजर आ जाती है चीज़ें काफी और फिर उसके बाद जो है हम 1757 डो 1857 का part discuss करेंगे देन आपकी ancient और medieval की बात आती है ठीक है तो लेकिन आज हम जो spectrum discuss कर रहे हैं तो आज मैं पहला lecture ले रहा हूँ आपके साथ ठीक है तो हम discuss करेंगे 1857 रिवोल्ट आज की lecture में अब देखो सीधी सी बात है एक word देखो जी रिवोल्ट का मतलब क्या कहते हो क्रांती लड़ाई ठीक है इस तरह के से so what is the meaning actually meaning revolt अब एक चीज़ बताओ आपकी obviously बात अपने दोस्तों के साथ घरवालों के साथ यार दोस्तों के साथ girlfriend boyfriend की हमेशे लड़ाई होती है कभी ना कभी किसी ना किसी चीज़ के उपर लड़ाई होती है ठीक है जो भी आपके चाहने वाले है अब लड़ाई होती है एक तो होता है गुसा होना एंड में निकाल देते हैं और प्रपर तरीके से लडाई होती है चाहे किसी की भी है चाहे घर में है चाहे यार दोस्तों के साथ है चाहे किसी भी तरीके की है तो मतलब जो चीज़े कठी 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 हो रही होती है उसके बात जो है हम धावा बोलते हैं ठीक है वो धावा बोलन जो है वो क्या है actually लड़ाई है तो ऐसे ही हमारा 1857 का revolt था ऐसा लोग बहुत कहते हैं कि हाँ जो चर्बी वाले कार्टूस that is the infield rifles उसके कारण जो है ये हमें revolt देखने को मिला but actually जो है वो यही reason नहीं है वो यही reason नहीं है सिर्फ अकेला यही reason नहीं है कि हाँ चर्बी वाले कार्टूस आये थे that means आपके infield rifles आये थी और जो है revolt हो गया ऐसा नहीं होता revolt होने के कारण बहुत सारे है छोड़ छोड़े चीज़े ऐसी होती गई हमारे देश में जिसके कारण 1857 का revolt हो गया no doubt immediate cause जो था वो आपका infield rifle था लेकिन बहुत सारी चीज़े और थी वो आज के lecture में हम जाने के क्या causes थे क्या से लड़ाई हुई और result क्या निकले fail क्यों हूँ और revolt वो सारे चीज़े जो है आज हम इस lecture के अंदर जाने के point समझ में आया समझ में आया जैसा कि आप सबको पता है बाकी जितने भी lectures हैं PDF हैं जो भी चीज़े होती हैं वो मैं हमेशा telegram channel के उपर आपको यहां पे share करता हूँ आप मेरे से यहां पे connect रह सकते हैं instagram के उपर मेरे से personally connect कर सकते हैं यहां पे लेकिन telegram channel के उपर 100% join कर लेना यहां पे और अगर आप state PCS exams के आप त्यारी कर रही हैं और उनमें भी ये 6 state PCS exams के आप त्यारी कर रही हैं बिहार, उत्तरपरदेश, उडिसा, असम, मध्यापरदेश, राजस्तान इन PCS exams के आप त्यारी कर रही हैं तो obviously बात है आप इन batches में enroll कर सकते हैं कल इसकी last date है batch की तो आप उसमें ये वाला coupon board लगाके आप अपना discount भी ले सकते हैं VIP live और again इन सभी courses के जो link हैं वो description और comment section में भी मिल जाएंगे otherwise आप study I.E.U. app और website के उपर जाके भी ये batches, live batches ले सकते हैं चलिए जी अब यहाँ पे अब यहाँ पे जो है हम discuss करेंगे हमारा 1857 का रिवोल्ट जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि छोटी छोडी कारण से बहुत बड़े कारण बन गड़ी अब कहानी यहाँ पे यह आती है कि आपको पता है कि जब 1757 का रिवोल्ट हुआ था स्री बैटल हुई थी प्लासी का युद्ध हुआ था जिसमें सीराजु दूला को हराया गया था रॉबर्ट क्लाइब जीता था अब उसके बाद जो है अंग्रेजों के पास पॉलिटीकल पावर जो है उन्होंने गेन कर ली थी देश के उपर तो अब इस पॉलिटीकल पावर का यूज भी क्हून करने वाले हैं अंग्रेजी यूज करनेवाले हैं CDC बात है अब यह पॉलिटीकल पावर को यूज कहां पे किया जाएगा जब Bengal की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो major impact इन्होंने देखा ज़ा इन्होंने rule करना चाहा तो वो North India की उपर focus करने की यहां पे इन्होंने बात करें तो that means after the 1757 जो है इन्होंने focus कहां पे किया, that is the Northern India जाने की उत्तर भारत की तरफ जो है इन्होंने ध्यान दिया अब अगर मैं North India की बात करता हूँ, कि North India की उपर इन्होंने ध्यान दिया, तो obviously बात है उसी के according policies चलेंगी, उसी के according कानून बनेंगे और उसी के according जो है act बनेंगे और जो है लड़ाई भी जो देखने को मिलेगी, वो इनी regions में देखने को आपको मिलेगी main क्योंकि अंग्रेजों ने यहाँ पे उन चीज़ों को capture करने की यहाँ पे बात करी थी, 757 के बात, पॉइंट सामन में आया, तो इसी लिए यहाँ पे जो अंग्रेजों की बात आई, तो जब उन्होंने 1757 से 1857 का rule किया वहाँ पे, तो वो शान्ती पुरवक नहीं था, और trouble free नहीं था, और उनकी policies ऐसी लगती थी, जो आम लोगों के समझ में नहीं आती थी, और देश के आम लोगों के लिए अच्छी नहीं होती थी, तो add the end, यहाँ पे religious political violence होई, जाने कि धर्म को लेके लड़ाई होने लगी, tribal movements होगे, जाने कि जो tribes है, जन्जातियां हैं, वो आपस में, I mean, अंग्रेजों के साथ लड़ने लगती, पेजडेंट अप्राइजिंग, जाने के किसान लोग जो है, उनकी उपर भी policies अच्छी नहीं लगी थी, तो यह भी यहाँ पे लड़ने लगती, और agrarian rights, again, agriculture के उपर भी इनका focus नहीं था, tax share जो है, हमसे ज़्याद 1857 तक इतना कुछ हुआ, जब इतना कुछ हुआ है, तो हर जाती, हर वर्ग, हर धर्म, हर कास्ट, हर ट्राइबल जो है, इनसे पीडित हैं, तो जब यह पीडित हैं, तो obviously बात है ना, फूटेगा ना गुसाब, जो गुसाब फूटेगा, वो कब फूटेगा 1857 में, पॉइ यहाँ पे जब 1857 की अगर हम बात करते हैं, तो 1857 को बहुत सारे चीजों से जाना जाता है, जैसे सिपाय म्यूटिनी, मतलब एक सिपाय विद्रो था, बहुत बहुत ज़्यादा लोग बोलते हैं, इंडियन म्यूटिनी, भारत का एक विद्रो था, ग्रेट रेबेलियन, ब हमारे बोलने लगे, और स्प्रक्टर में भी इन नामों के बारे में चर्चा करी गई है, अब अगर हम बात करते हैं, 1857, जैसे मैंने तुम्हें बताया था, कि ऐसा तो है नहीं, कि बस आज, बस इन्फिल्ट राइपल जाई और लड़ाई होगी, नहीं, बहुत सारे ऐसे क जिनके कारण, जो है ये 1857 का रिपोल्ट होगा, अब ये बहुत सारे कारणों में कौन कौन सी चीज़े थी, एक तो नॉर्मल जेनल कॉजिस, मतलब आम, आम जो पॉलिसी बगारा लगाते थे, दूसरा पॉलिटिकल कॉजिस, जाने के जो परशास्तन है वो भी ठीक नहीं ह जो रहा, सब्सिट्री अलाइज लेके आई जा रहे है, डॉक्रिन ओफ लेके आई जा रहे है, वो डिस्कुस करेंगे अभी हम, ठीक है ना, तो ये पॉलिसी जो है हमारे उपर लगाई जा रही है, तो ये पॉलिसी वैसे तो अच्छी नहीं है, लेकि जब हमारे उपर आफ तो हो गई होगा यहां पर, ओके, सोशे और लिजेस कॉसे, सोसाइटी में बहुत बड़े बदलाव आई, धरम में बहुत बड़े बदलाव आई, जिसके कारण लोग भढ़के, इकनॉमिक कॉसे, सीधी सी बात है, आर्थिक, डैट मिस टैक्स, डैट मिस मनी, डैट मि पैसा, तो एकनॉमिक का मतलब क्या है, हमारे उपर कुछ ना कुछ, टैक्स वाली जो बात है, यहां पर की गई होगी, जिसके कारण लोग भढ़के, और लास्ट है, इमिजेट कॉस्ट, इमिजेट कॉस्ट तो तुम जानते हो, that is the Enfield Rifle वाला पार, that is Enfield Rifle वाला पार, तो सबसे पहली बार भारत देश में लेके आया गया English Education, अब English Education जो है, English Education जो है, हमारे भारत देश में सबसे पहली बार कब आया, that is Charter Act of 1813, 1813 के Charter Act में बोला गया कि हम English Language के उपर एक लाख रुपया खर्च किया करेंगे, पूरा एक साल, जब एक साल इन्होंने बोला कि किया करेंगे, तो इसका मतलब वो पर्मोशन की तरफ चल रही है, अब 1813 में एक लाख रुपय साला ना बोल दिया, अब दूसरी बात यहां पर यहां पर यहां पर यह क्या आती है, कि इस भाशा को कब लगाया गया, 1835 में 1835 में हमारे भारत देश में English Education को लगा दिया, अ अब English Education लगा दी, अब एक सीजी सीजी सी बात है, हम आज भी English के लिए लड़ रही हैं, जो Hindi students है, वो आज भी English के लिए लड़ रहे हैं, तो आप उस टाइम पर उस टाइम देखें जी क्या हुआ होगा, 1857 के टाइम पर, अरे हम नॉर्मल भाशा बोलने वाले लोग, वर्न बाशा कोई नहीं है, फार्सी बाशा कुछ भी नहीं है, अब English का इस्तेमाल होगा, अब 1835 में भारदिश में लग गई, और इसमें कुछ Indians ने भी support कर दिया, कुछ जिन्नों ने अंग्रेजों ने लगाया था, उनके बारे में भी हम बात करेंगे, तो यहाँ पर पहले English language क है, 1813 के चार्टर एक्ट में इंडर्ड्यूस करी गई, और भारत में इंडर्ड्यूस करी गई, 1835 में, और 1813 के according, एक लाख रुपया पर यह जो है, खर्च करने की यहाँ पर बात करी गई, दो अंग्रे, इंडियन सपोर्टर्स कौन थे, राजा राम मौन रॉय और इश् किसकी recommendation से लगाई गई, Lord Macaulay की recommendation थी, किसकी recommendation थी, that is by Lord Macaulay, इसी कारण Lord Macaulay को हम क्या कहते हैं, Father of English Education इंडिया के नाम से जानते हैं, अब बात यह है कि इन्होंने तो recommend किया था, लेकिन governor channel कौन था, जिसने लगाई थी, that was William Pantic, William Pantic ने हमारे भारदेश में एक लाख रुप का असरी, अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल करने की यहाँ पे, official भाषा जो है, यहाँ पे बना दी गई, और William Pantic ने इस चीज़ को लगाया, recommendation मैं कॉल लेगी, supporters, राजा राम मौन राय, इश्वर विद्याज, इश्वर चंदर विद्या सागर, अब बात ये है, अब बात ये है, ये इन्होंने बोल दिया जी लगाओ, उन्होंने कहा दिया ऐसे, ठीक है, अब राजा राम मौन राय जो है न, ये परसन बिलॉंग करते हैं, ब्रमो समाच से, ब्रमो समाच से, और राजा वर्ड जो है, इनका टाइटल ह ये title इननको दिया किसे ने था, अकबर सेकंड ने दिया था, अब राजा रामोन राई जी को हम और क्या कहते हैं, modern man of India की नाम से जाना जाता है, ये modern man of India किसी ने बोला था, जौहालाल नहरूजी ने बोला था, किस book में, discovery of India में बोला था, भारत की coach, discovery of India में बोला था, क्यों बोला था, क्योंकि ये English language को support कर रहे हैं, एक आगे जाके सती प्रथा को भी खतम करवाएंगे, point summary में ये ध्यार रखना है, अब बात ये हैं, चलो English तो होगी, अब सती को भी खतम करने की बात कर रहे हैं, सती होता क्या था, ठीक है, सती ये होता था, कि अगर किसी person की death हो ज जिन्दा है, उसकी पतनी जिन्दा है, और उसके पती की death हो जाती है, तो पतनी को जिन्दा जिला दिया जाता था, वो सती था, ये एक कैदना की social norm था, उस स्राइम पे, उस स्राइम पे एक social norm था, अब condition यहां पर ये आ जाती है, कि सती को जब abolish किया गया 1829 में, बाइदा Lord William Bantic, तो obviously बातल लोग भढ़केंगे, अरे यार, तुम हमारी society में भी घुसी जा रहे हो, हमारे social norms में भी घुसी जा रहे हो, ये तो चीजे हमारी प्रताइं चलती आ रही है, लेकिन तुम इसमें भी घुसी जा रहे हो, जब इन्होंने ये चीज करी, 1829 वाली चीज करी, तो ये चीज को support किस ने किया था, कि हाँ सती प्रता नहीं होनी चाहिए, राजा राम महुन राइज ने, अगेन इस सती प्रता को खतम किस ने करवाया था, डैडिज अगेन William Bantic ने, William Bantic कौन है, William Bantic जो है, पहला governor general of India है, जो 1833 में बना था, और ये ही राजा राम महुन रा कि ये वो ही person है राजा राम हुन रहाए, जिनने सती प्रता खुतम रहाए, जिन्होंने English language को introduce किया, तबी मैंने आपसे बात करी थी कि जो ये person है, राजा राम हुन रहाए, ब्रह्मो समा से जो link करते हैं, इनको हम क्या कहते है, modern man of India, जोहालाल नहरुजी ने क्यों बोला इनको, क्योंकि इन्होंने सती प्रथा भी खतम करवा थी, इन्होंने English language भी हमारे भारदेश में लगा दी, that's why इनको क्या बोला गया, modern man of India बोला गया, ठीक है, अब बात यहां पर यह है, कि जब सती प्रथा खतम करी जाएगी, तो इसका मतलब जो पत्नी है, वो क्या होगी, विद्वा, अब जलाना बंद हो गया, तो इसका मतलब वो होगी, विद्वा, अब उसकी शादी करवाने की भी बात चल पड़ी, डैड मिस वीडो रिमेरिज, अब वीडो रिमेरिज का जो एक्ट आया था वो 1856 का Act था जिसको support किस ने किया था इश्वर चंदर विद्यासागर जी ने और अंग्रेज कौन था Lord Dalhauzी था Lord Dalhauzी ने बोला कि हाँ सतीप रथा तो पहले खतम करवा दी थी बैंटिक ने खतम करवा दी अब जो लड़की जो विद्वा है उसकी दोवारा से शादी होनी चाहिए तो विडो रिमेरी जेक्ट जो है आपका 1856 का इसको legalize करवाया गया डलhauzी दोवारा इसको support किस ने किया इश्वर चंदर विद्यासागर जी ने तो this is very very important point clear? याद रखना अब general causes होगे English और सती अब society और धर्म social and religion ये भी दो बहुत बड़े पहलू है हमारी society में 1857 के लिए अब क्या पहलू है इनको एक-एक word को समझना है ठीक है ध्यान से इसमें जब अगर आप exam की बात करते हैं तो हो सकता है आपको match order falling में पूछ ले हो सकता है आपसे chronology लगाके किसी भी तरीके से paper में exam equation पूछ ले यहां से ठीक है अब अगर मैं बात करता हूँ social and religious causes में racial overturn obviously बात है यार ये हमारा गोरा-काला वाला भात भेदवा उस सेंबे गोरे और काला ऐसे चलता था और जो कहते ना कि इस support किसको ज़्यादा मिलता था Britain को British के अंदर अब जो हमारा सैनिक होता था Indian सैनिक होता था वो जब सेना में भरती होता था तो maximum post उसकी सुबेदार जाती थी और क्यों जाती थी कि उसकी highest post हो है सुबेदार की लेकिन वो क्यों जाती थी क्यों को racial discrimination था हमारे भारादेश में उस त्राइन पे तो अब यहां पे हम Indians जो है maximum post सुबेदार और वो बंदा जो है Governor General पता नहीं कहां कहां तक पहुंच गया है तो इसके कारण भी differences हमारे भारादेश में देखने को मिले Government का decision हुआ to tax the mosque and temple lands जो जमीने है चाहे वो धरम की है चाहे किसी भी धरम की है mosque है जा temple है उसके उपर जो है tax लगाया जाएगा तो इनके कारण obviously बात है Hindu population ज़्यादा है तो लोग भढ़केंगे उस time की बात चल रही है और Muslim people भी है उस time पे वो भी बढ़केंगे point सामन में है तो हमारे धरम में गुस रही है अब अब देखिए जी activity of the Christian missionaries अब क्या हुआ है Christian missionaries को आपके भारादेश में introduce करने की बात कर दी गई और बोला कि यहां पे आप भारादेश में जितने लोगों को convert करना चाते है आप करो आप इंडिया में convert करो point सामन में है इंडिया में हाँ जी तो इंडिया में जितने भी लोगों को आपने धरम convert करवाना है Christianity में convert करवाना है इसाई धरम में convert करवाना है तो करवाओ, तो ये बात यहां पे करे गई Religious Disability Act 1856 अब यहां पे Disability Act का मतलब क्या है कि जैसे let's suppose कि अगर आपको याद होगा हमारे हम बोलते हैं कि अगर आप समुद्र पार करके जाते हैं ठीक है, तो obviously बात है कि आपके जो है धरम के अंदर, हिंदू धरम के अपरिंग जो है आपका आप धरम को खराब कर रहे हैं ठीक है, यह बोलते हैं और अगर ये person जाने के अंग्रेज, इंडियन persons को जो है सीना में लेना चाते हैं तो कहते हैं कि clean shape हो क्या हो Muslims को beard नहीं रखना ठीक है, सरदार people Sikh people को ये turban नहीं बाढ़नी तो धरम में गुस गए तो धरम में गुस रहे हैं, तो obviously बात है हम अब क्या करेंगे, लडाई करेंगे और हिंदू को बोले, टीका नहीं लगाना लगाते थे, ठीक है न, तो ये सब चीज़े अगर आप रोकवा रहे हो, तो obviously बात है लोग बढ़केगे, this is very important 1837 में, जैसे मैंने आपसे बात करी थी 1835 में अंग्रेजी भाषा इंडिया में लगा दी गई और 1837 में बोल दिया गया कि अब अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल होगा, court language की तरह court language का मतलब क्या है, कि जो आप सरकारी भाषा बोलते हैं, अब English बोली जाया है, यहाँ पे जाने लगेगी clear, अब फार्सी भाषा खतर 1844 में बोल दिया गया, the knowledge of English was made compulsory for government services, अगर आप किसी slavery, गुलाम रखते थे लोग, बड़े जमीदार गुलाम रखते थे, तो वो चीज़ भी यहाँ पे खतम कर दी गई, 1843 prohibition of the human sacrifice करते थे, बलियां चड़ाते थे, आज भी चड़ाते हैं, पहले भी चड़ाते थे, तो वो भी बंद कर दिये गई, 1850, the enactment of an act which enabled a Christian to inherit his ancestral property, कहने का मतलब यह है, जब यहाँ पे इनको convert करने की बात करी गई, कि यहाँ जो भी धर्म का लोग है, उसको इसाई धर्म में convert करो, और उसके बाद 1850 में यह बोल दिया गया, कि अगर property लेनी है, अपने पिता की property आपको लेनी है, तो इसका मतलब यह है, कि आपको Christian होना पड़ेगा, तो जाके आपको property मिलेगी, तो इसका मतलब सीधा-सीधा ही क्या convert किसमें करवा रहे हैं, तो सीधा-सीधा ही यह इसाई धर्म में convert करवा रहे हैं, Christian धर्म में convert करवा रहे हैं, तो यह इतनी चीज़े हुई थी हमारी society में, हमारे धर्म में, तो लोग क्या होंगे, भढ़केंगे या नहीं भढ़केंगे, बिल्कुल भढ़केंगे, पॉइंट सामने में आ है, तो यह लोग भढ़के यहां होंगे, अब बात आती है political causes, पॉलिटिकल causes में मैंने सबसे, डो बात में कही थी आपसे, वान इस दा सबसीट्री अलाइंस, और वान इस दा क्रेंगे लेकिन यह उन्होंड डिसकस करेंगे, कि वाट इस बात करता हूं, इसकी इलावा अगर मैं बात करता हूं, कि हमारी political causes के अगर हम बात करते हैं हमारे जो इंडियन सैनिक जाते थे बहां पर चोबी इंडियन सैनिक जाते थे ना तो उनको प्रपर तरीके से salary मिलती थी ना उनको जो है promotion मिलती थी और अगर वो person जो है बाहर चला जाता है बाहर चला जाता है तो मैं क्या कह रहा था कि कोई भी परसन जो है अगर बाहर जाता था ठीक है ना लड़ाई लड़ने के लिए बाहर जाता था तो उसको double salary मिलती थी क्या मिलती थी double salary अब इन्होंने double salary भी बंद करवा दी इनको अब double salary नहीं मिलेगी कहने का मतलब यह है कि अगर कोई बंदा इंडिया से बाहर जाएगा अगर अंग्रेज जा रहा है उसको double salary मिलेगी लेकिन हमें नहीं मिलेगी इंडियन्स को नहीं मिलेगी तो इसके कारण ज जबरदस्ती अबद एक स्टेट थी जिसको हमारे doctrine of lapse के according, doctrine of lapse में बताऊंगा आपको, उसको जबरदस्ती पकड़ लिया गया, ठीक है, actually क्या होता था, जैसे मैंने आपसे बात करी, जैसे मैंने आपसे बात करी, कि दो चीज़े हैं, एक है doctrine of lapse, अब ये doctrine of lapse क्या होता था, जो 1848 में start हुआ था, इसमें होता क्या, इसमें ये होता था, कि अगर let's suppose, let's suppose कि आप जो है, let's suppose कि आप जो है, 1848 में ये बोल दिया गया, कि अगर आप अपने राजा, अपने बंश्ट के last राजा हैं, तो आपकी जो प्रॉपर्टी है, वो अंग्रेज्यों की हो जाएगी, आपकी death के बाद, और अगर let's suppose कि आप लोग, आपने कोई बच्चा अडॉप्ट करके रखा हुआ है, तो उस बच्चे को salary ना मिलेगी, कुछ भी नहीं, उसको जबस एक हम pension दिया करे जा तो यह मेरी strategy अपना रहे हैं, मुझे मारने की strategy अपना रहे हैं, जा कुछ ना कुछ इस तरीके से, और बच्चे की उनको वैसी लग से tension रहती थी, ठीक है, कि हाँ मेरा बच्चा नहीं है, अगर मैंने अडॉप्ट किया, तो इसको भी रहने नि देंगे, तो that means उसको भ अपलो होंगो, तो इससे ये गडबड होने लग गई थी, और तूसरा बात ये है, और again, जो मैंने तुम्हें बताया, अवद वाली state, अवद वाली state का reason इन्हों ने क्या बनाया, just mal administration, mal administration का reason बताया, कि हाँ यहाँ यहाँ पे शासन नहीं ठीक रहे हो रहा, बस हडप लो, तुम्हें डॉक्टर्न फ्लैप्स पास किया था, यह थोड़ा पास किया था, और एक था, subsidiary alliance, subsidiary alliance, अब यह subsidiary alliance क्या है, what is this, subsidiary alliance, जिसे हम कहते हैं, सहायक संदी, अब what is the meaning of सहायक संदी, what is the meaning of subsidiary alliance, अब यह subsidiary alliance का मतलब क्या था, let's say, मैं अंग्रेज हूँ, आप एक चोटे राजा हैं, छोटे बिल्कुल चोटे राजा, ठीक है, छोटे राजा का मतलब आपके पास सेना कम है, और आप कम शक्ति शाली है, powerful इतने नहीं है, ठीक है, अब मैंने क्या किया, मैं आपके पास आउंगा, मैं आपको यह बोलूँगा, कि आहां, आपको मैं बचाऊ बड़े राजाओं से, मैं आपको बड़े राजाओं से बचाऊंगा, आपको आपकी तरफ नजर नहीं उठा पाएगा, आपको बस करना क्या है, मेरी सेना की टुकडी, जो है, मेरी सेना, जो आर्मी है, उसको अपने दरबार में रहने दो, ठीक है, जो आपकी protection करेगी, कह चोटे राजा मानगे कि हाँ बड़े राजाओं से बचे रहेंगे अब जाते हैं बड़े राजाओं के पास बड़े राजाओं को दिक्कत कहां से है बाहर की फोर्से से अंग्रेजों के दुश्मन जानकी फ्रांस ये फ्रांस हो गया आपका डच होगे पौर्टगीस होगे इनसे हम बचाएंगे आप, तो ये वहाँ पे पहुंच जाते थे, कि हाँ हम आपको बाहरी फोर्स से बचाएंगे, तो करना गया पड़ेगा, जैसे छोटे राजाओं को बोला है, वैसे वैसे ही हो जाएगी, कि हाँ, हाँ, आपको हमारी सेना की टुपड़ी अपने पास रखनी है, उसका खर्चा पानी जो है, उसको दे दो, और एड़ देंड चलाओ, बस हम ट्रेड करने आएंगे, बिजनस करने आएंगे, और अगर किसे ने लड़ाई करी, तो देख लेगे, और वैसे अगर मैं किसको कर लिया, इंडियन्स को इस्तेमाल कर लिया, छोटे राजाओं को भी इस्तेमाल कर लिया, बड़े राजाओं को भी इस्तेमाल कर दिया, और इसी लिए इसको सब्सिट्री अलाइंस बोला गया, सब्सिट्री मतला सहाय, मतला हेल्प, हेल्प करेंगे हम आपकी, बदल ये समझ में आ गया, political causes समझ में आ गया, जे, ठीक है, अब देखें जी क्या है, देखो सिती सी बात है, यहां पे salary कम मिल रही है, promotion नहीं हो रही, foreign भता नहीं मिल रहा, unhappy है, और again हमसे comparison अंग्रेजी सरकार का किया जा रहा है, और ये सब चीज़ें नहीं मिलेंगी, अब जैसे states को, बहुत सारी states को capture किया गया, subsidiary alliance लेकिया आया गया, 1798 में जो मैंने हमने discuss कर लिया है, सबसे पहली बार किसने sign किया था, निजाम औफ हैदराबाद ने sign किया था, subsidiary alliance के उपर, ये हमने discuss कर लिया है, Lord Dalhousie ने doctrine of lab start किया था, मैंने तुमें बताया था, 1848 में, और उसमें सबसे पहली state को जो capture किया गया था, that was सतारा, सतारा कौन सी, महराष्टरा में, 1848, ये आपको सारी states, year-wise याद होनी चाहिए, paper में कई बार match of the fallinger के बुछ लेता है, जा, ऐसे पूछ लेता है, इनमें से कौन से state capture करी गई थी, या नहीं करी गई थी, ऐसे examiner question पूछ लेता है, ठीक है, सतारा इन महराष्टा, जैदपूर, संबलपूर, भगत, उदेपूर, जांसियां, नागपूर, this is the important one, ये states important है, इनके years important है, paper में, थोड़े बहुत match of the Fallinger के examiner पूछ लेता है, ध्यान रखना, ठीक है, तो doctrine of labs में ने तुम्हें बता दिया है, और male administration के कारण कौन से state पकड़ी गई थी, अवद, 1856 में, अब now the thing is, military causes, अब military causes तो, पता लगी क्या, military क्या है, racial discrimination, salary come, maximum post, क्या, सुबेदार, और बाहर जाएंगे, तो salary नहीं मिले डबल बता नहीं मिलेगा, racial discrimination किया जाएगा, ठीक है, काम में भी, military में भी, और administration में भी, पॉइंट सामर में है, ये देखे जी, salary difference तो थे ही थे हमारे साथ, और again हमारी maximum post क्या थी, सुबेदा, racial discrimination का मतलब है, उनको well paid होते थे थे वो, ठीक है, और हमारे Indian states को देरे-दरे ख अवद को capture किया गया था, लेकिन बाग में छोड़ दिया गया था, ये याद रफटा, ठीक है, अवद को capture किया गया था, लेकिन बाग में छोड़ दिया गया था, ठीक है, आओ आगे, now the immediate cause, अब immediate cause का मतलब क्या है, तुरंत, immediate मतलब क्या कारण बना था, तुरंत कारण ये से छीलना पड़ता था जब वो मुझ से छीलते थे ना उसके उपर काउ की चर्बी जानी की फैट और जो है पिग की फैट लगी होती थी हमारे हिंदू धरम में हिंदू धरम में काउ is very important पवित्र हुली पूजा करते हैं हम लोग और मुस्लिम धरम में पिग का मिट नहीं खा पात है यहां पे अब सीन क्या होगा लोग भड़क जाएंगे मतलब तुमारी पहले तो हम बहुत देखे देखे चले जा रहे थे अब तो तुम हमारे यहां तक भौँच गए हो हमारे देवी देबताओं को तक पहुच गए हो और हमारे धरम में तुम गुजग गए हो इत is 1857 बोल्ट का तो यहां पर यह होता था देखो जी यह ऐसे काटते थे उसको डालते थे और उसको ठक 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 चलाते थे ठीक है अब यह जो एंफिल्ड राइफल है इसको ब्रिटिश ओर्डिन्स फैक्ट्री जो है लंडन में बनाया जाता था यह ध्यान रखना है और I think आप एक बुलिट बाला कोई डायलोग है तो उसमें हमेशा वो यही बोलता है तुम्हें पता है इस बुलिट की प्राइस कितनी है वो बोलता है वो इसलिए इस बुलिट की प्राइस इतनी क्यों है क्योंकि वो बनती कहां पे थी लंडन में पॉंट सामन में मैं उस डायलोग की तारीफ नहीं कर रहा, बट तुम्हें मैं concept बता रहा हूँ कि वो bullets, वो Enfield rifles कहां से आते थी British Ordinary Factory at Enfield near the London यहां से आती थी, point सामन में है, तो this is important one clear, अब यहां पर यह है हमने society देख लिए, धरम देख लिया society देख लिए, धरम देख लिया, political देख लिया और general causes देख लिया अब दूसरी क्या है, कि यहां पे this content against the British CDC बात है, अरे यहां पे हमारे साथ business करने आये थे, हमारे उपर ही rule करने लगे तो भाई हम इनके साथ लड़ेंगे और इन्होंने हमें doctrine of labs लगा दिया colonial administration यहां पे करने लगे अपनी यहां पे colony बनाने लगे तो obviously बात है हम बढ़केंगे हम पहली इनको हिंसे नाराज हैं कि हाँ यारा आके यहां पे business कर रहे थे हमारा business भी तुमने खदम कर दिया अपनी factory यहां डाल दी और बदले में हम ही गुलाम बना लिया तो obviously बात है यह चीजों के कारण जो है इनके साथ हम थोड़े बहुत तो उखडे हुए थे इसके इलावा भी बहुत सारी reason से the main reason is again the not main but one reason is the economic आपका exploitation मैंने जैसे तुम्हें बताया कि यह आए इंडिया में ठीक है इंडिया में आए अगर मैं यह shirt की बात करता हूँ तो यह shirt अगर मैं खादी के ले के आऊ ना तो 3-4 हजार रुपे की टी-shirt आए यह shirt मिलेगी 3-4 हजार की लेकिन अगर मैं किसी भी market, local market में चला जाओं तो यही same shirt मुझे 100 रुपे में मिल जाएगी 100 रुपे में, 100 रुपे में मिल जाएगी तो आप समझ देजिए कि जो factory से माल बन के आ रहा है वो 100 रुपे का है जो खादी से बन रहा है वो 3-4 हजार रुपे का है तो obviously बात है ऐसा नहीं कूँगा मैं खादी पर मूट नहीं करना बट otherwise मैं आप से बात करूँगा उस time की बात चल रही है थोड़ा सा comparison चल रहा है कि खादी महगा था और यह सस्ता समान आता था तो इसलिए लोग prefer क्या करते थे वही machine हो वाला माल ले लोगी कम दाम पे तो earth and हमारी जो Indian industries थी वो खतम होने लगे इंडिन industries का खतम होना हमारे लोगों को काम ना मिलना तो लोग भुखे मरेंगे तो obviously बात है लड़ाई होगी आज भी देश में जो crime हो रहा है उसका reason क्या है unemployment उसका सबसे बड़ा reason क्या है unemployment कि हाँ जातों लोग काम निकरना चाते जा हमारे भारदेश में employment ही नहीं है जिसके कारण लोग भढ़क रहे हैं जिसके कारण कराईं भढ़ रहा है तो इन चीजों के कारण 1857 का revolt देखने को हमें मिला था और बाकी इनकी जो है economic exploitation तो होती थी वो बताऊंगा तुम्हें कौन सी प्रथा चलती थी जमिदारी, महलवाड़ी और रियोतवाड़ी प्रथा ठीक है ना वो हम डिसकस करेंगी लेकिन यहाँ पे मैं तुम्हें एक चीज़ बताना चाहूंगा कि यहाँ पे Karl Marx remarked in 1853 1853 ने में Karl Marx ने क्या remark किया It was a British intruder who broke up the Indian handloom and destroyed the spinning wheel England began with depriving the Indian cottons from the European market, it then introduced twist into the Hindustan and inundated the very mother country of cotton with cotton. CDC बात यह है कि कहने का मतलब यह है कि यहाँ पे इन्होंने क्या बात करी कि हमारी industry को खतम करने में जो सबसे बड़ा योगदान है वो अंग्रेजो का है Indian decentralization करने में इनका बहुत बड़ा योगदान है किनका अंग्रेजो का यह Karl Marx बोल रहा है और यहाँ पे हम cotton लेके यह cotton हमारी लेके जाते थे बाहर लंडन में factoryों से माल बनता था बनाया और वो ही माल India में आया तो cotton को cotton से ही तोड़ा पॉइंट समझ में आया तो cotton से बनाएंगे कपड़े और कपड़े से ही इन्होंने तोड़ दिया इंडिया की industry को पॉइंट समझ में आया तोकि वो चीज़े सस्ती आ रही है यह बो कौन बात कर रहा है काल माक्स बात कर रहा है समझ में आया जिसके कारण जो है लोग यहां पे खराब हो रहते हैं लड़ाई लड़ने में अब हो रहे है और एक चीज़ से यहां पे यह भी है कि जब आपकी cotton वाली चीज़ खतम होगी इंडस्ट्रीख खतम होगी तो अगरिकल्चर की उपर भी अब हो तीन टेक्स कौन से लगाएगे जस्त समझने के लिए मान के चली कि दिस इंडिया यहां पे जमीदारी प्रथा चलाई गई यहां पे नॉर्थ वेस्ट इंडिया में महलवारी सिस्टम और यहां पे साउथ में रियोतवारी सिस्टम चलाया अब यहां पे जमीदारी का मतलब क्या है? Permanent Settlement of Bengal यहां पे एक middle class खड़ी करी गई जमीदार, यह बड़ी जमीदार क्या होते है? Big Landlord Big Landlord का मतलब क्या है? जिनके पास बहुत सारी जमीदे थी, let's suppose मैं जमीदार, जमीदार का मतलब था कि एक गाउं में जिसके पास जमीदे जादा हैं तो मेरे पास है अब मेरे पास भी जमीदे कहां से आई? मेरे पास भी जमीदे कहां से आई? तुम लोगों ने गिरभी रख दी इसलिए अंग्रेजों ने मुझे ही पकड़ा, क्या, भाई इसको पकड़ो, इससे ये tax निकलवा लेगा, लोगों से, तो मुझे क्या कहा, कि तेरी जमीने tax free, लेकिन तुने लोगों से tax इकठा करके देना है, तो मैंने double game खेली, मैं double game क्या खेली, कि हाँ ठीक है, तुम्हें नहीं करी, जिन्होंने मेरे नाम कर दी, तो उनको मैंने कुछ पैसे दे दिये, और उन बंदों से मैं लिबर का काम करवा रहा हूँ, और वो पैसे तो ऑफिस से बाता खर्च हो जाएंगे, तो dad means, वो जमीन मेरे पास ही रह दी, लेकिन मैंने उसको पूरी जिंदगी क्या बना के रखा, क्या बना के रखा, गुलाम बना के रखा, तो dad means, वो परसन मेरा गुलाम ही है, तो इंडिया को, जनी की अंग्रेज्यों को उस जमीन से तो टेक्स जाएगा यह नहीं क्यों कि वो मेरे नाम लग चुकी है, तो बाकी जो भी टेक्स ही गठा होता था, मैं दे तो मतलब डबल एक्सप्राइटेशन हो रही थी किसानों की यहां पे, जमीदारी प्रथा में, दूसरा सिस्टम क्या था, महलवारी सिस्टम, यह आप लोगों ने वो मूवी देखी होगी न, जी, वो आप लोगों ने मूवी देखी होगी न, वो कौन सी थी, डैड वाज, लगान, लगान में क्या होता था, पूरा गाउं एक ठाओ के टेक्स पर गया था, तबी तो लडाई होई थी, वो तबी तो क्रिकट मैच खेला गया था, क्योंकि एक बंदे ने बोल दिया था कि हाँ मैं क्रिकट मैच खेलूँगा, ठीक है, और इसी लिए मैं ट्रिपल जो start किया गया, third south में, रियोत वाडी, यहां पे किसान थोड़ा सा, इन दोनों के comparison में बात करूँगा, कि थोड़ा सा ठीक था, क्योंकि port city थी by business यहां पे हो रहा है, पैसा यहां पे गूम रहा है देश का, तो that means यहां पे लोगों फिर भी ठीक हैं, तो यहां पे एक किसान टेक्स बरके आता था, जब यहां पे लोग ठीक होने का मतलब क्या हुआ, कि यहां के लोग जो है यहां के लोग ठीक होने का मतलब यह हुआ, कि यहां के जो लोग हैं, वो obviously बात है, थोड़े से पैसे वाले तो हैं थोड़े से पैसे वाले हैं as comparative to यहां और यहां पर यहां पर अकेला किसान tax बर के आ जाता था तो यह याद रखना आप यहां पर देखे जी जमिदारी system जिने हम permanent settlement of Bengal क्याते हैं 1793 में start किया गया था और एक start किस ने किया था Lord Cornwallis ने start किया था on the recommendation of John Shore start किया था और इंडिया की कितनी परसेंट लैंड कियो पर यह tax था 19% of the land कियो पर यह tax था जाने के पूरे इंडिया का 19% tax जमिदारी प्रथा से आता था दूसरा है रियोतवाडी प्रथा रियोतवाडी सिस्टम अब यह रियोतवाडी सबसे जादा क्यों है क्योंकि किसान फिर भी ठीक है यहां पर coastal cities है यहां पर start किया गया आपका पहले कहां पर start किया गया मदरास में यहां पर सबसे पहले मदरास में और फिर बंबे में पॉंट समन में है और यहां पर एक एक किसान टेक्स भर के आता था और इसको स्टार्ड किस ने किया था थोमस मुन्रो एंड चार्ल्स रीड ने इस चीज को लगाया था और 51% आप दा इंडियन लैंड की उपर यह टेक्स होता था अब 1793 में यह हुआ 1820 में यह हुआ थर्ड है जी आपका डैडिस महलवाडी सिस्टम यहां पर क्या था पूरा गाओं एक अठ्था टेक्स भर के आएगा और 30% एरियाज में यह लगता था विल्यम बेंटिक ने इसको लगाया था लेकिन क्या होता है लेकिन सबसे पहली बार इसको हौल्ट मेकेंजी ने लगाया था लेकिन उसके बाद जो है आगे किसने बढ़ाया था इसको विल्यम बेंटिक ने बढ़ाया था दोनों आप्शन में पहले अगर हौल्ट मेकेंज यह सब चीज़ें तो हो रही थी तो भड़क तो रही थे टेक्स सिस्टम में डिवाइट कर रखा इंडिया को अब इंडिया के लोगों ने यह देखा यार यह लोग और भी रहे हैं पहले जिसको यह कैतरी यह दे आदा सुपीरियर वन तो इसके मतलब यह है कि यह लोग हारे भी जा सकते हैं अगर आपको देखने को मिला होगा फर्स एंगलो अफगान वार में अफगानों से हारे एंगलो पंजाब वार में पंजाबी लोगों से हारे क्रीमियन वार में अंग्रेज फिर हारे तो इनका मनोबल बढ़ना था वो मनोबल क्यों बढ़ना था अच्छा ह हम भी हरा सकते हैं इनको, तो that means लड़ लो, 1857 रिबोर्ट लड़ लो, तो ये लड़े, तो ब्रिटिश आर्मी ने बहुत मेजर इवेंट्स यहां पर देखे, फर्स्ट एंगलो अफगान वर, 1838-42, एंगलो पंजाब वर, 1845-49 में, क्रीमियन वर, 1854-56 में, तो इनों ने, अंग्रेजों ने, ये मूँ की तोद खानी पड़ी थी यहां पर, तो ओविसली बातल लोग भिड़ गए इनके साथ, 1857 में, पॉइंट समन में आया, अब यहां पर, जब रिवोल्ट की बात करते हैं, हमारे भारत देश में, ये रिवोल्ट स्टार्ट कहां से होता है, ये स्टार्ट होता है, बेंगॉल से स्टार्ट होता है, 29 अफ मार्च, 1857 में, सबसे पहली बार ये रिवोल्ट स्टार्ट होता है, ये न्यू राइफल का जाता है और दीरे दीरे ये दिल्ली में बन जाता है क्योंकि दिल्ली वासा में सेंटर और वहां पर दिल्ली पर जाके दिल्ली का राजा कौन है उस चाहिं पर कौन है कौन है बहादुर्शा जफर बहादुर्शा सेकंड या बहादुर्शा जफर जाके लोग उनको कहते हैं pump देना किसी को ठीक है न कहते हैं कि pump देना तो pump देते हैं अरे शहेंशाह हिंदोस्तान आप ही हो अंग्रेश तो कुछ भी नहीं है वो चोड़ा हो जाता है कौन बहादुर्शाल सफर वो चोड़ा की हो जाता है अच्छा इन्होंने कभी मुझे घास तो डाला नहीं है अब मुझे ये King Emperor of India कह रहे है तो that means अब ये कहता कि मैं लड़ूंगा तुम्हारे लिए चाहें मर जाओं मैं लड़ूंगा तुम्हारे लिए कौन कह रहा है ये that means कौन कह रहा है बहादुर शाह सबर दा Emperor of India that is Mughal Emperor उसमें भी जान आगे कि हाँ मुझे Emperor बोल दिया Emperor of India शहने शाय हिंदुस्तान बोल दिया तो at the end यहां से अब रिबोल्ट फैलेगा दिल्ली से रिबोल्ट जो है अलग-अलग जगा पे फैलेगा लेकिन center कौन सा बन गया दिल्ली लेकिन रिबोल्ट जो है आपका जो start हुआ था वो पैरटपुर बेंगौल से start हुआ then Merit में गया then दिल्ली में गया दिल्ली में center बन गया आपका यहां पे पॉंट समन में है अब 10 मई को यहां पे rebellion हो रहा है और Soldiers को मारा जा रहा है, बहादुशा जपर के पास पहुंच गे, The Last Mughal Emperor के पास पहुंच जाते हैं, शैन्षाइ हिंदोस्तान का नारा दे दिया इसको, ठीक है, और लेकिन शैन्षाइ हिंदोस्तान का नारा तो दे दिया इसको, 10 मईए को बोल दिया इसको, लेकिन जो इसकी real power है इसका जो commander in chief है बक्त खान उसके पास है तो ये लड़ने लग जाते हैं दिल्ली से लड़ते हैं अंग्रेजों के खिलाव जून 1857 में धीरे धीरे रिवोल्ट जांसी गवाले लखनव अलहाबाद में फैलता है राने लक्षमी भाई जांसी से लड़ती हैं अंग्रेजों के साथ और धीरे धीरे बराजस्तान में भी ये रिवोल्ट जाता है और सारे देश में ही खास करके नौर्थ हिंडिया में ये रिवोल्ट हमें देखने को मिलता है अब आप कहेंगे कि ये नौर्थ हिंडिया में ही रिवोल्ट क्यों चल रहा है दिमाग लगाओ starting of the class मेंने क्या बूला था बेंगॉल को capture किया फिर इनों ने नौर्थ हिंडिया के उपर जो है जो भारत के उत्तर साइड है नौर्थ साइड है इनकी उपर implementation करने की बात करें क्या tax क्या भाई इनको exploit करो civil rebellion, tribal revolt, peasant uprising सब कुछ यहाँ पे नौर्थ हिंडिया में देखने को म क्यों क्योंकि इनकी policies हमारे लिए अच्छी नहीं थी North India के लिए, that's why ये भी एक कारण बना reward successful ना होने का कि ये reward South India तो गया ही नहीं, पंजाब के कुछ-कुछ एरिया में हुआ, बेंगॉल के कुछ-कुछ एरिया में हुआ, पड़े लिखे लोगों ने लड़ाई नहीं कर तो that means ये reward actually है किसका था, किसान्दों का, ट्राइबल्स का, छोटे-छोटे लोगों का, इसका मतलब क्या है, ना तो unity थी, ना राष्टरबाद वाली बात थी, ना आपके पास पैसा था, ये ही reason बन गया, आपका proper तरीके से reward fail होने का, ये हम आगे भी पढ़ेगे, तो यहा और इसको बाद में मार दिया गया था, इंग्लिश ऑफिसर डुल्लप द्वारा मार दिया गया था, ये जस्ट पढ़ ले ना एक चीज़ शामल, ठीक है, अब इस reason क्या था, इस reward के fail होने का, देखो जी fail होने का reason क्या था, fail होने का reason क्या था, administrative, king in कोई नहीं है, ना single king coordination नहीं है, nationalism नहीं है, तो obviously ये बात, reward fail होगा, military failure, भाई, उनके पास superior military, उनके पास communication के, अगर एक सेना मारी भी जा चुकी है, तो दूसरी सेना आ जाएगी, भाई, communication phone पे बाते चल रही हैं, भाई, एक और टुकडी बेस दो, और टुकडी बेस दो, चल रही है, superior है, superior कैसे बंदू के लेके बैठे हैं, हमारे बस कुछ भी नहीं है, तो fail होगा, third है, इन्होंने lack of unity, जैसे मैंने तुम्हें बताया कि हाँ, काफी जगा पे तो reward फैला ही दी, अब यहाँ पे ही बात करते हैं, यह reward ना तो South India फैला, ना आपके Eastern और Western इंडिया में ज्यादा तर देख के रूलर्ज, कश्मीर के, आपके महराजा, रानाज ओफ नेपाल, बहुत सारे बिग जमीदा, इन लोगों ने support किसको किया, अंग्रेजों को, अब यह यह लोग support कर रहे हैं, पैसे वाले लोग भी support कर रहे हैं, और आर्मी वाले लोग भी अच्छे खासे support कर रहे हैं, तो पंड है, ना unity है, ना coordination है, ना राश्रवाद है, और modern educated Indians ने participate ने किया, अब मुझे एक चीज़ बताओ, तुम थोड़े बहुत तो पड़े लिखे होई हो, सिधी सी बात है, हम थोड़े बहुत पड़े लिखे तो है, बाहर किसी के लड़ाई चली जा रही हो, फालतो की, आ लोगों का मांसिक वो था, किनका? दूसरी बात यह है, modern educated Indians हों है, वो काम कहां पर कर रहे है, अंग्रेजों के अंडर, पॉइंट सामने में आया, जी, पॉइंट सामने में आया, तो इसका मतलब, यह modern educated लोग भी participate नहीं करने वाले, कहां पर 1857 बोल्ट में, तो add and in लोगों का भी साथ हमें नहीं मिला, पॉइंट सामने में है, और दूसरी बात अकरन करते हैं, और उनके पास technology बहुत ही, अगेन में जैसे बोला ना, सेना खत्म हो, फोन में बोला, अरे आजो और सेना बेज दो, तो बेज दी, तो प्रपर तरीके से यह आपके कारण बनके ना सफल करती है, Government of India Act 1858 का पास करती है, जिसे Good Governance Act के नाम से हम जानते हैं, क्या कहते हैं, Good Governance Act के नाम से जानते हैं, यह Good Governance Act क्या था, इन्होंने कहा, Doctrine of Laps को हम खतम करेंगे, घरम के काम में, Religion के काम में हम बिल्कुल भी दखल अंदाजी नहीं करेंगे, तीसरा, हम सब को समानत इक्वालिटी देंगे, हम गोरे काले सब बराबर हैं, ठीक है, इन्होंने बोला, ना हम Doctrine of Laps को खतम करेंगे, Religion में धखल अंदाजी नहीं करेंगे, इक्वालिटी देंगे, आपको क्या लगता है, कोई बात पुरी होई होगी, हाँ, थोड़ी से बात पुरी होई थी, क् कि धरम, इन्होंने पता लग गया था, कि यार इनको आज भी इंडिया में पता क्या है, लडाईयां किस कारण है, धरम, आज भी इंडिया में लडाई किस के कारण है, धरम के कारण, पॉइंट समझ में है, अगर कुछ नहीं है, धरम पे बोल दो, होगी लड़ी, ठीक है, उस दाइं पर इनको पतन लगा है, यार ये कुछ भी कर वालो इन से, इनको मार लो, पीट लो, कुछ भी कर लो, धरम के अंदर घुशो मत, अगर ये धरम गुश गे ना, तो भाई ये कुछ भी ए न इनके घर में, चाहे थोड़ा है, बाला है, कुछ भी है, ये तो लेके पह मुस्लिम वाली बात होगे यहां पे तो 47 में तो हम अजाद ही होगे 47 में तो हम अजाद ही होगे तो 47 में जब हम अजाद हो रहे हैं तो इट मीज उस ताइम पे भी क्या चीज चली धर्म अगर ना करते 1906 में मुस्लिम लीग ना बनवाते 1916 में हमारा हिंदू-मुस्लिम यूनिटी वाला पार्ट हुआ लखनू पार्ट हुआ उसके बात 47 में तो हम अजाद ही पहुँच गे तो आप समझ पा रहे हैं कि हिंदू-मुस्लिम वाली जो बात कर दी इन्होंने उसके कार यहां बेभी कि इन्होंने क्या किया हमारे धर्म के साथ खेला तो इसलिए इन्होंने वाली बात पूरी करी औरो इन्होंने equality खिए हमें अगें गोरा-गाला चल रहा था ना यह अरे यार 47 तक खड़कते रहे हैं हमें ठीक है ना बर्मा को मैयानमार को अलग किया था 37 में हमारे इंडिया से पॉइंट सामरे में आया तुमें तो that means इसका मतलब क्या है हम बढ़के हुए है इनकी उपर I mean sorry not बढ़के हुए that means हम जो है हमें इन्होंने तोड़ाई है किसी भी किसी भी तरीके से उन्होंने हमारा माइंड बढ़ लिया कि धर्म में मत गुजो बाकी कुछ भी करवाला हो इनसे तो इन्होंने धर्म छोड़ दिया ठीक है और प्लस रानी ने क्या बोला जो गवर्ना चनल है ना उसको additional post द कड़ा है यहां तो that means तुम मुझे बोलोगे क्या गवर्ना जेनरल ठीक है अब समझो तुम इंडियन बैठे हो और मैं भी मैं तो वहीं हूँ मैं अंग्रेजी हूँ लेकिन तुम मुझे क्या बोलोगे वाइस भाई कहने का मतलब क्या हुआ अगर मैं इंडियन स्टेट्स म जा रहा हूँ जहां पर अंग्रेजी बैठे हैं वहां पर मुझे क्या लोग बोलेगे गवर्नर जन और इन्होंने क्या किया हा कि ये तो एक टोस्ट सेम होगी ये जवाब किस बो देगा ये सेक्रेटरी ऑस इसका कां देगा हम इसको पैसे कां देगा हम बिल्डिंग ऑन मनाएगा हम इसका यह कहते क्या जो इंडिया में हो रहा है यह गवर्णर जनरल वाइस इसको बताएगा यह आगे इसको बताएगा कुईन को बताएगा अब दूसरी बात यहां पर यह है इन दोनों की आपस में सैटिंग है इसके दोनों तो अंग्रेज हैं तो ये पहुंचाएंगी रा लेने के लिए ये यहां जाता है लेडनन में आता है बताता है कि रानी ये है रानी नहीं आती इंडिया में तो इनसे बाते पूछके ही हो जाता है काम सेट, कि हाँ ठीक है, कोई बार दे, ठीक है न, तुम कहा रहे हो तो ठीक ही होगा, तो इसलिए ये दोनों आपस में मिलके क्या कर रहे हैं, एक्स्प्राइट कर रहे हैं, हमारा पैसा, इंडिया का पैसा कहा जा रहा है, लंडन जा इंडिया हाउस बना दिया, इसके जाने का खर्चा, ट्रैवलिंग का खर्चा, रहने का खर्चा, इस बंदे का खर्चा, इस रहने का खर्चा, इस लंडन में हमारा इंडिया हाउस बनाने का खर्चा, उसके अंदर दस लोग काम कर रहे होंगे, उसका खर्चा सारा हम से जा परेगा तभी इन्होंने बुक लिखी थी पावर्टी एंड अन ब्रिटिश रूल इन इंडिया तभी इन्होंने बताया था ड्रें ओफ वेल्थ की बारी में बात करी थी आर्सी दत ने इकनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया की पुस्तक लिखी थी वाई क्यों लिख रहे हैं यह हमें बता रहे हैं कि भाई तुम्हारे साथ यह हो रहा है तो यहां पर ही रिवोर्ट क्या हुआ जब यह खत्म होता है इसका रिजल्ट देखो जी कुई ने सारी पावर ले ले एक न इंडिया के पथ लगया कि हम हारे क्यों हैं पहली बात हारे क्या है unity वाली बात इसका मतलब क्या है अб यूनिटी तो करने पड़ेगी इनों ने अंग्रेजों ने हमारे भारदेश में English language लगाई थी तो English language को सीखना पड़ेगा इनका जवाब इनकी ही language में देना पड़ेगा तीसरा कि यहाँ पे nationalism बढ़ा independence वाली बाते आने लगी दिमाग में इनने nationalism की बाते आने लगी दिमाग पे और unity बढ़ने लग गई यहाँ पे और earth and पूरा देश जो है खड़ा हो गया अंग्रीजी राष्ट के अगेस और nationalism की बावना बढ़ने लगे ठीक है government of India 1858 पास हो गया तो that means अब हम सारे मिलके क्या करने वाले हैं अगर कुछ करेंगे न तो इकठे होंगे तभी आपको एक चीज़ बताओ 1857 के बाद जब भी कुछ revolt होता था ये लोग इकठे कैसे हो जाते थे अब सिधी सी बात है मैं major moment की अगर मैं बात करता हूँ तो major moment आपको पता है non cooperation moment हुई थी आगे जागे जब पूरा अदेश इकठा हो गया था पहली mass based moment बन गई थी लेकिन उससे पहले भी चाहे छोड़ छोड़े rewards होते थे थे ना तो छोड़ छोड़े rewards में भी सारे लोग आज पास के लोग तो इकठे होई जाते थे यहां हम लड़ेंगे अगें जैसे में तुम्हें बताया यह movie देखी कौन सी movie थी वो लगान लगान movie में एक गुवन ने बोला कि हाँ हम लड़ेंगे एक गाउं था अरे पच्चासों गाउं आगे थे कि हाँ नहीं हम साथ हैं तो आप समझो कि एक चीज में अगर 1857 का रिवोल्ट हो रहा है तो नैशनलिजम यह सब कुछ यूनिटी प्राइड इंडिपेंडेंस यह कैसे बाते दिमाग में आ रही हैं हमारे समझ में आया तो यह चीज ध्यां रखने वाली है अब यहां पे बहुत सारे लोगों ने इस रिवोल्ट के बारे में अलग अलग नाम दिये वो क्या क्या नाम दिये वो देखने है आपको जैसे के बेंजम इन इसराइली ने बोला एक नैशनल अप्राइसिंग हुई है यह ठीक है कि हाँ एक देश में उद्य हुआ और वीडी सावरकर जी ने बोला फर्स्ट वार उफ इंडिपेंडनेंस के बारे में बात करी जोहलान नहरू जी ने बात करी एक फ्यूडल आउटबर्स लेट बाइदा फ्यूडल चीफ बतलब कुछ चीफ थे उन्होंने लड़ाई करी है और संज जॉन लॉरेंस ने बोला एक सिपाई विद्रो है टी आर होम्स ने बोला सिविलाईशन और बारवनिजम में आपका लड़ाई हुई है ये बड़ा इंपोर्टन है पॉइंट या असबाब ए बगावत हिंद ये जो बुक लिखे गई सर सयद एमद खान जी ने लिखी उर्दू में लिखी थी और ये बुक में आपका डिस्क्रिप्शन है पूरी रिवोल्ट के बारे में ये पेपर में आता बहुत है असबाब ए बगावत हिंद पॉइंट समन में आया और यहाँ पे सेंटर में ने तुम्हें क्या बताया था खासकर में सेंटर जो है आपका ये वाला पार्ट था तो यहाँ पे रिवोल्ट हो रहा है अब यहाँ पे देखे जी कहां कहां पे में रिवोल्ट होता है ये कानपूर में जिसमें नाना साहिब और तात्या टोपे जो है लड़ रहे हैं अजिमुल्ला खान भी लड़ रहे हैं लखनव में कौन लड़ रहे हैं हजरत महल बेगम हजरत महल ठीक है और इनके कुछ किसान भाई जमिदार ये लड़ रहे हैं जांसी में कौन लड़ रहे हैं रानी लक्ष पे जो important part है वो ये है कि Nana Sahib का जो दूसर नाम है वो क्या है दो दो पन ठीक है और यहां पे एक person और है तात्या टोपे ये person का नाम क्या है राम चंदर पांडूरंग राम चंदर पांडूरंग ठीक है और इस पूरे 1857 के revolt में एक बंदा जिंदा पकड़ा गया था इस लड़ाई में and dad was तात्या टोपे जिसको फांसी हुई थी जिसको फांसी हुई थी पॉइंट समर में आया जिसको फांसी हुई थी येस अब बात करते हैं आगे देखो ये चीज़ हमने अलड़ी पढ़ ली है वही रिवोल्ट कहां कहां पे हुए थे किस-किसे ने लड़ा था ये ब्रिटिश ओफिशिल एक बार नजर मार के जाना आप लो ठीक है किनों नहीं इस रिवोल्ट को सप्रेस किया था उसके साथ में ने लिख दिया है गीशे मैंने तुम्हें बताया टेलिग्राम चैनल की उपर मैं पीड डाल दूंगा उसमें देख लेना तुम ठीक है ये सारी पीडिएफ उसमें डाल दूंगा अगिन सर्च कर लेना टेलिग्राम डॉक्टर विपन गोईल ऑफिशल टेलिग्राम डूंड लेना वहां पे सारे classes lecture PDF बगरा मैं वहां पे share करता हूँ चलिए ये कुछ और हैं places हैं तो ये भी आपको थोड़े से याद करने पड़ेंगे कौन कौन से जगा से हैं now what are the causes of the failure ये तो हमने discuss कर लिया फंड नहीं था nationalism नहीं था support नहीं था, leader नहीं था, unity नहीं थी ये सब कुछ हमने पढ़ लिया अब revolt of 1857 में जो लोग लड़े थे वो कहां गए बहादुर्शा जफर जो है वो रंगून चले गए नाना साहिब नेपाल में, बेगम हश्वत महल नेपाल में तादय टोपे को पकड़ा गया और उनको हैंक किया गया और पूरी लड़ाई में रानी लक्ष्मी बाई शहीद हुई, battlefield में शहीद हुई और huge ross, huge ross ऐसा person है जो लड़ रहा था रानी लक्ष्मी बाई के लिए था, huge ross ने एक बात करी थी कि 1857 के रिवोल्ट में जो greatest militant है, greatest militant है, वो कौन है, that was रानी लक्ष्मी बाई, this is important, ओके, अब इसके बाद एक बात आती है 1857 के बाद safety wall theory की, अब safety wall theory क्या है कि 1857 जैसा revolt हुआ है, वैसा आगे कभी revolt ना हो, तो safety wall theory बताई गई और एक organization बनाने की बात करी गई, जो आगे जाके इंडियन national congress बनती है, और ये safety wall theory किस ने दी थी, जो है हमें दी थी, that is AO, Hume ने दी थी, जो के अंग्रेजी एक civil servant था, इन्होंने कहा कि यार, ऐसा विद्रो कभी और ना हो, तो हम एक safety wall बनाते हैं, इसका मतलब ये है, कि अगर हमारी कुछ policies अच्छी नहीं हुई, तो उस संसा से, उस organization से हम पूछेंगे, कि हाँ, अगर हमारी कोई policy अच्छी नहीं है, जब आप कुछ recommend करना चाते हो, तो कर दो, ऐसा है, हम आगे इतना बड़ा revolt नहीं चाते, तो ये safety wall theory बताई गई थी, और आज हम discuss करेंगे Indian National Congress, लेकिन मैं तुम्हें चीज़ बताना चाहूंगा, जैसे हमने discuss किया था, 1857 revolt के अंदर, कि बहुत कुछ हुआ, बहुत कुछ हुआ, result निकले, ठीक है, फिर उसके बाद हमने discuss किया था, कि इसके fail होने के क्या reason थे, ठीक है, और क्या तौजिस थे, सब कुछ हमने पूरा detail में discuss किया था, लेकिन एक चीज़ में आपको बताई थी, कि A.O.Hume ने आगे क्या बात करी थी, safety valve theory की बात करी थी, वो safety valve क्या था, हमने पीछली क्लास में भी discuss किया था, कि आज जो 1857 का revolt हो गया, वो भढ़िया है, चलो जो हो गया, हो गया, लेकिन आज के बाद इस तरीके का revolt आगे ना हो, तो उन्होंने safety valve की बात करी थी, इसी लिए एक INC की बात करी गई थी, इंडिया नैशन कॉंग्रेस की बात करी गई थी, कि हाँ, देश में कुछ अगर हो रहा है, तो उससे भी, उससे हम, मतलब वो चीज आगे ना हो, तो इंडिया नैशन कॉंग्रेस एक organization जो है, आपकी बन जाए, लेकिन आप एक चीज देखिए, बस 1857 का revolt हुआ और INC बन गई, नहीं, ऐसा नहीं था, बहुत सारे जगा की उपर, all over India में, अलग-अलग जगाओं की उपर revolt होता है, तो लोग जागरुक हो जाते हैं, जागरुक means कि उनको पता लग जाता है, national awakening जिसे हम कहेंगे, वो हो जाती है कि हाँ, यार मतलब हमारा देश भी कुछ है, मतलब हमी नहीं, देश भी कुछ है, तो मतलब INC से बनने से पहले, 1857 से 1885 का जो दौर था, बीच का जो दौर था, उसमें बहुत सारी political organizations बनती हैं, उन political organizations बनने से पहले देश में एक national awakening चलती है, उसके क्या reason थे, वो political groups बने क्यों, फेल हो गए, छोटे-मोटे organizations बनी थी, again, वो कुछ-कुछ चीज़ों के लिए काम कर रही है, उसको detail में हमने नहीं जाना, क्योंकि exam में वो उस detail में नहीं पूछते, कि वो छोट-छोटी organizations जो है, उन्होंने क्या किया, क्योंकि exam में वहां से ये पूछा जाता है आपसे, ये ठीक है, ये organization बनी थी, ये कहां पे ब नहीं थी, बगएरा बगएरा, और इसके members कौन से थे, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं INC की, तो INC तो बाद का topic है, बतला आज ही हम discuss करेंगे, INC लेकिन बाद का topic है, लेकिन 1857 से लेके 1885 का जो समय है न, वो बहुत ज़्यादा important है, ठीक है, तो वो भी थोड़ा बहुत हम discuss करेंगे, जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि मैं आप लोगों को 1857 से 1947 लेके जाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे पढ़ाने का style ये है, कि हाँ, जो चीज modern history है, तो modern history बैसे तो 1757 से हम 1947 तक कह देते हैं, और आज का समय भी modern history चल रही है, हमारी modern era चल रहा है, post-independence era चल रहा है, but otherwise मैं समझाने के context में, एक कहानी के context में और lecture जो आपकी पूरी कहानी है, देश की आजादी की लड़ाई है, वो mainly हमें 1857 से 1947 में ही समझ में आती है, समझ में आती है, अब यहाँ पे हम इन चीजों को discuss करेंगे, देश में वो nationalism की भावना कैसे आई, और ऐसे क्या reason बने क हाँ देश जागा, तो इसका मतलब अंग्रेजों ने फिर टांग अडाई होगी अपनी यहाँ पे, obviously बात है, टांग अडाई होगी यहाँ ठीक है, और दूसरी बात यह है कि वो political organizations कौन सी थी हमारे देश में उस समया पे, कि हाँ, जिनों ने कुछ-कुछ काम किया, लेकिन फिर एक safety wall, that means INC का निर्मान हुआ, INC का formation हुआ, वो INC के अंदर जो हमने exam में जो questions पूछे जाते हैं, जा क्या चीज़े हैं, उसके objectives क्या हैं, उसका aim क्या था, INC के बनने का, उसके important sessions कौन-कौन से थे, कौन से session में क्या हुआ, ठीक है, यह चीज़े थोड़ी बात लेक्चर में कि हाँ, national awakening कैसे हुई हमारे भारदेश में, तो start करने से पहले हम आपको बता दें, तो आज हमारा topic है, इंडिया national congress for all state pieces exam, so इस class को लेके आ रहा हूं है, मेरा नाम है dr. विपन गोईल, जैसा कि आप सबको पता है, तो start करते हैं जी, आज का lecture हमारा, जी, देखे, एक second, एक second, पानी पीली ने दीजे, then हम start करते हैं, देखे, मैं आपको चीज़ बताना चाहूंगा, अगर आपका इस lecture के regarding, जब कहीं से भी कोई doubt होगा न, then you can ask me after the lecture, please, ठीक है, क्योंकि ये class जो है, बहुत ही important है, ठीक है, और इसमें बहुत सारी कहानिया है, बहुत सारे important facts छुपे हुए है, अगर आप बात करेंगे comment section में, मैं पूछता चला जाऊंगा, तो ये जो lecture है, वो आदा धूरा रह जाएगा, जो मरजी doubt हुआ, exam related, courses के related, इस topic related, जो भी होगा, end में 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 से पूछ लेना, जो भी तुमें lecture में भी कुछ doubt आत Just a second, मैंने का कहा था तुमें कि 1857 में, देश की जो लडाई हुई पहली war of independence कहा देते हैं हम लोग, ठीक है, कोई लोग सिपोई में उटनी कहा देते हैं, तो जब ये होती है, तो देश में बहुत सारी national awakening होती है, national awakening मतलब nationalism, मतलब राश्ट्रवाद की बाते आते हैं, तो देश आगे आता है हमारे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा, कि बहुत सारे causes रहे हमारे इंडियन national movements के, ये इंडियन national movements जो हुई है, start जो हुई थी, actually क्या होता है, मैं तुमें एक चीज और clear करू, कि जैसे हम बात करते हैं इंडियन national congress की, ठीक है, इंडियन national congress की अगर हम बात करते हैं, तो इसका जो phase होते हैं तो दो phase है, actually आप आजादी की लगा लो, freedom को लगा लो, तीन phase बन जाते हैं, moderate, extremist और आपका घांधियली एरा, moderate जो चलते हैं, वो 1885 से लेके, 1905 तक चलते हैं, मतलब इनका समय में इनका रहता है, ये 1905 से लेके, 1917 तक का समय में रहता है, और घांधियली एरा स्टार्ट हो जाता है, 1917 से 1947, actually ये लडाईयां, ये समय होता है, जब हमारे देश में अलग-लग, जो है, movement चलती हैं, अलग-ल करना है, तो उस चीज़ की उपर जाएंगे, ये चीज़ करने से पहले, कि हाँ, what were the causes of the Indian National Movement, ये थोड़ा सा समझना पड़ेगा, ये एक-एक वर्ड में इतने-इतने facts चुपे होए हैं, जो आपको ध्यान से समझे हैं, number one, political unity, political unity, पहले मैं जैसे तुम्हें बताता हूँ क कि जब International Congress बना था, ठीक है, तो हमारे भारत देश में एक political unity देखने को मिली, इनको पता लग गया था, हम बिखरे हुए हैं, इसलिए हार रही हैं, हम बिखरे हुए हैं, इसलिए हम हार रहे हैं, 1857 के revolt का हारने का reason क्या था, again, कोई single leader नहीं था, कोई एक group नहीं था, जिससे हम बात करें, सब अपने अपने interest के लिए लड़ रहे थे, तो जब Indian National Congress आपकी बनती है, तो हमारे भारतेश में सारे political ideas जो होते हैं, एक इस थान पे, एक जगा के उपर आ जाते हैं, कहने का मतलब क्या हुआ, जब इन्होंने Western Education की बात करी, अगर मैं Western Education की बात करता हूँ, तो सीधी सी बात है, English की बात आती है, हमने discuss भी किया था, कि English को 1813 के Charter Act में बात करी गई थी, कि हाँ हम एक लाक उर्पया सालाना खर्च करेंगे, डूसरी बात इन्होंने क्या करी थी, 1835 में भारत में English Education लगा दी थी, बिलम बैंटिक ने लगा दी थी, में कॉले ने रिकॉमेंड गिया था, और उसके बाद इन्होंने 1854 में जो है आपका बुर्द डिस्पैच ले आए थी, बुर्द डिस्पैच, जिसका मतलब क्या था, ये था 1854 में, जिसका मतलब क्या था, कि अगर आप स्कूलों में Education ले रही हो, तो आपको English सीखने पड़ेगी, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि अब हम English सीखने की तरफ जा रही है, जब English सीखने की तरफ जाएंगे, तो इनके newspaper भी पड़ेंगे, इनके newspaper पड़ेंगे, तो obviously बात है, इनके newspaper में क्या चल रहा है, भाई अच्छा, ये French Revolution हुआ था, equality, liberty, fraternity, इनके बारे में बात करी थी, तो अब हम जानने लगे, कि अच्छा, ये class हमारी सबसे hit होने वाली है, जब मेरी class में ये होता है ना, पीछे से, तो class hit होती है हमारी, ठीक है, तो चलते हैं एक बिट, हाँ, ये signal है मेरी class का, तो हम बात करते हैं, कि जब ये चीज हु होती है, अच्छा, equality नाम की भी चीज होती है, मतलब, English समानता, how is it possible, तो हमें newspaper से पता लगने लग गया idea, जिससे हम क्या करने लगे, हमारे भारदेश में क्या होने लगी, nationalism, अब आप कहेंगे, सर इसका लेना देना क्या nationalism से, अब मुझे एक चीज बताओ, जब हमारे ठीक है, कहीं भी travel करते हैं, आप मान के चलो, बिल्कुल बिल्कुल बेस्तिक चीज मैं बताओगा, आप लगा लोग बस में जा रहे हो, ठीक है, आप जा रहे हो train मे, उस तो train में आ चुकी थी, उस साम बस बगयरा सब कुछ था, इंडिया में था, ठीक है, बहीं लोग एक जगाइ मॐसें डूसरी जगाया ट्रेबल करते हैं अब अगर आप lep contributions तो क्या करते हो आपको जानता भी नहीं होता साथ वाला लेकिन अगर आपकी जर्णी चार गौंटे की है पांच गौंटे की है तो वो आपका रिश्ठेदार बन जाता है ठीक है लेकिन उस time पर हमारे भारत देश में क्या चल रहा था अंग्रेज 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 तो issue ही क्या था discuss करने वाली बात क्या सी सिरफ और सिरफ अंग्रेज that means Britishers तो Britishers भी discuss करने थे और जब यहां पर हम बात newspaper पढ़ते हैं ना train में तो कहते हैं अरे भाई साब newspaper दोगे तो newspaper के बहाने ही बात सी start होती है चाहे लडाई लगालो चाहे दोस्ती लगालो चाहे यारी लगालो ठीक है तो उसी में भी हमने भी यही किया nationalism जब बढ़ा nationalism भढ़ने पर रहे तो nationalism तो फैल ना था और अगर मैं बात करूँ अब जब लोग पढ़ने लग गए हैं English पढ़ने लग गए हैं तो जो educated class है वो अब एक group बनाएगी वो group क्या होगा कि वो अपने ideas उस group में रखेगी और वो group के जो ideas होंगे वो आगे सामने English के सामने रखे जाएंगे तबी safety valve theory आई थी जिसने INC के बारे में बात करी थी कि INC बनाओ पॉइंट सामर में आया है नेक्स पॉइंट इंडियन प्रेस इंडियन प्रेस बोथ English and vernacular had also aroused the national consciousness सेम चीज जो मैंने बात करिया है अब जैसे कुछ paper vernacular में छपते थे जिनको local भाशा आती है वो अपने तर प्रिके से बढ़ें तो that means nationalism तो फैलेगा ही फैलेगा that means हम एक जुट होंगी होंगे तो इसी लिए हम एक जुट होगे यहाँ पे next point administration of Lytton अब जो लिटन है ना इसको हम बोलते है reactionary viceroy क्या बोलते है reactionary viceroy और इसको और बहुत नाम बोले जाते है viceroy of reverse character viceroy of reverse character क्या मतलब है इसका ठीक है अन पॉपुलर viceroy अन पॉपुलर viceroy ठीक है इनका मतलब क्या है इस word का मतलब क्या है यह जो viceroy है ना इसको हम बोले जाए सर यह ऐसा हुआ अच्छा ऐसे कैसे चलो जी पल्ट दो that means अगर हमारे इंडिया में कुछ भी हो रहा था ना और हमारे iNDIAN कुछ भी बोलते थे तो इसको उटा मतलब लेना था कोई बंदा आगै sigui को इनडिया के लिए कुछ भी बोल देता था उलडा मतलब ले ता एक पता निक्या कानुन हमारे उपर लगा देता था वह क्या कानुन लगा एक वो देखिए जी पहले इसने अरेंज किया दिल् ठीक है आज तो इतनी भीड है हमारे भारदेश में पूरी भीड चल रही है तो उस चाहिन तो इतनी भीड नहीं थी न तो आप समझो उस चाहिन दिल्ली का हाल क्या होगा दिल्ली दरबाद अंग्रेश सजा रहे हैं तो उस चाहिन पर हमारे भारदेश में फैमीना रखे थे बहुत इनको दिल्ली से जाने के लगी पड़ी है, हमें पैसे तो क्या देने थे, रानी के आने के चक्कर में पूरी दिल्ली से जा दी, और यहां पे रानी को आके क्या टाइटल दी दिया है इसने, केसरी हिंदका, बहुत केसरी हिंदका टाइटल देने के लिए तेरे पास सम 1878 में अच्छा ये दिल्ली दर्वार केसरे हिंद का जो टाइटल दिया था 1876 में दिया था, दूसरी बात आती है वर्नाकुलर पैसेक्ट, अब यह वर्नाकुलर पैसेक्ट क्या था, देखो वर्नाकुलर का मतलब होता है आपकी लोकल लेंगोईज, ठीक है, आप अपनी लोक कॉपी में मेरे अगेंस्ट अंग्रेजों के अगेंस्ट कुछ भी लिखा होगा तो उस न्यूस पर पहली बात तो छपएगा नहीं नमबर टू जिसकी वो प्रेस है उसके लग जाएगा ताला ठीक है नमबर टू तीसरा फाइन चौथा उसको सजा मतलब भाई ये क्या कर रहा है हमारे साथ मतलब तभी हमने क्या कहा अन पॉपुलर वाइस रहे रियाक्शनरी वाइस रहे तो ये प्रेस अक्ट इसने लगा द आम्स रखने अपने पास तो इन बंदों को लाइसेंस लेना पड़े और अगर कोई बंदा यूरोपीन जो है वह बंदू कर रहा है अपने पास अपने घर में कोई भी आम रख रहा है उसको कोई लाइसेंस देने की जुरूत नहीं है डैट्स वाइज अन पॉपुलर लगी थी तो दीज वर दा रीजन की हमारे भारत देश में नैशनल मुव्मेंट्स राइज हुए यहाँ बात राष्टबाद यहां पर यहां पर communication and transport भई तुम बात तो करोगे बस में बैठके किसी बंदे से जो कोई भी आपके साथ बैठा हो बात करते हो ना बिल्कुल करते हैं जा कोई train में बैठा हो बिल्कुल बात करते हैं तो that means closeness आएगी और एक दूसरे के ideas exchange होंगे यहां पर social and religious moment of the 19th century कितना कुछ हो है हमारे भारदेश ने आरे समाज ब्रह्मो समाज ठीक है यंग बेंगॉल मुवमेंट और यह रमा कृष्णा मिशन ठीक है इतनी जहान भरकी मुवमेंट्स होई है हमारे भारदेश में यह प्रात्ना समाज ठीक है परमहन समंडली यह क्यों किये भारदेश में कि हाँ हम इंसान को इंसान ही ना समझे जो इन्हों ने हमारे देश में कर दिया था that's why society में reform लेके आना बहुत जरूरी था that's why धरम के अंदर reform लेके आने बहुत जरूरी थे तो इसी कारण socio and religious moments भी हमारे भारदेश में हुई थी 19th century में economic and political exploitation by the Britishers यार ये तो मैंने तुम्हें पहली बताया था ना ये तो भाई इनका जनमसिदा दिकारी था हमारे उपर ठीक है जितनी दिर रहेंगे economic exploitation तो करेंगी करेंगे political exploitation भी करेंगे सिधी सी बात है कहीं पर tax नहीं देना ठीक है और जो लोगों से tax लेते रहेंगे तभी तो हमारे भारदेश में क्या हुआ है किसानों से tax ले रहे हैं तो obviously बात है गड़बड तो हो नहीं थी ठीक है उसके बात है racial discrimination ये भी end तक रही है और इनी की देन है हमें हमें भी इनी की देन है ये हम लोगों को सिखा गए हाँ गोरा काला नाम की कोई चीज होती है घोरे काले की चीज भी होती है racial discrimination नाम की चीज नहीं होनी थी okay Ilbert will controversy this is very very important ये Ilbert will controversy है क्या जो Ilbert है ना ये क्या हो रहा है हाँ जो Ilbert है ये एक law member क्या है ये law member किसके दरबार में है ये रिपन लौड रिपन के दरबार ठीक है ये लौड रिपन जो है बड़ा अच्छा राजा ये अच्छा वह है वाइस राए ठीक है गव लोकल सेल्फ गवर्मेंट की बात करी थी लोकल सेल्फ गवर्मेंट मतला जैसे आज हमारे बारह देश में पंचाईती राज चलता है मुंसे बैलिटी चलती है तो लोकल लेवल के उपर सरकारे बननी चाहिए okay दूसरी बात अगर मैं बात करूं फैक्ट्री एक्ट लेके आ मैं जज हूँ मैं यूरोपियन जज हूँ यूरोपियन मतलब ब्रिटिशर जज हूँ मैं यहाँ पर अंग्रीजी जज हूँ मैं यहाँ अब मेरे सामने तुम आई तुम हो इंडियन ठीक है तुम हो इंडियन भाई मैं तुमें भी सजा दे सकता हूँ मेरे सामने तुम ब् मतलब जो culprit होगा अगर वो अंग्रेज है तो इंडियन जज उसको सजा दे सकता है इंडियन जज बैठा है इधर और इंडियन कल्पिट आगया तो उसको सजा तो मिलेगी मिलेगी तो ये चीज जब इसने करी कि कहने का मतलब अब सामने जज कोई भी बैठा हो वो European बंदे को भी क्या कर सकता है सजा दे सकता है लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, Controversy में क्या हुआ जब ये लोगों को पता लगा ये लोगों को पता लगा तो अब लोगों ने क्या क्या इसका revolt कर दिया किसने? हमने नहीं Europeians ने revolt कर दिया कोई डर नहीं है हमें लेकिन हम गुलामों के सामने पेश नहीं होंगे तो यह controversy जो है चीज बदल गई तो मतलब यहाँ पे judicial equality के लिए बात करी गई थी तो that means यह judicial equality नहीं होने दी किसने नहीं होने दी, Europeans नहीं होने दी जिसके कारण जो है यह controversy खड़ी होई थी Lord Ripton के time पे पॉइंट सामन में है आप लोगों को तो यह देखने को मिलना है यहाँ पे तो these were the reasons, these were the causes of the Indian national movement पॉइंट सामन में है आप लोगो येस चीक है आओ जी आगे अब देखे जी अब हमने बात करी इतने सारे points पढ़ लिए पॉलिटिकल एजंडा हमने पढ़ लिया हमने nationalism कैसे फैला तो ये न्यूस्वेपर, कम्निकेशन इलबड बिल कॉंटरवर्सी ठीक है और जमाम भर, जहान भर की चीज़े हमने पढ़ लिये तुमारे ये लिटन के सारी चीज़े वह इससे nationalism फैला एक्चली लेकिन nationalism जो है ये पड़क्ट है बहुत सारे फैक्टर्स का, ये पड़क्ट क्या है nationalism जाने के राष्टरवाज की बात अगर हम बात करते हैं तो ये पड़क्ट है, किसी इसका पड़क्ट है नमो वान, the worldwide upsurge of the concept of the nationalism and the right of the self-determination initiated by the French revolution, अब French revolution क्या भुआ था, 1789 में और इन्होंने क्या बात करी थी इन्होंने बात क्या करी थी liberty, equality and fraternity liberty, equality and fraternity मतलब, जो हमारे प्रेम्बल में है प्रेम्बल में जो idea लिया है liberty, equality, fraternity, वो यहीं से तो आया है तो ये French revolution वाले जो लोग है भी जाग पड़े कि हाँ, अच्छा इस नाम की चीज होती है, अच्छा हमें rights भी मिल सकते है, अच्छा हमें freedom भी मिल सकती है, तो यहाँ पे बाते start होगी, number two, Indian renaissance, what is the meaning of Indian renaissance, renaissance मतलब rebirth, rebirth जाने के इंडिया का पुनर जनम अगर मैं बात करता हूँ 19th century, अगर आपको याद होगा अभी हमने discuss किया था, 19th century में हमने क्या बात करी society में reform माई, धरम में reform माई, यह क्या है यह rebirth तो है, इंडिया का पुनर जनम तो है, कि हाँ अगर society में कुछ गलत हो रहा था, तो बदल दिया, धरम में कुछ गलत हो रहा था तो बदल दिया, reform कर दिया तो ही तो यह सारी बाते हो रही है तो इसका मतलब, यहाँ पे जो social religious moment हुई, इससे हमारे इंडिया का क्या हुआ, rebirth हुआ clear, अब यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए, father of Indian Renaissance Rebirth, वो कौन है राजा राम महन राइ, यह तुम्हें मैंने पहले lecture में ही बता दिया था अगर आपको यादो, 1857 में ही बता दिया था, राजा राम महन राइ is a father of Indian Renaissance, Indian Rebirth मतलब क्या हुआ इस चीज का, भ्रमो समाज के साथ, जो चीज़े link है इनोंने सती प्रथा को खतम करवाने में जान लगा दी थी इनोंने English language को देश में लगाने के लिए जान लगा दी थी, तो यह अगर सीखेंगे, English सीखेंगे सती प्रथा खतम करेंगे, तो हमारे भारत देश में क्या चीज़े चल रही है रिफॉर्म चल रहे है, बदलाव चल रहे है यह बदलाव अगर हमारे भारत देश में आएंगे तो लोग क्या होंगे, इकठे होंगे या नहीं होंगे, राश्टरबाद आएगा या नहीं आएगा, बिलकुल आएगा, पॉइंट सामने में फकी बदलावे इम्पिरियलिश्म पॉलिशी इम्पिरियलिजम पॉलिशी का मतलब क्या है, यह हमारे بھारत देश में आते थे जहांपे बहुत लगता था, वहांपे 4-5 लोग आ जाते थे कесь अपने लोगों को ले आते थे, फिर अपने लोगों को ले आते थे और वहां की जो देश की जो लोकल जनता है देश नहीं कहूंगा, स्टेट की जो जनता है उसको गुलाम बना लिया और इसका मतलब क्या हुआ कि उसको एक मार्किट बना लेते थे क्या, किस चीज की मार्किट? that means, raw material की मार्किट बना लिया और देश को लूटते रहना तो यह British imperialism की policies जो है यह आती रही थी, तो at the end जिसके कारण हमारा पूरा देश क्या हुआ खड़ा हो गया एक साथ nationalism की बात यहां पर फैल के You got my point? Yes, ठीक है? आईए जी आगे अब जैसे मैंने तुम्हें बताया था वही हमारा independence का समया तो यहां पर modern phase start होता है 1885 से 1905 extremist phase 1905, 1919 गांधियन phase 1919, 1947 यहां पर यह तो हम बैसे आगे भी डिस्टर्स करेंगे, modern phase में हमने dominant status बात करी extremist phase में सवराज और self government की बात करी, और गांधियन phase में हमने complete independence की बात करी dominant status का मतलब तुम हमारे सर पे बैठो सर पे बैठने का मतलब क्या है तुम hero हो, तुम भगवान हो, अंग्रेज तुम ही हो सब कुछ, लेकिन ठीक है तुम उपर बैठो, सारे काम हम करेंगे नीचे जितने भी काम है, तो मतलब क्या हुआ कि अगर हमसे कुछ जवाब मांगा जाएगा तो ठीक है बता देंगे हम देश में ये कर रहे है लेकिन चलाएंगे देश कौन हम लो तो यहां पर extremist phase में कहा यह dominant, dominant ने कुछ चाहिए सब कुछ हम ही है, हमें चाहिए सुराज self government, हम बनाएंगे, हम चलाएंगे सब कुछ हम करेंगे, तुम कौन होते हो ठीक है, और उसके बाद गांधियन phase में क्या आगा, इनको कुछ लेना देना नहीं ना सुराज का लेना देना नहीं, अभी हमें ना हमें dominant status, हमें तो आजादी चाहिए, इनको बगाओ इन यहां से ठीक है, तो यह पूरा का पूरा जो concept हो गया, आपका, यह phases में divide हो गया, ओके, यहां पे अगर हम बात करते हैं, यह तीन phases की, तो तीन phases में क्या है nationalism की भावना, किस तरीके से फैली, moderate में कैसे फैली, गांधियन में कैसे फैली, extremist में कैसे फैली, यह पूरी कहानी यहां पे बात आती है, जो आगे के lectures हैं हमारे, लेकिन हम discuss कर रहे थे nationalism की बाते हैं, तो इसलिए थोड़ा बहुत आपको यहां पे मुझे बताना था, कि इस तरीके से आगे काम हुआ है, यह वाला concept जो है, वो आगे वाले lecture में हम पढ़ेंगे, यहां से, बॉड़ेड फेस से पढ़ेंगे, लेकिन आज का lecture जो है, वो यहां तक है, 1885 तक है, इंडियनेशन कॉंग्जर से बनानी है भी हमने, ओके, अब, जे, ठीक है, अब कहानी क्या आती है, कहानी क्या आती है, जैसे मैंने तुम्हें कहा था, इंडियनेशन कॉंग्रस बनने से पहले, बहुत सारी ओर्गनेशन जो हैं, आपकी बनी थी, और वो ओर्गनेशन इतनी स्ट्रॉंग नहीं थी, जोगी अंग्रेजों को टक्कर नहीं दे पाती थी, बस ठीक है, बनी है, ठीक है, अच्छा था, काम किया, अच्छा काम किया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं था, कि वो अंग्रेजों को टक्कर दे पाए, ये अंग्रेजों को टकर देने का मतलब कहा है, कि अंग्रेजों सवाल जबाब कर पाए लेकिन इनका बनना भी बहुत जरूरी था अगर ये ना बनती अगर ये ना बनती तो nationalism कैसे फैलता कैसे हम एक बंदे का दुख दूसरे बंदे को पता लगता एक organization का दुख दूसरे organization को कैसे पता लगता और कैसे एक साथ जुठ होते क यार ये एक साथ ऐसा नहीं कि तुम अलग कर रहो तुम अलग कर रहो ना मिलके काम करते हैं कैसे नहीं जबाब देंगे तो obviously बाद है nationalism ऐसे फैलेगा तो अब यहाँ पे देखे जी political association before the international congress यहाँ पे इंडिया नेशनल कॉंगरस जो है पहली organization नहीं थी 19th century के half में early half में बह लेवर पर कोई चीज नहीं चल रही थी ओके अच्छी बात है ठीक है जी बनी है यह मैंने कहा कहा लोकल है तो अपने issues करेंगे ठीक है भाई हमें यह नहीं मिल रहा वो कह रहा हमें यह नहीं मिल रहा अच्छा तुम हमारे साथ यह कर रहे हो तो सब अपने अपने लड़ रहे हैं लेकिन इस सभी लोगों की कुछ demands तो ह कुछ common demands थी, वो क्या common demands थी, number one, administrative reform, मदब परशासन में बदला करो, हमें बिठाओ ना साथ में, Indians को तो बिठाओ हमारे साथ में, तो administrative reform चाहते थे, association of Indians with the administration, same, spread of education, तभी तो ये Magna Carta वाली जो बात करके, Charles Wood dispatch में, Charles Wood ने जो बताया था, भै तुम कर रहे हो, तो फिलाओ तो सह भारत इश्मी education, the political association of the second half of the 19th century, came to be increasingly dominated by the educated midi class, the lawyer, journalists, doctors, teachers, etc, and they had a wider perspective and a larger agenda, तो जो political association 19th century के पहले बनी थी, वो कुछ और थी, political association जो 19th century के end में बनी है, वो कुछ और थी, कहने का मतलब क्या है, कि पहले जो लोग कह रहे थे, कि ठीक है यार, administrative reform कर लो, कुछ कह रहे हैं, कि ठीक है, जो आपका education को spread कर दो, अब जो 19th century में English English Sikh के सब लोग आ चुके हैं, तो इसका मतलब इनकी policies जान चुके हैं, अच्छ समन में आया तुमें, तो इसी कारण जो है, ये सारा कुछ होता है, यहां पे, और वो wider perspective में सोचेंगे, अब यहां पे देखेंजिए कुछ organizations है, देखो, अब यहां पे organizations है, मैंने उतना ही लिखा है, जितना तुम्हें exam में पूछा जा सकता है, इनके नाम तुमने याद कर हैं, ये organization लिख देंगे, चार organization इदर लिख देंगे, और इदर year लिख देंगे, match करो, चार organization इदर लिख देंगे, उनके headquarters इदर लिख देंगे, match करो, चार organization इदर लिख देंगे, चार इनके founders लिख देंगे, match करो, तो यहां से question इस तरीके का बनेगा, ठीक है, तो ये जैस जी रट्टा मारना बार बार पढ़ना इस चीज को तो आपको बार बार पढ़के ही याद होगा एसे नहीं है कि एक बार में पढ़ ले ठीक है जी हो गया ऐसे हो जाएगा नहीं बार बार पढ़ना पढ़ेगा यह static point है पूरे के पूरे लैंड होल्डर सोसाइटी 1830 कैलकटा बाई दौर करना टेगोर ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1839 लंडन बाई विलियम एडम तो यार यह सारे आपको पढ़ने है ठीक है इसमें कोई वो नहीं है कोई लॉजिक नहीं है लॉजिक इंदर सेंस की कोई शॉटकट नहीं है कोई याद करना पड़ेगा यह सारी ओर्गनेशन आपको याद करनी पड़ेंगी पेपर में आती है पूना सार्थनिक सबाई इंपोर्टन इंडियन सोसाइटी इंडियन एसोसेशन इस वेरी वेरी इंपोर्टन 1876 कैलकटा सुरेंदरनाथ बिनर जी आनंद मोहन बोस बॉम्बे प्रेजिडेंसी एसोचेशन इंपोर्टन है 1885 बॉम्बे बाई फिरोशा महता ठीक है केटी तेलंग एंड बादरु दिनता है अब जी यह सारी ओर्गनेशन आपको पंडी है ठीक है जी तो आई होप आप लोगों को यह वाली चीज़ कलियर होगी होगी कि यह ओर्गनेश इसको डाउनलोड कर सकते हैं अब कंडिशन क्या है प्री कॉंग्रस केंपेइन अब एक चीज़ बताओ अब मुझे एक चीज़ बताओ इसको मत देखो इस चीज़ को मत देखना ठीक है अब ही हमने स्टार्टिंग में क्या पढ़ा था वट आर दा मिजर कॉजिद ऑ इंड यही केंपेइन हमारी कॉंग्रस बनने से पहले है एक आधा पॉइंट थोड़ा बहुत इदर होगा लेकिन में पॉइंट वो ही हैं जो हमने स्टार्टिंग में पढ़े थे दे आधा मिजर कॉजिद ऑफ दा इंडियन नैशनल मूवमेंट क्लियर यहां पे देखें अब य हमसे अगर हमसे जो है कुछ खरीद रहे हो तो ठीक है खरीद रहो ले जाओ लेकिन तुम क्या कर रहे हो कि यहां पे यह कैंपें क्या है for imposition of the import duty on the cotton की ऊपर आपने टेक्स लगा दिया 1875 में Indianization of the government service 1878-79 हम चाहा रहे थे जो तुम government service में बिठा रहे हो लोग ठीक है हमने पहले भी बात करी थी कि हमारे इंडियन लोगों को तो बिठाओ administration कर रहे हो ठीक है हमें भी तो बिठाओ तो अभी हमने discuss किया था early 19th century में पहले demand क्या थी हम लोगों को बिठाओ साथ में administrative reform करो हमें तो बताओ कि क्या चल रहा है तभी यह बात क्या कर रहे है इंडियनाइशन की बात कर रहे है पॉइंट समरे में आया तभी हमारे इंडिय चीज में interfere करने चला गया था अफगानों के साथ हमारी बनती थी उस साइम पर कि ठीक है यह वो अपनी जगह पर है हम अपनी जगह पर है यह तू क्यों टांगड आने जा रहा है यहां पर लिटन यह लिटन में तभी तो है ना वाइस रहे है रियक्शन रिवान पॉपलर यह सब कुछ इसी दी तो बोलते हैं पॉइंट सामर में आया तो यहां पर जो अफगान जो है अब अफगानों को अगर हम लिखे जा रहे हैं तो डैट मींज क्या हुआ वाइ क्यूँ वाइए यही कंपेइन सब रही है हमारी क्यूँ तो टंगड आ रहा है उंके काम में तो टंगड़ आरहा तो ऑफिसले बात हैं इंडिया के गेंस होगा अंग्रेंज्यों को कुछ होना थोड़ा है हम आरे गेंस होगा हम लोग मर जाएंगे ठीक है आम सक्ड discuss कर लिया, vernacular pass act discuss कर लिया, for right to join volunteer cops, कहने का मतलब क्या है कि आप जो है ठीक है, हमें भी अपनी मर्जी से कुछ join करने की demand रखी गए, कि भाई हम भी कुछ join कर सकते हैं, कोई group join कर सकते हैं अपनी मर्जी से, ठीक है against plantation labor and against inland immigration act, this is super important, ये क्या कहते हैं चाई की खेती, तो ये पता है, इतने, मैं कहूं क्या word use करूँ, इतने ये थे, समय लोग क्या थे कि ये कहते हैं, कि जो बंदा tea के अंदर, tea garden के अंदर वो कर रहा है, labor work कर रहा है कि वो बंदा उसी में सोएगा, उसी में रहेगा, मतलब उसको इतनी भी permission नहीं दे रहे थे, कि ये बंदा जो है मतलब garden से बाहर जाके भी रह सकता है, उसी garden में सोएगा, उसी garden में सब कुछ, तो आप समझिए कि भाई, ये क्या है against plantation labor, मतलब वहीं पे रहेगी, plantation labor वहीं पे रहेगी how is it possible, समर्यों धका, तभी अगर आपको याद होगा, हमारे इंडिया में, article number 23 and 24 क्या कहता है, right against exploitation, ये इनके कारणामें हुए थे, इनके करतूते ये सी थी, तभी हमने भारादेश में सविधान इस तरीके से त्यार किया, ठीक है और against inland immigration act again भाई, तुम क्यों जबर्दस्ती, जबर्दस्ती, इंडिया के लोग, बाहर, बाहर के लोग, इंडिया में how, क्यों, ठीक है ये campaign थी हमारे, in support of ilbert bill, हम support कर रहे थे ilbert bill को, all India fund for political agitation हमने क्या किया, हमने कहा कि भाई, देखो, सीदी सी बात है किसी के बंदे के साथ अगर लड़ना है, एक अच्छे लेवल पे लड़ना है तो पैसा तो होना चाहिए, ठीक है अगर आपको याद होगा, हमारी सबसे पहली mass-based movement mass-based movement का मतलब क्या है पूरा देश involved था वो कौन सी थी, non-corporation movement तो गांधी जी के दिमाग में क्या था, फंड, पैसे नहीं है बही, चलाएंगे कैसे काम, दोगों को तो इकठा कर लिया, तो इसी लिए इनोंने तिलक सुराज फंड की बात करी थी तो इसी लिए यहाँ पे pre-congres campaign भी यही कर रही है pre-congres campaign भी यही कर रही है कि फंड तो होने चाहिए, तो इसी लिए इनोंने कहा कि हमें जो है political agitation के लिए all over India से fund चाहिए, यह रोक देते थे बीच में, यह दखलंदा जी कर देते थे हमारे साथ, campaign in Britain to vote pro India party, भाई ठीक है against the reduction in the maximum यह बड़ा important है, appearing in the Indian civil services, the Indian association took up this question and organized all India agitation against it, popularly known as the Indian civil service agitation, यह Indian civil service agitation का मतलब क्या है, हमारे लोग इतने पड़ लिख चुके थे, हम had भारतिया, Indian दिमागी, ठीक है, तभी हम चांद के south pole पे चले गए, पता नहीं किन लोगों ने कितनी कितनी कैमेंड की है, Mars orbiter mission सबसे पहला हमारा कामजाब हुआ, ठीक है, I mean जो है, हम कामजाब हुए पहले उसमें पहले वे में, तो इसका मतलब दिमाग तो है हमारे पास, यह इंडियन ठीक है, तो इसका मतलब, अगर हमें English सिखाई गई, हमें English सीख गए यह paper ले रहे हैं, Indian Civil Services दे रहे हैं, जो आज कर UPSC जिसे हम कहते हैं, यह यह भी clear करने लगे, इन्हों ने क्या किया, जब हमारे बंदे clear करने लगे न, 21 साल से के age कर दी 19, 19 साल से कर दी 18, मतलब सीधी सी बात है, किसी Indian को इन्होंने दखल अंदाजी करवानी ही नहीं थी, तभी यह बंदा जो सुरिंदरनाथ बेनर जी थे, ठीक है, सुरिंदरनाथ बेनर जी, डैड मेंज जो British Indian Association के founder है, आनंद मोहन बोज के साथ, 1876 में, उनकी main लड़ाई यह थी, क्योंकि उन्होंने paper clear कर लिया, उनको age के criteria के करण बाहर कर दिया, कि भाई नहीं, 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 एज कम हो गई है, अरे यह क्या हुआ, तुमने जब paper लिया था, तब तो age थी, लब तुमने result निकाला क्या रहे कि age नहीं है, how is it possible, तो सुरिंदरनाथ बेनर जी को battery नहीं दिया गया था, इसी लिए पूरे all over the India, यह agitation हुई थी, that's why this agitation is known as Indian Civil Service agitation, फिर इन्होंने जब age कम कर दी न, age कम भी कर दी अठारा, भाई हमारे लोग फिर भी निकाल गए, सतिंदरना टेगूर, पहला बंदा, जो हमारा ICS officer बना था, तो आप समझ लीजिए, हम कम नहीं है, ठीक है न, तो अंग्रेज, जहां जहां पे भी हमारे साथ खेलेंगे न, तो हम तियार बैठे हैं, पॉइंट समझ में आया, तो these were the campaigns, these were the pre-congress campaign, पॉइंट समझ में आया तुम्हें, जी, समझ में आया, ये clear होगा तुम्हें, कि what are the pre-congress campaigns, yes, चलिए जी, आगे बढ़ते हैं, अब बात आती है जी, ये महान सक्षियत, ये कौन है, ये अंग्रेज है, ए ओ ह्यू, जिसने बात करी थी, safety wall की, जिसने बात करी थी, भाई बनाओ, आई एंसी बनाओ, origin of आई एंसी, तो ये factual चीज़ें हैं, ये थोड़ी सी याद करने बढ़ेंगी, क्योंकि इसमें कुछ समझाने वाला तो है न, थोड़ा सा देख लेना अच्छे से, ये आपका बना कब था, 28 December 1885, A.O. Hume को बोला जाता है, founder of, I.N.C. बोला जाता है, other founders कौन है, दादा बाई नारोजी, and दिन शाव वाचा, और इस ताइम पे, Governor General, Vice-Roy कौन थे, Lord Dufferin थे, और Prime Minister कौन थे, Gladstone थे, important, ठीक है, एक चीज़ तुमें और बता दू, ये, ये जो बन्दा है न, ये, ये Duffer है, General, Vice-Roy है, इसके दिमाग में ये था, अरे यार, हमने, Congress, I.N.C. बनने से पहले, छोटी-छोटी organization को, तोड़के रख दिया, ठीक है, ये मेरे सामने क्या है, I.N.C. को बोलता, कि मेरे सामने ये, microscopic identity है, ये छोटी इसी है, मतलब, मैं इसको ऐसी मसल दूँगा, ठीक है, इस Duffer बन्दे को ये नहीं पता था, कि I.N.C. अब तरह बाप होने वाली है, ये देश को आजाद करवाने वाली है, समझ मैं है, 1885 में बनी और 1947 में हम आजादी लेके चले गए, समझ लो, कि इसका मतलब, ये दिमाग में इसके था ही नहीं कुछ, कि ये ठीक है, British Indian Association, ये पूना सार्विंग सबाए, ठीक है, ऐसी ये और बन गई, क्या दिक्कत है मेरे सामने, तो ये इसको ये नहीं पता था, I.N.C. क्या कर लेगी, आजादी लेगी, पॉन्ट सामने में आया, देश को एक जुट कर देगी, यहां पर, आओ जी आओगे, ये पॉन्ट पहले रीड करते हैं, फिर इसका करक्स में आपको समझाऊंगा, More than just a political party, Congress won an assembly of politically minded individuals, who were interested in the reform, ये एक political party नहीं थी, वो लोग थे, जिनके दिमाग सबके एक थे, politically minded people थे, पॉन्ट सामने में है, politically minded people, इसका मतलब क्या हुआ, ये पढ़े लिखे बंदे हैं, जब हमने बात करी थी, 19th century से पहले, जानि early 19th century में, इनके क्या चलता था, administrative reform गर्दो, Indians को ये गर्दो, ये गर्दो, अब नहीं, अब हम पढ़ लिखे आ चुके हैं, भाई, डॉक्टर्स हैं, इंजिनियर्स हैं यहां पे, ठीक है, ये आपके ICS officers हैं यहां पे, तो इसका मतलब इनके दिमाग में चीज clear है, कि अब हमें अपने एजेंडा रखने हैं, अब हमें अगर कोई दुख है ना, तो इन लोगों को बताना है, किनको? अंग्रेजों को बताना है, पॉइंट सामने में आया? जी, तो यहां पे, politically minded individuals. Initially, the Congress was formed with the intention of discussing problem faced by people of the country irrespective of the caste, creed, religion or language. It was basically a movement of the upper and middle class, Western educated Indians in its modern phase. In 1883, in 1883, Hume had outlined his idea for a body representing Indian interest and open letter to graduates of the University of Calcutta. It aimed to obtain share in the government for educated Indians to create a platform for civic and political dialogue between them and the British church. Hume organized the first meeting in Bombay with approval of Viceroy, not Dufferbanda. ठीक है? Umesh Chandra Benerji was the first President of Congress. The first session was attended by 72 delegates representing each province of India. 1890, 1890, 1890 बाद में पढ़ते हैं, ये उपर वाला पढ़ते हैं, क्या हुआ? मैंने तुम्हें क्या बता? Politically party नहीं है, ये politically minded लोगों का एक group है. ये क्या कहा रहा है? हमारे ये दुखदर्द हैं, इनको खतम करो. अब ये इनसे पूछेंगे नहीं, मतलब जो छोड़ी ओर्गनेशन पहले बनती थी, इसका दिक्कत, इसकी दिक्कत, अब नहीं, अब पूरे देश की दिक्कत, पूरे देश का इंटरस्ट, ये बोला करेंगे. इसलिए A.O.Hume ने क्या किया, डफ्रिन की मदद से कहा, कि ठीक है यारे, एक ओर्गनेशन बना, ओपन लेटर दे दिया कलकत्ता युनिवर्स्टी में, बै जो बनती इसमें आना चाहते हैं, ठीक है, इस मतलब कोई एजेंडा बनाना चाहते हैं, बना लो, बन गई, कौन बन गई, I.N.C. आगे, भई उठके आगे, सारे पड़े लिखे लोग, तो बहत्तर लोग आगे, 72 लोग आगे, कहां पे, बॉम्बे में, तो पहले अच्छली डिसाइडिंग प्लेस पूने, पहले पूने प्लेस डिसाइडिड था, लेकिन पूने में कॉलरा फ्यला हुआ था, हैजा, फिर इन्होंने डिसाइड गया, बॉम्बे में बुला गया, कहां पे, बुलाएंगे कहां पे, पढ़े लिखे इंसानों को, बताओ, पढ़े लिखी वादी जगा भी बुलाएंगे, कहां पे बुलाया था, घुकुल्दास, तेजपाल कॉलेज, घुकुल्दास, तेजपाल कॉलेज, और इस मीटिंग के पहले प्रेजिडेंट कौन थे, आपके, डैडिस बेनर जी, डैडिस बेनर जी, कहां गए, कहां गए, चलो जो भी अब दिखनी रहे मुझे, बट डैडिस बेनर जी, डैडिस बेनर जी, वाज़ा प्रेजिडेंट आफ दा फिर्स आइन्सी मीटिंग 1885, अब उसके बाग, 1890 में, कदंबनी गांगुली, कहने का मतलब यह है, अब जो जन्डा जो है ना, सिर्फ लड़कों का, बड़े लोगों का, बड़े आदमियों का, वो नहीं है, पड़ा लिखा मतलब पड़ा लिखा, इसमें अब फिमेल भी आएंगी, वीमेन भी आएंगी, अरे वीमेन तो अपने देश को चला रही है, ये प्रोजेक्ट में इतनी चल रही है, इसरो इसरो के प्रोजेक्ट में आपने देखा ही होगा, कितना कुछ है, तो अब इनका साथ कैसे ना लिया जाए, फिर्डम शगल में, तो कदंबनी गांगुली जी ने बोला 1890 में, उन्होंने संबोधित किया INC को, और ये हमें दर्शाता क्या है, कि विमेन फ्रीडम को दर्शाता है यहाँ पे, और जो इन्होंने बोला था, फ्रीडम मतलब फ्रीडम, आजादी मतलब आजादी, तो इन लोगों को भी एंटर करवा दिया गया यहाँ पे, जाने कि इनको फिमेल को भी एड़ करवा दिया गया, समझे में आया, जी, आओ जी आगे, अब इनके एम्स और अब्जेक्टिव क्या है, अब एक चीज़ देखो, ये पढ़ना मत, ये पढ़ना मत, अब दिमाग लगाओ, भाई एम्स और अब्जेक्टिव क्या हो सकते हैं, नैशनलिजम, हमारे दुख दर्द दुख खतम करो, ठीक है, हमारे दुख दर्द खतम करो, नैशनल मुव्मेंट्स को आगे लिके जाओ, अगेन हम पॉलिटिकल पार्टीज बनाएंगे, हम फंड इकठा करेंगे, एजिटिशन के लिए, जा कोई भी दिक्कत अगर हमारे नॉर्मल लोगों के उसमें आ रही है, तो हम उससे बात करेंगे, ठीक है, और नैशनल आइडॉलोजी को परमोट करेंगे, और डिफरेंट पार्ट आप दा कंट्री में जितने भी फिमेल्स हैं, उनको और्गनाइज करवा के और्गनाइशन बनाएंगे, और जितने भी हमारे, हमारा देश के लिए बनता है, वो नैशनलिजम वाली बात, वो इक अठ्ठा करेंगे, तो वो ही मुद्ध है में, पोलिट कलिया जूगीडडे पीपल है, तो अभूसलि बात है, वो क्या करेंगे? पड़े लिखो वाली बात करेंगे, देश को आजाद करवानी वाली बात हैं, देश को रिफॉर्म करने की बात हैं, कहने का मतलब तुम कुछ भी कर लो देश में, हमें पता होना चाहिए, ऐसा नहीं तुमने लगा दिया, अब यहां पर देखो इनके aims and objectives क्या बनेंगे, देखो यहां से one by one पढ़ते हैं, find a democratic nationalist movement, clear, democratic मतलब, democratic मतलब, हम से बुछो, हम बनाएंगे, democracy word ना मतलब क्या है, government by the people, to the people, for the people, that means, वो ही यह कहा रहे है, politicized and politically educated people, चलिए जी, establish the headquarter for a movement, समझ गया है, headquarter क्यों मांगा इन्होंने, क्यों मांगा, पहले कुछ नहीं था, 1857 में इनको पता लग जया था, हारने का reason यह है, headquarter बनाओ, ठीक है, promote friend relation among the nationalist political workers from different parts of the world, develop and propagate an anti-colonial ideology को promote करना की, हाँ, यह colonial नोने बना रही है, हमें आ रही हैं, यह लोग, दिम्मक की तरह हैं, तो इनको खतम करना है, formulate and present popular demands before the government, हमारी जो demands हैं, लोगों की demands हैं, देश की demands हैं, रखो इनके सामने, common economic and political program, got it, develop and consolidated a feeling of national unity among the people, irrespective of the religion, caste, जो भी है, carefully promote and nurture Indian national, CDC बात यह है, हाथ पकर लो, पैर पकर लो, nationalism ही बढ़ाना है, nationhood बनाना है, unity बनानी है, headquarter बनाना है, political agenda बनाना है, group बनाना है, जो हमारे 1857 के revolt में नहीं था, वो इनके objective थे, वो ही इनके aim है, कि देश को इकठा करतो, जैसे मर्जी इकठा करतो, national unity, nationhood की बाते है, nationalism की बाते है, national unity की बाते है, देश को आजाद करने की बाते है, देश के against कुछ भी खड़ा होगा, हम खड़े है, common लोगों का interest, धर्म दुर्म छोड़ो, धर्म, creed, sex, कुछ भी नहीं है ये चीज़े, अब हम एक भारतिया हैं, अब हम एक देश हैं, अब हम इंडिया हैं, हम भारत हैं, तो that means इनके ये objective थे, बनाने के, point समझ में आया, समझ में आया तुम्हें, चलिए जी, आगे बढ़ते हैं, अब यहां पे जब इंडिया नैशनल कॉंग्रेस बन जाती है, पूरे इंडिया में, अब आप देख लिए, यह आपको picture भी share कर दूँ, अगे पीडियाफ में, तो आपको पता देखो, बस देख लो, यह देखो, यहां पे cover है, यह cover है, यह cover है, यह cover है, और यह cover है, तो मत मतलब क्या है, नैशनलिजम, इसका मतलब क्या है, हर वर्ग को लेके चल रहे है, इसका मतलब क्या है, हर धर्म को लेके चल रहे है, इसका मतलब क्या है, गोरे-काले वाली कोई बात नहीं है हमारी देश में, इसका मतलब क्या है, ना North, ना South, ना East, ना West, we are Indians, यह बात चल र में आया और यह plan हुए sessions आपको याद करने हैं यह कुछ important sessions हैं जो आपको पढ़ने हैं जिसमें से मैं थोड़े बहुत आपको बता देता हूं लेकिन यह important वाले again PDF में आपको मिल जाएंगे अच्छे से पढ़ लेना थोड़े से मैं बता देता हूं जहां से examiner ने बार-बार UPSC में examiner पूछ लेता है जैसे के पहला बड़ा important है 1885 WC Banner जी दूसरा और तीसरा बड़ा important है दादा बाइनरोजी second में थे बद्रुदीन तयब जी तीसरे में थे मदरास में और यह पहले Muslim President थे ओके फिर उसके बाद 1888 में जोर यूर यह पहले Christian पहले Christian Chairperson और first English Chairperson ओके याद रखना उसके बाद फिर आपके यह important बन जाता है क्या 1896 रहमत उल्ला मुहमद साइनी कलकटा सेशन यह भी मैं आपको बताऊंगा आगे उसके बाद इंपॉर्टन बन जाता है 1905 गोपाल कृष्ण गोखले जब बेंगौल पार्टिशन हुआ था यह जो यह पहली बार सुराज वर्ड यूज किया गया था किसी INC के सेशन में ठीक है ध्यान रखना INC के सेशन में कहीं के भी कभी बात नहीं हुई सुराज की सुराज की बात हुई थी 1906 कलकटा सेशन में otherwise यह सुराज वर्ड जो दिया है वो किस ने दिया है that is by this is given by the कौन आरा चरण मजूमदार एसे मजूमदार जहां पर लखनाव टैक्ट हुआ था हिंदू-Muslim unity देखने को मिली थी एक इंपोर्टन और चोड़ गया मैं यहां पर 1907 राश बिहारी गोश जहां पर मॉडर्स और एक्स्रीमिस डिवाइड हो गए थे उसके बाद बन जाता है आपका 19 1924 महात्मा गांधी बेलगाउं सेशन पहली और आखरी बार चेयर परसन एक फिर छोड़ गया मैं 1917 डैडड़ एनी बिसंट फर्स वीमेल चेयर परसन कलकत्ता सेशन में फिर उसके बाद 1929 जोहालल नहरू पूर्ण सुराज की बात करी गई थी complete independence की बात करी गई थी उसके पाद जो है 1938-39 दो पार लगाता सुबाश चंद्र बोस प्रेजिट बने थे सुबाश चंद्र बोस 38 में हरीपुरा सेशन 39 में त्री पूरी सेशन सुबाश चंद्र बोस अगें प्रेजिट 39 में जब सुबाश चंद्र बोस प्रेजिट बने थे तो यहां पे इन्होंने प पत्ता भी सीता रमया को हराया था, जो गांधी जी के नौमिनी थे, जाने के गांधी जी इनको सपोर्ट कर रहे थे, फिर उसके बाद 40 में मुलाना अबुलकलाम आजाजी रामगड में, तो मुलाना अबुलकलाम आजाजी जो है न, ये सबसे यंगेस आईएंसी प्रेजिट हैं, सबसे यंगेस आईएंसी प्रेजिटन हैं, और सबसे लॉंगेस टेन्योर ऐसे प्रेजिटेंट ऑफ आईएंसी इनका रहा है, नहीं तो हर साल बदल जाते थे, उसके बाद देश जब आजाद हुआ था, तो अचारे जेवी क्रिपलानिंग चेर परसन थे, जब देश दे मातरम गाया गया, 1911 विश्नु नरायन धर, कलकत्ता सेशन जहां पे जनकन मन पहली बार गाया गया, 1926 शिरी निवास अयंगर गोहाटी सेशन जिसमें बोला गया कि आप लोगों को खादी पहना ज़रूरी है, खादी पहना पड़ेगा, पॉंट समय में है, जब बीच का चीकर भी आएगा, तो वहाँ पे भी बात आएगी, ठीक है, तो उनको भी हम बार बार पढ़ेंगे, यहां पे, ओके, तो बाईज आज हमारा टॉपिक है, स्पेक्ट्रम का, that is, मौड़ेट्स और एक्स्रीमिस्ट, ठीक है, तो जल्दी से जल्दी जहां पे भी आपको एक लास शेयर करके आनी है, फड़फड कर दीजे, थोड़ा सा लंबा टॉपिक होगा, क्योंकि हम डिस्कस करेंगे, मौड़ेट्स और एक्स्रीमिस्ट दोनों इकठे, ऐसा नहीं है कि अकेला मौड़ेट्स डिस्कस करेंगे, आज हम डिस्कस करने वाले हैं, मौड़ेट् डिस्कस करेंगे, revolutionary phase, yes, very good evening to all, very good evening, very good evening, तो start करते हैं, spectrum का lecture number 3, modest and extremist phase, and अब हम डिस्कस करेंगे, from the 1885 to, that is, 1916 तक डिस्कस करेंगे, actually, ठीक है, क्योंकि 1918 वर्ड यूज़ कर देते हैं, बट हम 1916 तक डिस्कस करेंगे, लखनों पैक तक, Home Rule League तक डिस्कस करेंगे, ओके, ज इस तरीके से हमने पुरानी कहानियों में देखा, कि हमारा जो, I mean, 1857 रिवोल्ट हुआ, हो गया, INC बन गई, बन गई, फिर मैंने तुम्हें क्या बताया था, INC जो है, एक demand रखने लग गई, यहाँ पे, ठीक है, INC जो है, demand रखने लग गई, वो INC ने demands क्या रखी, वो है आपका modded face, सबसे पहले, क्योंकि, INC जो है, वो दो हिस्सों में divide है, आगे जाके divide होगी, that is, modded and extremist में, जो आज का topic है, लेकिन बात यह है कि modded का भी आना, हमारे Indian freedom struggle में एक अच्छा point बना, और जैसे ही कुछ लोगों को ऐसे लगा, कि अब modded के जो तरीके हो गए हैं, वो हो गए हैं पुराने, तो अब फिर आते हैं extremist fear, जिनमें इन्होंने कहा कि हम तो सुराज चाहते हैं, self government चाहते हैं, तो यह सब चीज़े इन्होंने discuss करने यहां पे start करती थे, ठीक है, तो इसी चीज़ को आगे बढ़ाएंगे, आज के इस lecture में, मैंने in short आपको बता दिया है कि हम क्या discuss करने वाले हैं, ओके, तो start करते हैं जी, आज का lecture, lecture number 3, that is modded and extremist face, उससे पहले थोड़ा सा पानी पीले क्योंकि lecture में बहुत energy लगने वाली है, ठीक है, आज जहां पे भी आप लोगों को ये class share करके आनी है, फटफट जे, जल्दी से जल्दी ये class share कर दीजे, end, बढ़ते हैं आख, देखें, हमने जो discuss किया था, last lecture में भी discuss किया था, कि किस तरीके से हमारे भारत देश में nationalization की बात आई, I mean nationalism की बात आई, not nationalism, nationalism की बात आई, राष्टरबाद की बात है, और इस राष्टरबाद में कौन-कौन से लोग आए, आगे होके, और उनमें है एक moderate face, एक है extremist face, एक है गांधियन face, हमने जैसे discuss किया था, कि modest, modest क्या चाहते थे, dominion, status, फिर उसके बाद extremist face, सुराज, self-government, गांधियन एरा, पूरा का पूरा Indian freedom struggle के पीछे चल पड़ा, और ये face का जो समया है, जैसे moderate की बात करें, 1885 से 1905, extremist face 1906-1960, गांधियन एरा is 1917-1947, ओके, अब स्टार्ड करते हैं, हम अपना moderate face से, एक बच्चा गह रहा है कि सर मेरा नाम ले लीजी, ठीक है, बेटा कुछ जिन्दगी में बनो, तो नाम मैं क्या, पुर इस दुनिया लेगी, ठीक है, तो अभी classes की तरफ ध्यान दो, ज्यादा बेटर है, classes की तरफ ध्यान दो, तो मेरे नाम बोलने से, ना बोलने से, बोलन होता है, from the 1885 to 1905, 1885 से 1905, 1905 तक का जो phase है, वो है modded phase, इसमें बहुत सारे जो Congress leaders हैं, आते हैं, modded जिनें कहलाया जाता है, और actually ये जो है ना Britishers को support करते हैं, support करने का मतलब कहा है, कि ठीक है, इनने रूल कर लिया, ठीक है, लेकिन इनके साथ ऐसा नहीं है, कि हाँ, मतलब, कहने का मतलब ये है कि इनकी बाती मानेंगे, लेकिन ये भी सरकार की उपर कुछ दवाब बना रहे हैं, तो क्या बात कर रहा था मैं, हाँ, तो इनका faith है, अंग्रेज इनकी demands को accept भी करते रहते हैं, क्योंकि INC जब बनी थी, एक safety valve के according बनी थी, ये safety valve की बात क्या थी, कि हाँ, अगर आपको कोई दिक्कत है, तो हमसे कहिए, तो वो safety valve के लिए INC बनाई गई थी, तो INC अब moderate phase में जब घुस रही है, जाने के नरम दल जिसे हम कहते हैं, और अ time में, अंग्रेजों को भी पता लगने लग जाता है, कि यार, ये तो सरपी चड़के बैठ रहे हैं, तो इनका कुछ किया रहे हैं, तो वो कुछ न कुछ करते रहते हैं, तो जो आज मैं आपको पढ़ाऊंगा, पहले हम पढ़ेंगे बिल्कुल slide से, फिर उसका ऐसा ना हूँ, जो आप miss कर जाएं, समझ मैं आया, आओ जी, start करते हैं, तो देखें जी, 1885 से 1905 का ये time है, Congress leaders को इस time पे क्या कहा जाता है, Moders, जाने कि नरमदल वाले लोग कहा जाता है, यहाँ पे जो faith है, वो Britishers के साथ इनका कैसे है, justice and goodwill, मतलब, कि ठीक है यार, faith रखते हैं, तो कि यही justice करेंगे, यही नयाय करने वाले हैं, और अच्छी बना के रखते हैं, goodwill बना के रखते हैं, चलो जी, goodwill बना के रख लो, इन्होंने peaceful तरीके से, शांती बुर्वक काम किये, कि इन्होंने modest से, कि हाँ, नहीं हम शांती से काम करना चाते हैं, आप rule करो, कोई दिक्कत नहीं है, शांती बुर्वक काम करते हैं, and इन्होंने काम किया constitutional means के थ्रू, मतलब, सविधानिक तरीके से हम बाप करें, कि जिस त वो भी सारी चीज़े कैसे करते हैं, constitution के तरीके से करते हैं, सविधान के तरीके से करते हैं, तो moderate भी ये क्या कह रहे हैं, कि यहां पर शांती बुर्वक काम होगा, और सविधान के तरीके से हम काम करेंगे, यहां पर, और इसी कारण, initially, अंग्रेजी सरकार ने welcome किया, INC का, क्यों welcome किया क्योंकि ये safety wall चाते थे कि हाँ अगर हम कुछ गलत कर रहे हैं तो आप हमें बता दो अगर आपकी कोई demand है तो हम आपकी सुन लेंगे और बात करके कोई नगोई निचोड निकल जाएगा अब यहाँ पे जैसी Congress की demands बढ़ने लग गई अंग्रेजी सरकार जो है न इनसे दोस्ती खटाने लग लगी moderate से कि यार ऐसा नहीं है यह तो कुछ भी कह रहे हैं लेकिन सबसे बड़ी achievement इन moderate की क्या हुई कि इन्होंने Indian Council Act 1892 जो है पास करवा लिया ये Indian Council Act 1892 में दो सबसे बड़ी बाते हुई क्या कि हमें जो है indirect election के थरू हमें इनके Council में बुलाने जाने लगे कहने का मतलब हमारे लोग जो है अब इनके साथ बैठेंगे बात करेंगे, discussion में आएंगे बस, indirect election के थरू अंदर जाएंगे, कहने का मतलब अंग्रेजी सरकार कर क्या रही है बिटिशर्स कर क्या रहे है वो हमें पता लगने लग गया बस आपको बिठाया गया है वहां पे इंडिरेक्ट इलेक्शन के दूप बिठा गया दूसरी बात इन्होंने क्या किया यहां पे budget discussion budget discussion की जो बाते हैं वो यहां पे इनके साथ होने लगे मतलब यह budget भी discuss करने लगे हमारे साथ मतलब it means this is a good initiation या good initial step कि हाँ कहां तो हम लड़ाईया लड़ रहे थे कहां पे इन्होंने safety valve की बात करी और फिर हमने बोला कि नहीं हमें सबिधानिक तरीके से काम करना है आप करो जो करना है करो जो जैसे हो रहा है देश में चलने दो कोई दिक्कत नहीं है बस साथ के साथ ये चीज़ है कि हाँ हम आपके साथ मिल के काम करना चाहते है और इसलिए अंग्रेजी सरकार ब्रिटिश सरकार जो है पहले खुश हुई अच्छा भी लगा उनको की चलो ठीक है बात कर रहे हैं दिमांड पूरी कर रहे हैं बगएरा बगएरा लेकिन जैसे ही दिमांड बढ़ने लगई तो इन्होंने पीछे हट गी कौन अंग्रेजी सरकार और हमने सिर्फ और सिर्फ क्या पाया यहां पे सबसे बड़ा अचीवमेंट हमारा क्या रहा मौडेट्स का क्या अचीवमेंट रहा इंडियन काउंसिल एक 1892 जिसके कारण जो है आपकी लेजिसलेटिव काउंसिल में एक्सपेंशन हुई और हम इंडिरेक्ट इलेक्शन के थू अंदर जाने लगए बज़ट इसकेशन में हम आगे अब दिमांड क्या थी पहले एक एक दिमांड को पढ़ेंगे फिर करक्स समझेंगे जैसे मने तुम्हें बताया एक्सपेंशन एंड रिफॉर्म ऑफ दा लेश्लिटिव काउंसिल जैसे इन्होंने डिमांड करी थी कि हम एंट्री चाहते हैं इंडरेक्ट लेक्शन के तुम अंदर बिठा हो हमें तो बिठा दिया जाए ग्रेटर ऑपच्चनिटी फॉर इंडियन्स इन हाइयर पोस्ट कहते कि ये कहते क्या है कि आप जो हमें सूबेदार तक maximum post के उपर बिठा रख है आप लोगोंने तो अब हमें military में भी हाइयर post पे लेके जाओ हमें administration में भी हाइयर post के उपर लेके जाओ तो ये इनकी demand रहने लगी यहाँ पे इन्होंने बोला कि judiciary को executive से अलग कर आज अगर मैं सभीधान की बात करता हूँ article number 51 जिसमें हम बात करते हैं separation of judiciary from the executive क्यों कि judiciary का काम क्या है कानू जो काम क्या है एक कोई भी जैसे law है उसकी interpretation करना अगर कुछ गलत है कानून उसको change कर देना नया बना देना और साथ के साथ नयाए देना लेकिन जो executive का काम होता है वो यह होता है जो legislature वालोंने कानून बना दिये उनको implement करना तो इसी रहे कह रहे हैं कि judiciary और executive दोनों अलग-लग होने चाहिए ऐसा ना हो कि दोनों मिलके काम करना है फिर तो मतलब क्या हुआ जो सजा देने वाले हैं वो भी मिली बैठे हैं जो काम लागू करने वाले हैं वो भी मिलके बैठे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि तुम तो रली-विली भगत चला रहे हो तो इसी लिए इनों ने demand करी कि हाँ judiciary को executive से अलग रखा जाए इनोंने बात करी कि जादा से जादा जो है local bodies इसको पावर दे जाए अब यह local bodies का मतलब क्या है यहां पर पंचाइते municipalities इनको पावर दो local government को पावर दो point समन में है local government को पावर दो local सरकारों को पावर दो कि वो बताएंगे कि क्या है किस तरीके से काम होता है reduction of the land revenue and protection of the peasant from the unjust land laws मतलब जो तुम लोगों ने हमारी जमीने के उपर tax के उपर, tax के उपर, tax के उपर, tax कुछ न कुछ लगाई बैठे हो, वो खतम करो किसानों को free करो और ऐसा नहीं है, अब landlord वाला part रखी बैठे हो और जान बूच के रखी बैठे हो तुम उसके उपर भी tax लगाके बैठे हो sugar के उपर भी tax लगाके बैठे हो तो ये चीज़े भी आप खतम करो freedom of speech and expression and freedom to form association जैसे आज हमारे सविदान में article 19 है कि freedom of speech अगर कुछ गलत हो रहा है तो हम आपसे बोल सकते हैं, बोल भी सकते हैं हम group बना भी सकते हैं जैसे तुमने safety valve की बात करी तो ऐसे है कि हम हर चीज़ की demand आपके सामने नहीं रख सकते हो सकता है हमारी society में कुछ ऐसे लोगों जिनके उपर वो दवाब बन रखा हो, चाहे trade union की उपर बात कर लो, चाहे उसके उपर बात कर लो, labor union की उपर बात कर लो, किसान union की उपर बात कर लो, तो that means हम सारे मुद्दे नहीं खड़े कर सकते, तो ऐसे है सब को बोलने का अधिकार दो freedom दो, और वो अपना group बना सकते हैं, ये हमें अधिकार दो safety valve से काम नहीं चलेगा उनको associations बनाने दो, इन्होंने बात करी, इन्होंने बोला कि जो आप army के उपर खर्चा कर रहे हो, वो कम करो और हमें IR post पे भी बिठाओ, army के उपर पैसा खर्च करना कम करो और arms act, arms act आपको पता न, 1878 जिसमें Indians को बंदू के अगर रखनी है, तो उनको license की ज़रुद पड़ेगी, ये कहते हैं कि अगर तुमने arms रखवाने हैं तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, जा तो हमें उनके बराबर कर दो, उनको भी license लेने की ज़रुद नहीं, हमें भी नहीं, अगर हमें license लेने की ज़रुद है, तो Europeans को भी license दिलवाओ, ये इन्होंने बात करी यहां पर, the introduction of permanent settlement to other parts of the body, अब जिस तरीके से तुमने जमीदारों को appoint कर रखा है देखो, इन्होंने यहां पर बात बोली थी कि land revenue को protect, जो है reduce कर दो, और protection कर दो, present from the unjust landlords, कहने का मतलब यह है कि जिस तरीके से मैंने तुम्हें 1857 में बताया था, let's suppose for example, I am the landlord, I am the जमीदार, ठीक है, तुम किसान हो, और ये board जो है ये अंग्रीजी सरकार है, इस बंदे ने मुझे appoint कर दिया, क्या कि तेरे पास बहुत सारी जमीने हैं गाओं में, तेरी बात ये लोग सुनते हैं जो सामने बैठे हैं, तो ऐसे कर तु खड़ा हो जा, यहां पे तु टेक्स इकठा करके दे हमें, ठीक है और इसमें क्या होगा, इसमें ये होता था, जो middle मैंने जाने कि मैं, मैं आपकी जमीने अपने नाम करवा लेता था, कि हाँ, तुम्हें अप टेक्स देने की जुरुत नहीं है, और मैं तुम्हें ऐसे labor काम करवाऊंगा, तुमारी जगा के उपर ही, तो इसलिए इन्होंने ये मना किया था, लेकिन इन्होंने ये भी बात करी, अगर आप जमीदारी प्रथा स्टार्ट कर ही दी है आपने, तो जमीदारी प्रथा एक अच्छे लेवल के उपर, जो है, पूरे इंडिया में देखने को मिले, ऐसा नहीं है, जो रियोत बाड़ी तुमने साउथ में स्टार्ट कर रखी है, कि हाँ, एक सिंगल किसान भर के आएगा, इदर महल बाड़ी नौर्थ वेस्ट में स्टार्ट कर रखी है, पूरा गाउं एक अठा टेक्स बर के आएगा, नहीं, तो तुम जमीदारी प्रथा स्टार्ट करो, कोई दिक्कत नहीं है, सारी जगा के उपर सब्सक्राइब करो, यह इनकी डिमांड थी, तो इन शॉट अगर हम बात करें, इन शॉट अगर हम बात करें, कि कॉंग्रस की मॉड्रेट की डिमांड क्या है, यह कहते हैं, कि हमें जो ऐक कॉंसिशन के तरीके से काम करना है, तो हमें legislative council में बिठाओ ठीक है दूसरी क्या कहते है हमें higher post के उपर बिठाओ तीसरा क्या कह रहे है army के अंदर भी administration के अंदर भी हमें higher post बिठाओ और साथ के साथ army के उपर खर्च करना पैसा तुम कम करो और जो तुम लोगो हमें salt के उपर टेक्स दिये जा रहे हो sugar के duty भी ली जा रहे हो उसको कम करो और add and जो है powers आप local bodies को भी दो कि आम जनता जो बिल्कुल गाओं में बैठी है वो भी अपना काम कर सके और इसके साथ साथ अगर हमें कोई दिक्कत है तो हमें बोलने का भी अधिकार दिया जाए प्लस हमें association बनाने का भी अधिकार दिया जाए तो ये main demand थी आपकी कहां पे that is the किसमें modus की demand थी point समर में आया तुमें तो मैंने जिस तरीके से तुमें बताया है हम उसी तरीके से चलेंगे ठीक है कि पहले एक एक point को समझेंगे फिर उसका crux जैसे में तुमें अभी बताया है उसी तरीके से हम इस crux को समझेंगे so that आपके points भी clear होते चले जाए और आपको crux में कहानी भी पता चलती चले जाए और दूसरी बात ये है कि ये points ये persons जो है ये बहुत बड़े persons है यहाँ पे moderate phase अब यहाँ पे अगर मैं exam point of view की बात कर तो आपसे ये पूछा जा सकता है इन में से कौन सा moderate है कौन सा moderate नहीं है जा इन में से extremist कौन सा है तो तुम लोगों ने ये नाम by heart आपको बार-बार याद करने पड़ेंगे बार-बार सुनने पड़ेंगे बार-बार देखना पड़ेगा तो ये नाम तुम लोगों को याद करने है ए ओए हूम, डब्लू सी बेनर जी, सुरिंदरनाद बेनर जी दादा बाइनरो जी, फिरोशा मैता गोपाल कृष्ण गोखले, पंडित मुहन, मदन मुहन मालविया, बद्रू दिन तयब जी जैसे नाडे, एन जी, सुबरमन्यम, आया तो दीज आदा प्रॉमिनेंट पर्सन दीज आदा प्रॉमिनेंट पर्सन इन दा मॉडड़ेट पेट्स अब इन्होंने क्या क्या किया वो हमें जानना भी बहुत जुरूरी है एक UPSC का एक्जाम था, एक्जाम मतलब वो UPSC का चाहे, CDS का था, या UPSC, IES का था, I am not sure, उसमें ए वो ह्यूम की उपर कोश्यन पूछा गया था बड़ा जबरदस उसमें दो उप्षन सबको पता थे, और तीसरे उप्षन में डाला था, He is Ornithologist, मतलब Ornithologist किसे कहते हैं, जो जैसे birds की study को क्या कहते हैं, Ornithology जो birds के बारे में जो study कर रहा है Ornithologist, तो He is the father of Ornithology point समन में है, ये बड़ा important point था यहां पर, He is the father of He was the father of Ornithology Very very important point, clear और इसका बहुत इंटरस्ट हा, पक्षियों को बचाने में, birds की study करने में This is very important, अब बात यहां पर यह आती है जी इन्हें हम father of Indian National Congress के नाम से जानते हैं, इनके बारे में हमने पढ़ा भी था, father of INC, INC को बनाने में इनका बहुत बड़ा योधान है, इन्होंने permission ली थी, डफर से डफर को आने बता न, लॉट डफरी डफरी से उन्होंने permission ली और at the end जो है आपका Indian National Congress बन जाता है यहां पर पढ़ते हैं इनके बारे में, points ही पढ़ने हैं कि भाई तुमने ये policies क्यों लगाई है how, q, why, सब कुछ ये सब पूछता था इन लोगों से, अंग्रेजी सरकार से next person is W.C. Bener जी ये तो तुम्हें पता होगा, the first chairperson of Indian National Congress, जो Bombay session में President थे, इनके बारे में बहुत leading personalities हैं ये and इन्हों ने बनाया formation of standing committee of the Congress in each province for better coordination of work देखो, इन्हों ने क्या कहा, एक चीज़ मैं बता हूँ तुम लोगों को ये points ऐसे लगेंगा, अरे ये क्या है, अरे ये क्या है, अरे सर, modest फटा-फटा कदम करो, अरे सर, extremist फटा-फटा करो, क्या होता है आज कल state PCS के जो exams हैं, जा UPSC के जो exams हैं, ठीक है, तो उनमें इस तरीके के question, question लग गए हैं कि आप लोग जो moderates पढ़के तो चले जाते हो, लेकिन moderates के अंदर जो persons हैं उनके बारे में कुछ नहीं पढ़ते और वो moderates के अंदर वाले question वो पूछ लेता है, अब यहां पर इन्होंने क्या कहा, इन्होंने क्या कहा INC एक organization बनाई थी ठीक है, जो इंडिया को represent कर रही है, लेकिन इन्होंने क्या बोला, ऐसे करो हम इंडिया लेवल पर तो represent कर रही हैं, इन्होंने demand क्या रखी थी, moderates ने, कि हां local bodies को power दे दो, इन्होंने आगे क्या कहा, जिस तरीके से इंडिया लेवल के उपर हम represent करते हैं, हर परांत में, हर province में एक छोड़ी-छोड़ी सरकारे खड़ी कर दो और वो सरकारे, सरकारे का मतलब group खड़े हो जाएंगे, ऐसे ही जैसे हम इंडिया लेवल पे काम कर रहे हैं, तो वो group जो है, हमें बताएंगे और हम इंडिया लेवल पे इनसे बात करेंगे तो this is very important point, very very important point, so that जो INC की demands है, जा INC काम करना चाती है देश के लिए वो सारी बाते, लोगों से पता चलके, INC को पता लगे और INC जो है, आगे इसके बारे में बात बताएं, पॉइंट समने में है, this is very important, so propose a formation of standing committees of the Congress in each province for better coordination of work, very very important point, clear, पूछा जाएगा इन में से, इनने ये क्या किया नहीं किया, बगएरा बगएरा ये पूछे जाएंगे तुमसे, 1892 में दुबारा से ये प्रेजिट बनते हैं, लहाबाद पे तो पहला Bombay session, 1885 का फिर 1892 का Bombay session में भी ये प्रेजिट थे, इनों ने attempts दिये to enter the British Parliament to की British Parliament में भी घुज जाएं, House of Common में भी चले जाएं बट ये unsuccessful रहे कहने का मतलब ये अंदर British House of Common में ना जा पाए तो पहला person जो British House of Common में गया था वो कौन थे, दादा बाई नरूजी ये इनके बारे में भी आगे डिस्कॉस करेंगे बट सबसे पहली बार attempt किस ने किये, WC Bener जी जी ने attempt किया, पॉइंट सामन में या ये ध्यान रखता है ये lawyer थे, चलिए जी आगे बात करते हैं, next सुरिंदरनाथ Bener जी, very very important person, इनको हम Indian बरके कहते हैं और इनों ने, जब Bengal partition हुआ था, जो हम आगे डिस्कॉस करेंगे Bengal partition के against थे ये, भाई क्यूं कर रहे हो, how क्यूं कर रहे हो, why तो बहुत strongly, firmly जिसे हम कहते हैं, ये oppose कर रहे थे एक किसको, Bengal partition को, इनको जो है, इनों ने Indian National Association भी start कर वाई, ये तुमें छोट-छोटे Association जो है, इनोंने 1876 में start करी, with the help of Anand Mohan Bose, very very, very, very important point very important Indian National Association Surindranath Benerji, as well as Anand Mohan Bose, for किस चीज़ के लिए racial discrimination के लिए जो लोग, अंग्रेजी सरकार हमसे गोरा-काला भेदभाव कर रही थी, उसके against है ये तो इसलिए इनोंने Indian Association स्टार्ट करें, तो आपसे पूछा जा सकता है What was the purpose of the Indian National Association जब हमारे देश में Indian National Congress बन रखी थी, तो Indian National Congress तो चलो 1885 में बनी है लेकि इनोंने 1876 में बना ली थी, Indian National Association तो Indian National Association का main aim क्या था? What was the main aim for racial discrimination जाने कि racial discrimination के ये अंग्रे जोगे, तो इसलिए ये इनोंने Association स्टार्ट करवाई है इनोंने रिपन कॉले स्टार्ट किया पॉलकाता में, इनोंने INA को मर्ज कर दिया Indian National Congress को 1886 because of their common goals अब बहुत important question ये है कि आपसे paper में UPSC में, State PCS में ये question इतनी बार पूछा गया है ठीक है, आज कल तो नहीं पूछा गया लेकिन पुराने papers में पूछा गया है तो आपको option में वो line बना के आ सकती है Indian National Congress में जो मर्ज करी थी organization उसका नाम क्या था? उसका नाम था Indian National Association आप फिर पूछेंगे Indian National Association किसने start करी थी? 1876, सुरिंदरनाथ बेनरजी और आनन्द मोहन बोस सूपर सूपर important question very important question इन्होंने Indian Civil Services का exam clear किया लेकिन again racial discrimination की इनके साथ और निकाल दिया बाहर तो जो आप लोगों को याद हुआ last class में हमने discuss किया था इन्होंने age का concept बनाया था कि हाँ पहले 23, फिर 22, फिर 21 फिर नीजे-नीचे करते गए age कि हाँ आप इतनी age तकी paper दे सकते हो तो पहले person जिन्होंने qualify कर लिया था exam that is called surrender not energy लेकिन again गोरा काला बेधवा racial discrimination के कारण इनको निकाल दिया that's why इन्होंने इंडियन नेशनल association बनाई और किस चीज़ के अगेंस for the racial discrimination very important point और इन्होंने एक paper start किया जिसका नाम क्या है बेंगॉली और इनको किस नाम से जानते हैं राष्ट गुरू के नाम से जानते हैं very important जी सुबर्मन ने इन्हें हम कहते हैं grand old man of south India के नाम से जानते हैं याद कर लेजिए इन्होंने nationalism की preaching जाने के राष्ट बाद को बढ़ावा दिया कैसे इन्होंने एक organization के तरू मदरास महाजन सबा के तरू जो है इन्होंने बढ़ावा दिया इन्होंने the Hindu paper जो आजकल मैं तुम्हे current affairs करवा रहा हूँ the current affairs करवा रहा हूँ the Hindu current affairs mcu's में करवा रहा हूँ वो वाला paper बिल्कुल the Hindu वो ही paper है ये ये paper जो है इन्होंने start किया था जी सुबरमन्यम तयर जी ने और इन्होंने सब्देश मित्रम तमिल भाषा में जो है इस चीज़ को start किया the Hindu newspaper जो है जो criticize करता है British imperialism को तो आपने देखा होगा the Hindu newspaper में हमारी कोई भी running government है BJP है, Congress है जा XYZ कोई भी government अगर रही है हमारे 1947 से अब तक तो अगर सरकार कुछ गलत भी कर रही है जा लगता है हमारे लोगों को लगता है हमारे officials को लगता है कि सरकार कुछ गलत कर रही है जा higher authorities को लगता है कुछ भी तो आपको पता होगा editorial pages आते हैं और बहुत सारे international news political news बहुत सारी आती है तो इस paper में खुले आम लिखा होता है ठीक है न तो इसी लिए ये भी जब इन्होंने start किया था तो British imperialism की जो policies के ये against थे उनके बारे में इसमें खुले आम बर्नन किया होता था यहां पे तो this is very very important clear he criticized the British imperialism policy next ये super important है दादा बाई नारोजी इनको हम क्या कहते है grand old man of India अब South India वाले कौन थे South India वाले कौन थे grand old man of South India जी सुबर मनिया मयार और यहां पे grand old man of India दादा बाई नारोजी very important point clear जे three times INC president तीन बार INC के president रहे है 1886, 1893, 1906 ये unofficial ambassador रहे है इंग्लेंड में इंडिया के इन्होंने publication किया voice of India रस्त कौफतार गुजराती में ये paper में बहुत बार आया हुआ question रस्त कौफतार इनका paper है ये British House of Common में जाने वाले पहले व्यक्ती बने जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि WC Benergy जी ने तो मतलब सोचा कि मैं उसमें जाऊंगा council में जाऊंगा लेकिन वो नहीं जा पाए ये person थे जो पहले person जो गए थे that is the British House of Common में कब 1892 में ये फिन्सबरी से जीते थे फिन्सबरी से और liberal party से बिलॉंग करते थे liberal party से very important इनकी famous books क्या है poverty and unbritish rule in India and inonate drain theory के बारे में बताया था ये तो मैं पहले भी बता चुका था तुमें कि हमारा इंडिया का पैसा बाहर जा रहा है salary के माध्यम से और जो भी समान तुम export इंपोर्ट कर रहे हो उसमें भी इंडिया का पैसा जा रहा है बंदे अपॉइंट हो रहे हैं तो at the end कहानी यहां पे आ जाती है at the end कहानी यह आ जाती है कि हाँ अगर इंडिया को रूल करना है जा इंडिया को गरीबी से दूर होना है जा इंडिया अच्छा रहे कल को तो हमें अंगरेजी सरकार को यहां से बगाना पड़ेगा क्योंकि हमारे पैसे सारे के सारे बाहर जा रहे हैं तो इनोंने ये बात करी थी हम से next दादा भाई नारोजी जी ने इनोंने बताया था कैसे पैसे जा रहे हैं salaries, savings, pensions और जो भी आप British troops को पैसे दे रहे हो profits, companies का सारा पैसा वो बाहर जा रहे है जैसे इंडिया में अगर वो profit कमा भी रहे है ना तो इंडिया के उपर नहीं लगा रहे है वो पैसा बाहर जा रहा है और हमसे वो पैसा लूटा जा रहा है tax के माद्यम के फ्ılू एक्स्प्राइटिशन के माद्यम के फ्ılू और अंगरीजी सरकार को लंडन में वहां पे अच्छा बनाया जा रहा है पैसे बाला बनाया जा रहा है तो ठीक है बिटिश गवर्वन्मेंट वस फोर्स तो अपॉइंट दा वैल बे कमिशन विद दादा बै नरोजी है था फर्स इंडियनेट्स मेंबर तो इंक्वाइर इंटु दा मैट अब कोशन यहां पर यह आ जाएगा कि दादा बै नरोजी जी ने ठीक है हमें बता दिया कि हमारा पैसा बाहर जा रहा है तो अंग्रेजी सरकार को जब यह बिटिश आउस ओफ कॉमन में बैठे हैं तो अबिसली बात है इनकी बात तो यह अपनी बात भी तो रखेंगे आरे जो तुम्हारे देश के पैसे है वो बाहर कैसे जा रही है तो यह सारी चीजे डिसकेशन में आई वैल बेग कमिशन के थ्रू इंपोर्टन आओ जी आगे नेक्स परसन इस गोपाल कृष्ण गोखले गोपाल कृष्ण गोखले पॉलिटिकल गुरू आफ महात्मा गांधी कहते हैं इनको क्योंकि जो महात्मा गांधी जी ने पॉलिटिक्स में आए इनके थ्रू आए उन्होंने पॉलिटिक्स सीखी इनके थ्रू सीखी इन्होंने Servants of Indian Society Organization स्टार्ट करी थी 1905 में और ये चाहते क्या थे कि मैं तो सोसाइटी का नौकर हूँ मैं सोसाइटी का नौकर का मतलब क्या है कि मुझे सोसाइटी के लिए काम करना है मुझे सोसाइटी के वेलफेर के लिए काम करना है और इस organization में जो भी बंदा आएगा वो सोसाइटी के वेलफेर के लिए ही काम करेगा तो Servants of Indian Society इन्होंने स्टार्ट करे आई और 1905 में और इनकी publications कौन सी है सुधारक और इसके founder publication कौन सी है जी इनकी ये गोपाल गनेश अगरकर जी ने सुधारक स्टार्ट किया था founder थे लेकिन ये आगे लेके गए सुधारक पॉइंट सामन में आया तो इस इस वेरी वेरी इंपॉर्ट अब एक शीज़े देखो ये मैंने कहा था ना ये 5-6 persons हमें पढ़ने पढ़ेंगे हमने तो 10 की list बनाई थी उनमें नाम आपको याद करने है ठीक है अच्छे से नाम याद करने है now the point is कि अब इन लोगों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लिया हमने इनके points जो paper में आते हैं वो पढ़ लिये now अब हमने बात starting में क्या करी थी कि इनोंने demand क्यार करी थी demand क्या करी थी freedom of speech दे दो expression, association army की उपर पैसा खर्च करो कम करो, हमें higher post पर बिठाओ exploitation ना करो ठीक है train of wealth का बारे में बताया है इनोंने और इनोंने इतनी बाते करी constitutional reform की बात दे करी legislative council में entry के लिए बहुत कुछ बात करी लेकिन ये सब कुछ इनोंने किया कैसे क्या method यूज किये इनोंने वो method पहले सुनते हैं एके client से फिर इसको करक समझेंगे क्या हुआ तो यहाँ पे जैसे के हमें पता है कि ये कहते हैं हम loyal to Britishers है अंगरी जी हमारी सरकार है कोई दिक्कत नहीं, तुम चलाओ लेकिन हमें भी साथ-साथ लेके चलो हमें legislative council पे बिठाओ हमें बताओ कि क्या कर रहे हो हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं हमें ठीक है तुम्हे administration कर रहे हैं ठीक है, साथ लेके चलो तभी तो अंगरी जी कोई loyal हुए पहले लिए और उसके बाद जब इन्होंने पतल लगा, इन्होंने काम निकलवाने स्टाट कर दे, अंगरी जी सरकार करती ये क्या कर रहे हैं तो सर पे बैठ रहे हैं, निकालो इनको अलग से तो ये loyal to Britishers और इन्होंने क्या किया, petitions फाइल करी, resolutions पास किये, meetings करी leaflets, paper बांटे, pamphlets बांटे, और memorandum delegation to present their demands, तो इसका मतलब क्या है, भाई क्योंकि इन्होंने क्या का था, separation of executive from judiciary तो इसी लिए, इन्होंने petitions फाइल करे, इन्होंने सरकारों को बोला, लोगों को बोला resolution पास करते हैं, ये करेंगे हम ठीक है, ये करेंगे हम, चलो कर लिया, कैसे करेंगे paper बांट दिये, ये तुमारे paper बांट दिये, pamphlets बांट दिये, और लोगों तक अपने demands पहुंचाई, हम चाहते क्या है modders चाहते क्या हैं तुमारे लिए, तो इसका मतलब पूरा देश इनके साथ जुड़ना, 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 स्टार्ट हो तो अभी मैंने कहा, कि modded face एक time के लिए बहुत important थे, बहुत ज़्यादा important थे, ये देश में जो nationalism की भावना लेके आए ना, वो modders थे, और obviously बात है सिरफ nationalism की भावना से ही हमारा देश आजाद नहीं होने वाला था extremist face को खड़ा होना था, फिर गांदिल एरा को फिर आना था, तब जाके देश आजाद हुआ, क्योंकि सभी लोगों की participation ज़रूरी थी, point 7 बेर, तो modders जो है modders जो है, ये सिरफ ये चाहते क्या है, हमें अंदर बिठाओ, legislative council में main aim इनका यही है तो इसलिए ये इस तरीके से काम कर रहे है, और इन्हों नहीं कहा bycott of the forums, सब्देशी movements, मतलब हम बाहर की चीजों को लेना नहीं चाहते हमें ना कपड़ों की जुरुत है बाहर के, ना खाने पी ने की जुरुत है हमारे इंडिया में already सब कुछ है हम सब्देशी अपनाना चाहते है ओके confine their political activities to the educated class only this is the major drawback क्या सकते हो कि इनकी जो मतलब group था जब association थी, INC की उस time पे, सिरफ high class, पढ़े लिखे इनों ने no doubt demand करी कि हाँ, जो present है, किसान है उनका tax कम कर दिया जाए उनके, जो जमीदारी प्रथा तुमने लगा रखिया, सभी देश में लगा दो लेकिन जमीदार हमें exploit न करे, इनोंने बाते करी इनोंने बोला कि union बनवाने के लिए, association बनाने के लिए बात करी लेकिन again यहाँ पे, जो INC के लोग बैठे हैं, यह सारे पड़े लिखे लोग बैठे हैं educated class, आम बंदा यहाँ पे नहीं था जब आम बंदा कोई था ही नहीं तो इसका मतलब उनकी जो बाते हैं, जो अंदर की भावनाई हैं, वो बाहर नहीं निकल के आपाएंगे तभी तो गांदी जी हीरो कैसे बन गए गांदी जी पूरे freedom struggle में हीरो कैसे बन गए, क्योंकि उनमें बात करने की इस तरीके की काबिलित थी, कि वो अंग्रेजों को भी मना लेते थे अब आप खुद बताओ यार अंग्रेजों को मनाना और इंडियन के लोगों को मनाना पूरा देश उनके एक वर्ड पे जान निचावर करने पे खड़ा था, नौन कोपरेशन मूवमेंट देख लो, गांदी जी ने कुट इंडिया मूवमेंट में डू और डाय बोला था पूरे देश में धंगे हो गए थे वाइलेंड मूवमेंट बन गए थी तो आप समझिए उस चीज़ को कि यहाँ पे कॉमन लोग नहीं थे तो दिस वाज़ा मेजर ड्रॉबैक यह जो क्लास थी सिर्फ और सिर्फ एजुकेटिड क्लास तक ही लिमिटेड थे तभी यह आम बंदे की बात नहीं रख पाए तभी यह क्या रख पाए हम ठीक हैं हमें लेसर डिल काउंसल में बिठाओ तभी इनके दिमाग में सिर्फ इतना ही था मैंने अगें तुम्हें का कहा कि इनका होना बहुत जरूरी था नैशनलिजम के लिए बहुत जरूरी था राश्टरवाद के लिए जरूरी था और एक पहला स्टेप रखना बहुत जरूरी था जो इन्होंने रखा था I am not against the moders I am not supporting the extremists I am not supporting the Gandhi अनीरा पॉइंट समझाया बट मैं आपको तीनों लूप होल्स बता रहा हूं कि कहां कहां गलतियां हो रही थी पॉइंट समझाया ये educated class तक ही सिमित था इसके कारण ये major drawback था इनका mass नहीं थे इनके पास mass people नहीं थे लोग नहीं थे इनके पास educated class और इनका जो main aim था वो क्या था political rights क्या बोला मैंने तुमें political rights मतलब legislative council में entry और self government stage by stage हमें एकदम से self government नहीं चाहिए अब यही तो इनकी लड़ाई थी modders की और extremist की extremist क्या कहते थे हमें तो अपनी सरकार चलानी है और ये क्या कह रहे है हमें political rights दो और ये चीज हम धीरे-धीरे step by step लेगे मैंने तुमें क्या कहा modders अच्छे थे starting में लेकिन वहां पे जब धीरे-धीरे-धीरे-धीरे आगे समय बीता गया तो अंग्रेजों को पता चलता गया इनका कि हाँ इनको गुसला फुसलाया जा सकता है ठीक है तभी तो बेंगॉल partition कर दिया और तभी जब बेंगॉल partition हुआ तभी क्या उभर के आया extremist phase हाओ तुम कैसे कर सकते हो हमारे देश के टुकडे समझ में आया तो इसी लिए उस time तक ये बड़े important थे कि इनोंने demand करी सब्देशी word use किया इनोंने word use किया बायकोट अवदा foreign goods इनोंने बात करी कि हाँ political rights दे दो legislative council में बिठाओ हमें पता होना चाहिए सरकार हमारे लिए क्या कर रही है बहुत अच्छा था लेकिन इनके दो points ऐसे थे कि इनकी जो group थी जा organization थी वो पड़े लिखूँ वाली थी एक number one number two government self government step by step दीरे दीरे हम करेंगे तो this is the main cause this was the main cause कि यहां से extremists इन से अलग हो गई point समझो थोड़ा सा यह तुमें मैं न सब पूरी उसमें बता रहा हूं चीज़ें कि जब तुम answer भी लिखोगे mains का answer लिखते हो उसमें भी आपको एक काम आएंगी और again तुमें question आएगा जब अब तो सारे हर level पी आ रहे हैं अच्छे level की question आ रहे हैं अब यहां पर ध्यान से समझना इनको समझ आ गया तुम कौन है मैं कौन हूं ऐसे नहीं patience रखेंगे आराम से काम करेंगे constitution के तरीके से काम करेंगे petition file करेंगे बस resolution pass करेंगे pamphlet बाटेंगे बस ओके लेकिन patience के through करेंगे ना कि हमने लड़ना है इनके साथ दूसरा point क्या कहता है in order to create the public opinion in England अब यहां पे देखो इनका कितना बड़ा role है यह अब यहां पे जब इंडिया में पड़े लिखे लोगों तक समी था तो इन्होंने फिर दिमाग लगाया कि इंगलेंड में चलते हैं अब इंगलेंड में जाके भी इन्होंने पड़े लिखों की बात करी I'm not against the moderates I'm not against the extremists किसी के against नहीं हूँ समझने की कहानी को स्पोशिश करना जब ये England गए तो England में भी पढ़े लिखो वाली बात कर भी है क्या pamphlet बाढ़ दो books शाप दो, newspaper शाप दो हमारी बात इनको दे दो तो इसका मतलब क्या है कि इंग्लेंड में तो पढ़े लिखे लोग है तो इसका मतलब वो हमारे लिए जुकेंगे, जुकने का मतलब क्या है कि हाँ उनको पता लगेगा कि इंडिया में हो क्या रहा है तो इसलिए जब इंग्लेंड में गए तो इन्हों ने क्या किया, बहुत सारे journals, बहुत सारे books publish करी और अंग्रेजी लोगों को पता करने लगे कि क्या इंडिया में हो क्या रहा है समझ में आया, ध्यान से Models use a different type of newspapers, chronicles to criticize the government तो मतलब अंग्रेजों की ही सरकार को अंग्रेजों skill सरकार को मतलब बिटेन में जाके ही उनको ही criticize कर रहे है paper चापके, journal चापके, books चापके okay policies through the newspaper like Bengali newspaper, Bombay Chronicle, Hindustan Times Induprakash, Rastgaftar and Weekly Journal India तो इसके थू हम उनको criticize कर रहे है they also asked the government to conduct an inquiry and find ways and means to solve the problems faced by the people they held meetings and held discussion concerning the social, economic and cultural matters and models organized meetings at various places like England, Mumbai, Allahabad, Pune and Calcutta देखो जी इनको मैंने तुम्हें बता दिया educated class सक्सिमी था और government step by step चाहते थे अब कहानी यहां पर यह आती है पड़े लिखो वाली बात जैसे मैंने तुम्हें बताया कि paper चाप दिये वहां पर अब जब वहां पर paper जाके छाप दिये इन्होंने तो अंग्रेजी लोगों को यह पता लगेगा ना कि हाँ इनकी सरकार हमारी इंडिया में कर क्या रही है इससे क्या होगा लोगों की सहानुभूती गठी होगी यहां पर तो मतला अंग्रीजी सरकार के जो लोग हैं जो आम लोग हैं वो भी criticize करेंगे उनकी government को वहां पर criticize करेंगे तो इसी लिए इन्होंने वो काम किये और इन्होंने क्या बोला कि हाँ हमें तो सिर्फ ये चाहिए हमें तरीके बता दो हमारी problems कैसे solve हो हमारी problems को solve कर दो जैसे मर्जी solve कर दो इसी लिए इन्होंने कहा government को कि हाँ economic, cultural matters है तो उनको solve करो इसलिए इन्होंने खुद से भी meeting start कर दी देश के अलग-लग corners ने England में भी करी, Mumbai में भी करी, Poonay में भी करी, Allahabad में भी करी तो लोगों को इकठा करना start कर दिया इन्होंने यहाँ पे moddates ने तो इसका मतलब क्या है यहाँ पे हमने again the main point is कि यहाँ पे moddates के तरीके क्या है moddates के तरीके क्या है main question यहाँ से गुमेगा तो moddates के तरीके यह है petition, resolution और petition, resolution pamphlets, leaflets यह छापो लोगों को बता England में भी यही किया, India में भी यही किया दूसरा, इनकी जो चीज है वो educated class तक सिमित थी, यह सबसे main loophole था इनका, इंडिया में भी Britain में भी, Britain में तो वैसे भी वो हैं पैसे वाले सारे ठीक है, वाह में गरीब भी अमीरी है और इन्हों ने paper छाप दिया ऐसे और बस इन्हों ने क्या कहा, again यह क्या कहा रहे है, inquiry बिठाओ, तो मतलब क्या हुआ ही इनका मतलब क्या हुआ, यह violence नहीं चाह रहे है यह चाहा कहा रहे है, patience यह क्या कहा रहे है, हम से बात करो उसके बाद resolution निकालो उसके बाद result निकालो हम यह चाहते हैं, तुमने यह किया था result निकालो बस समझो थोड़ा सब तो इनका main aim क्या हो गया यहाँ पर constitutional means सविधानिक तरीकों से काम कर रहे हैं you got my point you got my point अरे बोलो यह समझ आ गया तो मैं कि कहानी कहा चली गई यह कि constitutional के तरीके से तो यह बात नमर में आगी आओ जी अब यह छोड़ो एक बार के लिए achievements of the models अब मुझे तुम एक चीव बता दो तुमने जितनी कहानी समझी बोर्ड पे मत देखना ठीक है यह बोर्ड पे मत देखना बस यह देखो कि इनकी achievements क्या होगी दिमाग लगा दिमाग लगाओ लग गया कि हमारी exploitation कैसे हो रही है पांचवा वो council act पास करवा दिया छटा indirect elections हो गए सात्वा budget discussion में आगे पॉंट समझ में आया तो यह हो गए सारे points सारे points समझ में आगे यह हमने पढ़ा नहीं है यह हमने बोर्ड पे देखा नहीं है अभी तक तो समझ में आगे इन्होंने क्या किया ओके आव बोर्ड पे देखते हैं क्या हुआ देखो जी national awakening nationalism की बावना दूसरा democracy तीसरा किस सरीके से अंग्रेज हमें exploit कर रहे हैं चौथा यह हमने नहीं पढ़ा पोटेस्टेट अगेंस दा इसके लिए इन्होंने काम किया इन्होंने बताया इंडियन काउंसिल एक्ट पास करवाया बज़ट डिसकर्शन में आगे इंडिरेक्ट एलेक्शन पास समझ में आया आपको अब achievement समझने की जुरुवत ही नहीं थी क्योंकि हमने उनके तरीकों से उनकी डिमांड से सब समझ लिया कि ये चाहते क्या थी ये करना क्या चाहते थे हमारे साथ ओके नाओ ये भी वोई है ये तो हमने डिसकस करी लिया बस एक पॉइंट एड करने बाला है यहां पे क्या कि यहां पे जब इंडियन काउंसिल एक्ट पास करवाया तो ये सबसे बड़ी पहली अचीवमेंट थी इंडियनेशनल कॉंगरस की कि यहां पे जो एडिशनल नमबर जो एड हो गया मेंबर ज एड हो गया सेंटरल लेटिटिटिव काउंसिल में 10 से 16 फ्रॉम 6 तू 12 से 10 से 16 अप्रान मेंबर एड होगे और 6 ओफिशिल और 10 नॉन ओफिशिल इन नमबर याद कर लेना कि 6 ओफिशिल और 10 नॉन ओफिशिल मेंबर एड कर दिए गए यहां पे और यहां पे बज़ट डिसकुशन में आ गया और यहां पे फाइनेशल पॉलसी इसको क्रिटिसाइज किया जाने लगा और लेकिन यह ध्यान रखना यह वोट नहीं कर सकते थे सिरफ उसमें यह क्या कर सकते थे बात कर सकते थे लेकिन वोट नहीं कर सकते थे और बाद में धीरे-धीरे इनका जो additional numbers जो है दीरे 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 आगे बढ़ता जाने तका तो कहने का मतलब यह है कि इनकी जो सबसे बड़ी achievement थी वो थी Indian Council Act 1892 जिसमें हमने members को increase कर दिया और दूसरी बात इन्होंने क्या करी कि budget discussion में आ गया ठीक है हमें पता लगने लगया कि कैसे exploitation हमारे साथ कर रहे है ठीक है बस हमें budget दिखाएंगे हम budget में बोल सकते हैं लेकिन amend करना बदलना voting rights अभी भी अंग्रेजों के पास थे तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे साथ सिर्फ और सिर्फ अभी तक हमें ये पता लगने लग गया कि हमारा पैसा कहां जा रहा है कि दर जा रहा है कैसे होने लग गया तो ये चीज़े हमें पता लगने लग गये तबी तो drain of wealth, poverty and unbitisually in India, economic history of India ऐसे ऐसे books लिखी गई थी हमारे देश में समझ में आया आओ जी आँगे contribution अब मुझे एक चीज़े बनाओ अब ये क्या लिखा है contribution of modest nationalist अगेन ये पढ़ना नहीं है अगेन ये पढ़ना नहीं है तुम्हें अब तुम मुझे खुद बता दो इनकी contribution क्या थी वही contribution है जो demand रखने है और इनकी achievement है अब contribution में अगेन वही सेम चीज़ आगी जो इनने बात करी थी और इनने अचीव कर लिया council entry, budget discussion, national awakening, democracy, British rule का पता लगने लगया हम कितने backward है budget discussion में आने लगया democracy की बात उने लगी बस यही कहानी है इंडर council entry, budget discussion वगयरा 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 वही सब सेम चीज़ें है फटावड़ का दिम करेंगे यहां पे इन्होंने हमें dream of wealth के बारे में पता करवा दिया, poverty और economic backwardness के बारे में पता करवा दिया, हमारे council में entry करवा दिया और हमें democratic self-government का long term objective बता दिया और इन्होंने बताया indianization of government service, indianization of government service का मतलब क्या है कि लोगों को बिठाओ, हमारे लोगों को बिठाओ, तो कि यह चाहते क्या थे, यह चाहते क्या थे, again higher post के उपर indian बैठे, चाहे वो military है, चाहे वो administration है, और इन्होंने क्या था, judicial को अलग करवा दिया, यहां पे, ठीक है, अब यह criticize क्या कर है, वो ही same चीज़े, कि हमें बोले नीज दिया जा रहा, और again, इनका जो main काम है, वो काम क्या है, educated class तक है, और इनकी contribution में, इन्होंने criticize और क्या किया, इन्होंने criticize किया कि आप खालतू के पैसे खर्च करी आ रहे हैं, और आपकी army के उपर, सारी soldier वाली चीज़ों के उपर, तो आप इससे हटके, हमारे उपर काम करो ना, हमारी education के उपर पैसा करो, लोगों के welfare के लिए काम करो, ठीक है, और at the end जो है, ये democratic ideas, ये सारी चीज़े वो ही है, same to same, वो ही सेम चीज़े हैं यहां पे, तो बस ये कहानी क्या कहरी है, कि कहानी ये कहरी है, कि यहां पे वो word क वो बस भुमा रहा है, but otherwise, तुमारी demands में, achievements में, सारे position चुपे हुए थे, achievement में, demands में, वो सारे answer चुपे हुए थे, जो हमने discuss किये हैं, so this is all about the modern phase, अब मुझे चीज़े बताओ, modern phase समझ में आ गया, तभी हम आगे बढ़ेंगे, extremist phase में, तो अगर समझ में आ गया, तो फट जी, जी, समझ में आ गया, ठीक है, अब होगी जी, extremist वाली बाते, अब मुझे एक चीज़े बताओ, मुझे चीज़े बताओ, जब हम, हमारे दोस्त होते हैं, ठीक है न, गुरूप होता है, हमारे दोस्त का, दोस्तों का गुरूप होता है, तो उस गुरूप में, कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो हाम हाम मिलाते हैं, ठीक है, और, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, ये तुन्हें गलत किया, ये भी बोलते ह कुछ कहते हैं यह तेरे से नहीं होगा मैं गर के दिखाता हूँ होते हैं न ऐसे ठीक है जो आगे लड़ने के लिए त्यार रहते हैं तो यहां पे भी वह INC वैसी ही है INC में मॉडेट्स और एक्स्टिमिस्ट थे पहले भी थे बस ये था ठीक है चलने दो चलने दो चलने दो चलने दो और अच्छा भी चल रहा था ऐसा नहीं है लेकिन इनकी जो चीजी ये डिमांड जो कर रहे थे जो ये डिमांड कर रहे थे वो इतनी फुल्फिल नहीं हो पा रही थी जिस लेवल पे इन्होंने काम किया, इन्होंने 20 साल काम किया, 1885, 1885 से लेके 1905 तक काम किया, और इन्होंने हमारे देश में जो बात हुई, no doubt, no doubt, national awakening, democracy, ये वो सब बाते अच्छी हुई, लेकिन हुआ गया इससे, हुआ गया इससे, कुछ भी नहीं, सिरफ council entry, और हमें पता लगने लग गया कि पैसा कहां जा रहा है, यही हमने पढ़ा है अभी तक, यही पढ़ा है न हमने, बिल्कुल यही पढ़ा है हमने अभी तक, तो यह इतनी ठीक है, राश्रबाद आया, यह आया, वो आया, सब चीज़े सही है, ठीक है, क्या हो गया, no one can take your place, अरे ठीक है, ठीक है, ठीक है, अरे आजो यार या, मैं भेकल लगा पता नहीं कि यह क्या लिख दिया इसने, ओके, तो समर्य में आ गया, अब यहां पर केस आ गया जी, extremist का, गरमदल, तो इसमें वो ग्रूप के लोग हैं, जो कहता है कि मैं करके दिखाता हूं, ठीक है न, वो आएंगे, अब खड़े हो करने वाले लोग नहीं हैं, यह करेंगे, वाइलेंस, वाइलेंस भी अगेंस जाके, इनका जो अब एम होगा, वो क्या होगा, सेल्फ गवर्मेंट, not step by step, सीधा सेल्फ गवर्मेंट दो, पॉइंट सम्मझ में आया, सम्मझ में आया, हमें चाहिए सेल्फ गवर्मेंट, यह कौन कहा रहा है, extremist face, यही कहेंगे, यही कहानिया कहेंगे, गॉट इट, आओ पढ़ते हैं, ठीक है, आओ पढ़ते हैं, अगें, सेम वोई पढ़के, फिर डिसकस करते हैं, यहाँ पे extremism face start करने से पहले, हमें पढ़ना पढ़ेगा Lord Carson, क्यूंकि, modest और extremist में जो divide करने वाला main person था, जो कहते हैं कि दोस्ती में दरा डालने वाला था, वो कौन था, यह बंदा, कौन, कौन, यह, कौन, यह, कौन, यह, ठीक है, तो that is Lord Carson, तो Lord Carson पहले पढ़ना पढ़ेगा हमें, Lord Carson ने एजना क्या किया, कि modest अलग और extremist अलग, क्या किया, ऐसी क्या policy यूज़ करें इन्होंने, देखो जी क्या policy यूज़ करते हैं, देखते हैं, तो पहले पढ़ेंगे इनके बारे में, just read करेंगे, फिर समझेंगे इसको, देखो जी, यह imperialist था, imperialist का मतलब कोलोनी बनाओ, कोलोनी बनाओ, लूटो, देश में वहाँ पे फैक्टरियां बनाओ, raw material की market करो, और फिर लोगों को बिठाओ, imperialism कर रहा है, आगे बात करते हैं, entire administration, machinery को अपने हाथ में रखने वाला बन्दा, और इसी लिए इसने ये कुछ किया, Calcutta Corporation Act, ये Northwest Front Day, ये सारे मैं चुमें समझाओंगा अभी, ठीक है, ये सारी चीज़े हम आगे पढ़ने वाले हैं, यहां से पढ़ने वाले हैं, तो यहां पे ये ध्यान रखना, ठीक है, अ पहले करजन ने क्या किया, that is Calcutta Corporation Act 1899 पास किया, जिसमें इनों ने बोला, क्योंकि मौडेट्स की डिमांड क्या थी, लोकल लोगों को पावर दो, अब यहां पे Calcutta Corporation भाई, तुम नगर निक में गुश गए, मतलब जहां पे मौडेट्स की डिमांड थी, तुम वहां पे गुश गए, और it means local bodies हम चला रहे थे, तो local bodies में गुश रहे हैं, तो अब मौडेट्स और extremit divide होंगे या नहीं होंगे, yes, बिल्कुल divide होंगे, कि हाँ तुम से यह नहीं संभाला गया, हम तो लडएंगे इनके साथ, क्योंकि मौडेट्स क्या कहता है, patience, constitution, pamphlets, resolution, ना, ऐसे भी नहीं, resolution चाहिए हमें, कि हाँ, जो हमने मांगा, यह exploit करने आगया, तो इसी लिए, लोग अलग हुए, कैसे, strength of the elected member was reduced and that of the official member increased, कहने का मतलब क्या हुआ, हमारे लोगों की संख्या कम, और उनके लोगों की संख्या जाद, कर्जन गें more representation to the England people as against the Indians, समझ में आया, you got my point, bodies में भी हम ही आएंगे, ठीक है, तो डिवाइड हुआ, पुलिस कमिशन, पुलिस कमिशन भी बना दिया इसने, और यहाँ पे, instituted the police commission in 1902, under the chairmanship of Sir Andrew Fraser, introduced the provincial police service, चलो यह तो अच्छी काम हो रहे हैं, जो भी चीज़ी चल रही है, प्रांतों में आपकी पुलिस हो गई, इंडि कर लेना, यह commission commission जो भी पढ़ रहे हैं न हम याद कर लेना, जैसे अभी commission बढ़ा था हमने, well-based commission, वो आपका drain of wealth के लिए, जिसमें दादावे नरोजी member थे, जिसमें जिनने drain of wealth के बारे में बताया था, ठीक है, तो अब वो commission याद कर लेना, यह सारी चीज़े अच्छे से स ध्यान देना है, कि यह commission कौन सा था, यह Andrew Fraser कमेंटी किस के कारण बनाई गई थी, तो इन सीजों की तरफ भी ध्यान देना है, समझ में है, चलो जी, रेले commission जो है, यहाँ पे 1902 में बैठा, जिसने बोला कि हाँ, जो university education है, पूरे भारत में कैसे लगेगी, और इस commission ने recommend किया कि Indian University Act of 1904, all the university in India under the control of government, कैसे हो जाएगी यार, नारंदा युनिवरस्टी, तुमारी ये विक्रमशिला युनिवरस्टी चलो ठीक है, वो तोड़ के चले गए थे, लेकिन ऐसा नहीं है, कि हमारे इंडिय में आपकी ये universities नहीं थी, तो यह क्या कहता है, रेले commission क्या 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 कि हां, करजन ने बोल दिया, मुझे appoint कर दिया, और इसने बोल दिया कि ठीक है, जितने भी universities हैं, इसके अंडर कर दो, किसके अंडर कर दो, अंगरेजी सरगार के अंडर कर दो, ऐसे कैसे हो जाएगा, नो, not at all, ठीक है, crime and investigation, CID department बना दिया, इसने, हर district में ICC, that is imperial cadet cop, जो है सेट अप कर दिया, ठीक है, चलो यह तो अच्छा ही हो रहा है, agriculture reform भी कुछ अच्छे किये, इसने, इन्होंने family commission बनाया, पंजाब land alienation act 1900, इसने बनाया, जिसमें जो prohibit the sale of agriculture land for its attachment in the execution of decree, agriculture banks were established, the cooperative society was passed, act passed 1904, agriculture का department बना दिया, इन्होंने, जो आपका Indian agriculture institute है, पूसा, दिली में जो वो भी set up किया, यह कुछ अच्छे काम भी कर रहा है, यहांके, यह क्या word use कर रहे हो, भाई, इतनी, इतनी core नहीं आते, मुझे नहीं पता, यह word काउं सिच्छे कर रहे हो तुम, ठीक है, चलो जो भी है, तो यह जो agriculture reform जो किया, यह अच्छे भी किये इसने, कि हाँ तु वो है, आप जो है, feminine commission भी set up कर दिया, और PUSA जो है, agriculture institute भी set up कर दिया, agriculture society, cooperative societies भी set up कर दिया, departments भी बना दिया, वो अच्छे के लिए कर रहे हैं यह, करजन अच्छे के लिए कर रहा है, ancient monument at 1904, यह भी अच्छा कर रहा है, preserve the ancient monument, जाने के हमारी देश की द्रोहर को भी सही करन sedition act and official secret act 1904, इसमें क्या कहा, कि इंडिया में जो भी, जैसे हम meeting कर रहे हैं, group में बैठे हैं, meeting कर रहे हैं, और इसकी कोई भी बात, चाहे हम अंग्रेजी सरकार जो है, इंडिया के case कुछ भी कर रही है, जा हमने कोई decision ले लिया, internal, तो आप लोग जो है, इसका secret वो बाहर reveal भी कर सकते, और अगर बाहर reveal हो गया और newspaper में छप गया, तो इसका मतलब वो newspaper तो गया ही गया, और वो newspaper से ये पता लग जाएगा, किस बंदे ने जया, वो भी गया, तो that is, official secret act ये पास किया गया, that is, to curtail Indian press, no work or procedure for government would be leaked to the public, if anyone involved, they were to be punished under this act, भाई, उसको punish किया जाएगा, त ये official secret act इन्होंने पास किया, 904 का, अब आईए जी यहां पे, तो यहां पे अभी चीज़ बताओ, इन्होंने कुछ चीज़े तो ऐसे करी ना, इन्होंने, Lord Curzon ने कुछ चीज़े तो ऐसे करी ना, जिससे extremist भढ़केंगे, वो ही local government में गुज गया, ठीक है, और उसके ये इनका जो लड़ना था, लड़ने का मतलब क्या है, extremist का खड़े होने का मतलब क्या था, कि जो moderates ने पाया, और दूसरे हाथ में एक बार में जटसी लेके निकल गया, कौन? कर्जन, ये कैसे है, हमने step by step, जैसे वो कह रहे थे हमने step by step, self government लेना चाहते हैं, लेकिन ये क step by step, जो आपने लिया, वो लेके चला गया, ये कैसे हो सकता है, ये नहीं हो सकता, तो ये इसी लिए extremist लोग जो हैं, आके खड़े हो रहे हैं, या आपे, अब यहाँ पर देखते हैं जी इनके तरीके क्या है, time period जो है 1905 to 1970, और extremist believed that the success could be achieved through the bold means, भाई, आपको कुछ decision bold ले ने पढ़ेंगे, नहीं तो नहीं, हाँ तो हाँ, ऐसा करना पढ़ेगा, ओके, और इसमें लाल बाल पाल में परसन है, लाल लाज पत्राय, बाल गलतिलग, विपिन जंदरपॉल एंड अरबिंदो घोश, ये में परसन आते हैं, अब यहाँ पे देखे जी, क्या पहले point कहानी क्या निकलती है, तो यहाँ पे देखे जी, rise of extremism, जा radicalism में क्या आता है, various international events also give impetus to the growth of the extremism in India, देखते हैं क्या हुआ, कि revolutionary movements, बहुत सारे देशों में देखने को मिली, Ireland, Russia, Egypt, Turkey, China, South Africa में boys war होगी, जिसमें Indian leaders को लगा, कि हाँ यार, हम इकठे अगर होंगे, तो इनको challenge कर सकते हैं, Italian army का defeat होना, Ethiopian से, 1896 में, और Russian army का defeat होना, Japanese से, तो इसमें ये पता लगने लगया, कि Europeans को भी हराया जा सकता है, All these instilled a sense of self-respect and self-confidence in the Indian nationalists, अब मुझे एक चीज़ी बताओ, इनका rise होना किस पे depend कर गया, जो विदेशों में चीज़े चल रही थी, वो विदेशों में क्या चीज़े चल रही थी, revolutionary movements, अलग-लग देशों में चल रही थी, जपान का हारना, जपान का जीतना, Russia, इटली का हार ठीक है, और Ethiopian से, जो छोड़ जोड़े लोग हैं, मतलब ये इतने powerful लोग और छोटे से लोग हैं, वो Japanese कुछ भी नहीं है, उस टाइम की बात कर रहे हैं, अंग्रेजों के सामने, Russia के सामने, और ये Ethiopians कुछ नहीं है, Italian के सामने, उस टाइम, अगर ये लोग हरा सकते हैं, तो हम क्यों नहीं हरा सकते, तो ये sense आया, self confidence आया, तभी इन्होंने बात क्या करी, self government की, तभी इन लोगों ने, जो ये इन्होंने revolt की, revolution की, तो इन्होंने अपने अपने देशों में, self government set up करी, तभी हमारे मन में भी ये आया कि हम भी कर सकते हैं, अब पढ़िये जी इनके बारे में, लाल, बाल, पाल, पढ़ने हैं, points important हैं, पहले इनके बारे में, जो इनके important points हैं, वो समझेंगे, फिर इनके methods, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, वो समझेंगे, पहले आते हैं जी, बाल, गंगदर, ते लगजे, इनके paper है, मराठा और केसरी, मराठा जो है, इंग्रिश बाशा में चापता है, केसरी को, जो है, मराठी बाशा में चापते थे, इन्हों ने अखाडा स्टार्ट किये, लाठी कलब स्टार्ट किये, और anti-cow killing society स्टार्ट करी, कि अखाडा इसलिए कि भाई, मजबूत हो जाओ, देश के लिए कभी भी लड़ाई करने पढ़ सकती है, लाठी कलब इसलिए क्योंकि लाठी चलाना आपको पता होना चाहिए ता कि अगर कुछ गलत करें ये, तो पढ़ेगी इनकी, अच्छी खास, पॉन समन में है, हाँ, ओके, anti-imperialist sentiments, ये दो बार जेल गए है, मांडलिक जेल गए है, again nationalist activities के लिए, इनकी books है, Arctic Home of Vedas and Gita Rhasya, very important बुस्तक, important books, इन्होंने home rule league स्टार्ट करी, 1916 में, पूना में, और declare बोला, declare किया, सुराज is my birthright and I will have it, लोगों ने इनको title दिया, लोक मनने का, इसलिए लोक मननतिलक भी कहने लगे, इन्होंने Deccan Education Society सेटप करी, और ये co-founder है, Ferguson College के भी co-founder है ये, तो यार इन्होंने ये ये किया, तो आप से पूछा जा सकता है, इनके बारे में, इन में से कौन से point सही है, कौन से point गलत है, ये static points है, ये तुमें याद करने पड़े, कि इन्होंने कौन सी books लिखी, ठीक है, कौन सी papers चापे, कौन सी भाशा में चापे, और क्या क्या किया इन्होंने, लाला लाज बत रहे, इनको शेरे पंजाब के नाम से जानते है, National School of Lahore में, National School at Lah स्टार्ट किया, और RS समाज को भी ये जुडगे थे, RS समाज के साथ भी, और इन्होंने पंजाब National Bank स्टार्ट किया, 1894 में, और इनको पंजाब केसरी के नाम से भी जानते हैं, शेरे पंजाब के नाम से भी जानते हैं, और जब इनकी death होती है, जब Simon Commission के बारे में, जब हम पर लाठी चार्ज हो रहा है, तो ये उतना ही जल्दी तुम इंडिया से जाने वाले हो, ये वर्ड यूज किये थे इन्होंने, very important, विपेंच अंदरपॉल, इनको बोलते हैं, father of revolutionary thoughts in India, very important question, father of nationalist revolutionary thoughts in India, इन्होंने सवदेशी movement, सवदेशी concept को आगे बढ़ाया, सुराज वर् बहुत तबज्जू दी और आगे लेके गए, और journal बहुत सारे जैसे प्रिदर्शक, न्यू इंडिया, बंदे मात्र, ये इनके journal थे, देखो ये चीज़े तुम्हें याद करने पड़ेंगे, इसमें कोई concept नहीं है, कोई भी चीज ऐसी नहीं है कि तुम्हें समझाने पड ली है, इनको Bengal Tiger के नाम से भी जानते है, अरबिंदो गोश, अरबिंदो गोश जो है, ये extremist leader है, इन्होंने सदीशी movement में भी participate किया, और ये pondicherry में आके settled हो गए, और वहां पे इन्होंने आश्रम भी बनाया, और English newspaper बंदे मात्रम जो है, इन्होंने start किया, कौन? अरबिंद में कोशें पूचा जा सकता है, इनमें modits कौन से है, इनमें से extremist कौन से हैं, तो ये other extremist persons हैं, पेंगौल से अश्विनी कुमार दत, एके दत, राज नरायन बोस, राज नरायन बोस, और पंजाब से अजी सिंग, भगसिंग के चाचा, और विश्नु शास्ति चिपलंकर, फ कौन सामन में आया, कौन से leaders हैं, यहां पे और कौन सी organization से belong करते हैं, यह paper में पूछा जा सकता है तुमसे, यह static question है, who are the modits, who are the extremists, कौन सा नहीं है, कौन सा है, one and two, none of these, all of these, match or the falling, कैसे भी पूछा जा सकता है तुमसे, ओके, अब बात करते हैं जी, अब बात करते हैं, इन हमने कहानी modits की पड़ी, जहां पे modits की दिक्कत थी, वो ही reason बने इनके extremist face के खड़े होने के, कैसे, इनों ने सबसे पहले यह जाना, कि अब modits जो हैं, उनमें वो ताकत नहीं रही, वो चीज नहीं रही, कि देश को आजाद भी किया जा सकता है, वो तो सिर्फ और सिर्फ को जापान हरा सकता है, और इटली को इथोपिया हरा सकता है, revolutionary movements worldwide चल रही हैं, तो हम क्यों नहीं इनको खत्म कर सकते, तो यही reason बने इनके खड़े होने के, ओके, तो आएए जी समझ दें, देखो, चाहे उसने famine commission बनाया ही था, इसने Lord Curzon नहीं, जा उससे पहले भी commission बनते थे, लेकिन हमारे साथ कोई भी वहवार अच्छे से नहीं होता था, सूखे बढ़ गए, बाढ़ आ गई, कुछ हो गया हमारे साथ, तो इन्हों ने, ना तो हमें कोई, वो देखा नहीं जी, ये बुवन वाली कौन सी है, लगान मूवी नहीं देखी, वहाँ पे किसान लोग जो है, वहाँ पे बारिश नहीं हो रहीं, ठीक है, और वो टेक्स पेक करने वाले तो वैसी नहीं है, उनका घर नहीं चल रहा, वो कह रहा है कि डबल टेक्स लेंगे, ठीक है, क्यों, क रेशियन जैपनीज वार, 1904 & 5, एकनॉमिक कंडिशन लोगों की बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी थी, टेक्स की उपर, टेक्स की उपर, टेक्स लिया जा रहा था, इल ट्रीटमेंट ऑफ इंडियन दिन था, साउथ अफरीका, क्यों, गांधी जी को फेस करना पड़ा साउथ अफरीका में वो कौन सा स्टेशन था, पिटर मैरिट्सबर्ग, कुछ ऐसे नाम है, मैं को क्लियर नहीं आ रहा, कुछ साउथ अफरीका में जगा थी, मैं उसमें समझाओंगा तुम्हें, जब हम गांधीन फेस पड़ेंगे, तो उनको ट्रेन से बाहर धक्का ले द में, छे साल के लिए, नै, स्री, छे मीने के लिए, फिर उसके बाद जब तुम extremist phase बन जाता है, moderate extremist divide हो जाते हैं, तब तुम 6 सालों के लिए जेल बेज देते हो, तो ये खड़े क्यों नहीं होंगे यार, हमारे leaders को तुम जेल बेजी जा रहे हैं, और बीना बात के, बीना sponsor नहीं कर रहे थे, बस इन्हों ने थोड़े से word अलग use कर दिये वाट समझ में आया है तो इन्हों ने थोड़े से word use अलग कर दिये, बस बाती यह थी, लेकिन वो ऐसा word नहीं था, कि हाँ, बहुत प्यार से या बहुत गुस्से से, लेकिन वो ऐसे है तुमसे लेकिन तरीके से लड़ेंगे आजादी दो हमें निकल जाओ अगर हम अपने लिए लड़ रहे हैं तो लड़ रहे हैं तो इसलिए तो बाल गुंगता तिल्यव जी को मुद्दा बनाया जाता था हमेशा तभी तो दो बार मांडले चेल यह हैं यह पॉइंट सामन म यह मौड़ेंस और एक्स्टी मिस डिवाइड हुए कौन-कौन से तीन चीजे में हमने बात करी थी तुम अपने लोगों को उसमें बिठा रहे हैं दूसरा हमने डिसक्स क्या गया था यूनिवर्स्ट्री एक्ट में की यूनिवर्स्टी सारी अंग्रे जोंगे अंडर होग तो इसका मतलब यह है कि यह थीज वर दा इमिजेट कॉजिस यूगाट में पॉइंट सामन में आया तो यह ध्यान रखना है दा इमिजेट कॉज दा कैलकटा कॉर्परेशन एक्ट, इंडियन उनिवर्सटी एक्ट, सिदेशन एक्ट, ऑफिशल सिक्रेट एक्ट और सबसे वर्स व दा पॉज्टिशन और बेंगोल, सबसे वर्स वाजधा पॉज़ दा पॉज़िचन और बेंगोEL, बेंगोल का पॉजो पॉज़िशन करवा दिया, पॉइंट इमिजेट कॉज अरे समझ में आरह है तुम, जो इतनी कहानी बना के जो चीजहें हम समझ रहे है, एक् समय में आ रहा तुम्हें आओ आगे अब यहां पे जो इनके objective होंगे वो क्या होंगे क्या होंगे objective यह कह रहे होंगे कि constitutional तरीके से काम करना है ना यह क्या कह रहे होंगे self rule, self government पॉइंट समय में आया और better governance from the Britishers सुराज, that is the degree of independence जो बाद में सामने आया 1929 में जब इन्होंने पून सुराज पास किया तो इसका मतलब क्या हुआ INC जो आगे गई तो उन्होंने भी जो demands थी extremist phase की उनको demands को ही आगे लिके गए थे तो इन्होंने main demand कह रखी सुराज, self government और independence कुछ करो हमारे लिए, हमें भी आजादी दो प्लस जो अगर कुछ बात है जो तुम British Air policies हमारे लिए गलत कर रहे हो, वो गलत मत करो rule करो, कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमें भी rule दो, self rule दो हम भी rule करना जानते हैं हमारा देश है, तो obviously बात है हमें पता है लोगों के लिए क्या करना है तो governance better करने के लिए हमें, हमें powers हो ये बात कर रहे हैं कौन? ये extremist phase बात कर रहा है ओके? आओ जी आगे अब, now the thing is कि इन्होंने methods क्या अपना है जैसे उन्होंने methods क्या अपना है pamphlets, resolution, petition यही चीज़े कर रहे थे educated class के साथ अब ये क्या कर रहे हैं यहां पे? कौन? extremist phase क्या कर रहे है यहां पे? तो ये क्या कह रहा है कि हमें कोई जकीन नहीं है तुम में, ना तुम में आ रहे में faith है, ना तुम justice कर सकते हो point summary में है और हमें तो जबरदस्ती अब लेनी है power sum से, क्या self rule, सुराज हम अपने rights के लिए लड़ेंगे और आपसे corporate नहीं करेंगे bycott करेंगे foreign goods का और सरदेशी अपनाएंगे और education भी nationalist education जाएगी समझ में आया तो कुछ चीजें जो modest ने बोली थी, extremist ने भी वही चीजें follow करी लेकिन forcefully means के थरू बात नहीं करेंगे जब अरस्ती हमें चाहिए ये चीजें क्योंकि हमारी चीजें है no faith in the British sense of justice and the fair play forceful mean के थरू इंडिया के उपर हम control करेंगे, political rights के लिए लड़ेंगे self-relying, self-determination self-rule, self-government इसलिए इन्होंने use किया कि हम corporate नहीं करेंगे इसलिए इन्होंने word use किया सभेशी अपनाएंगे, इसलिए इन्होंने word use किया bycott करेंगे और इसलिए इन्होंने बोला nationalist education को promote करेंगे तो ये तरीके अपनाएंगे तब जाके ये अंग्रेजों से लड़ पाएंगे तो इसलिए इन्होंने ये तरीके अपनाए समर्भ में आया? You got my point? हमें constitution के तरीके से नहीं गाम करना जबरदस्ति छीनना है इनसे और हमें कोई constitution reform ने चाहिए हमें चाहिए आजादी हमें चाहिए national education हमें चाहिए by court of the foreign goods सरदेशी अपनाना है हम corporate नहीं करेंगे तुम कौन हो हमसे बात करने वाले जाए हम क्यों बात करें तुमसे देश हमारा, सुराज, independence ऐसी बाते आने लगी लेकिन अब यहां पर देखो ध्यान से यह बाते IQ क्योंकि moderate थे, यह बाते इनके अंदर दिम्याग में IQ क्योंकि moderate थे, समझ भी आया लेकिन बस moderate की दिक्कत क्या थी दो चीजें जो मैंने तुम्हें पहले भी बताई कि educated class तक सीमित थे, दूसरा कि वो कह रहेंगे self government लेंगे अराम से, अराम से अराम से, तभी यह divide क्यों होगे moderate थे, extremist करदन की policy Calcutta Corporation Act, University Act Sedation and Official Secret Act इसी लिए वो ही चीजे इन्होंने उल्टा कर दी किन्होंने, extremist ने corporate नहीं करने, बात नहीं करने केजे लेंगे अब हम अजादी करेंगे हम, हमें नहीं चाहिए तो मेरे constitution means, हम नहीं corporate कर रहे, हमनी हमनी ये कर रहे, foreign goods नहीं अपना रहे, हम सदेशे अपनाएंगे, तुमारी कोई education नहीं चाहिए, हमारी education चलेगे You got my point समरे में आया आओ आगे, तो यहाँ पे significance क्या हुआ, extremist का, ध्यान से समयना है इसका significance, words को समझेंगे क्योंकि ये पढ़ चुके हो तुम, मैं तुमें बता रहा हूँ ये words तुम पढ़ चुके हो, explanation में जितनी मैंने तुमें explanation कहानिया इदर उदर से बताईया, points बताईया तुम समझ चुके हो, ये ही significance में आएंगे तुम ध्यान से समयना forceful articulation of the demand for suraj, challenging changing nature of the Indian nationalism rich interpretation of the बैं बताऊँगा तुमें, rich interpretation of the Indian religious tradition और Vedanta philosophy unity of man concept of nationalism mobilization of the people against the foreign rule ready to suffer imprisonment, deportation physical suffering involvement of the common people popular symbol like Shiva ji, Darleji symbol like God Ganpati and Goddess Kali अब यहां पे दिमाग लगाओ यहां पे दिमाग लगाओ कि what is the significance of the extremist face दिमाग लगाओ, क्या बनागा जब हम कह रहे हैं हम bycourt कर रहे हैं foreign goods का तो इसका मतलब सर्देशी अपना रहे हैं तो इसका मतलब हम जो चीज़े खाएंगे, पीएंगे, सब कुछ चीज़े जो भी follow करेंगे देश की चीज़े follow करेंगे और education भी देश की चाहिए तो इसका मतलब हमारे religious text पढ़ेंगे हो हमें ताकत पता लगेगी हमारे religious text में क्या थी वेदो में क्या था वेदानता philosophy में क्या था unity का मतलब क्या था God का मतलब क्या है God ये नहीं है अंग्रेज God नहीं है हम इनसे मांग रहे है तभी forceful तरीके से काम किया जबर्दस्ती self rule चाहिए में तो corporate नहीं करेंगे तुमसे तो यही तो significance है समझ में आया और इसी लिए इन्हों ने क्या किया अब अकेला educated class तक सीमित नहीं होगा आम लोगों को जोड़ो देश के आम नागरिकों को जोड़ो जोड़ो देश के जब आम नागरिक जुड़ेगा तो इसका मतलब power बनेगी मुठी बनेगी तो वो ही यह कर रहे है इसी लिए शिवाजी festival गनपती festival काली माता festival यह क्यों prominence में आये क्यों आयो अब देखो क्यों आयो महराश्च्रा में गनपती festival celebrate करते है अब मुझे क्सी बता हो जब आपको पता है कि गनपती festival है आज तो तुम्हें लगता है कि महराश्च्रा में लोगों को माइक पे बोलना पड़ेगा आज सारे लोग बाहर आएंगे नहीं बस कोई भी बंदा खड़ा कर दे गनपती festival celebrate करना चाट कर दे तुम्हें पता ही लगेगा गली कैसे बरगी हो सडकेट कैसे जाम हो गई पूरी के पूरी तो मतलब किसी को जुरुरत नहीं है तो जब आम लोग ऐसे festivals में आएंगे तो मैं अगर यहां पे इंडिया के बारे में nationalism के बारे में यहां पे कुछ बोलूँगा न end तक अपने आप ही पहुंच जाएगा शीवाजी festival को celebrate करेंगे गनपती festival को celebrate करेंगे बेंगॉल में कैलकटा में काली माता का festival celebrate करेंगे ऐसी लोग भीड लग जाएगी तो ये nationalism की चीज़ें है तभी तो इन्होंने God की बात करी यहां पे Religion की बात करी यहां पे Religious activities की बात करी यहां पे Vedanta philosophy की बात करी यहां पे Unity की बात करी यहां पे किनोंने Exhibits ने Common लोगों की बात करी यहां पे तभी तो देश खड़ा हो रहा है अंग्रेजों के गिंस तभी जब Bengal partition हुआ था राखी दिवस celebrate किया गया था बंदोंने बंदों को भी राखिया बांदी थी हम भाई हैं हम नहीं तूटेंगे अगर यह कोई यह कोई भी चीज हमारे साथ कर रहे हैं अगर हमें डिवाइड भी कर रहे हैं तो हम डिवाइड नहीं है तभी रख्षय बंदन celebrate किया गया था समझ में आया तुम्हें तो these were the points जिसके कारण देश एक जुट हो रहा था यह extremist ने यह चीज़े follow करी थी आम लोग जुटने लगे सब लोगों के साथ इनके साथ तो तभी तो देश आजाद होगा जब आम लोगों को लेकर चलोगे समझ में आया तुम्हे तो यह philosophies आई यहां पर आओ जी आगे आगे बढ़ते हैं अब अब ये देखो अब इनके achievements क्या होगी अब मुझे बताने की जूरत है मुझे बताने की जूरत है achievements क्या होगी क्या होगा बाई सुराज की बात होगी national education आगे बढ़ गई सुराज हो गया all India political movements बनने लगई all India एक साथ खड़ा होगया common लोगों को rights मिलने लगए common लोग एक दूसरे के साथ बात करने लगए unity की बात आगी nationalism एक अलग level पे चला गया आम लोग के कठे हो गए educated class तक सिमित नहीं रहा पूरा देशा भी कठा हो रखा है तो यही achievements है यह देखो यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे पहली बात बोला गया कि सुराज जो है वो birthright है क्योंकि यह statement किसने दे दी थी बाहलगंगा तर तिलक जी ने statement दे दी तो अब लोगों को लगने लग गया तो that means यह हमारा birthright है भाई ऐसे कैसे हम अंग्रेजों के दीन है जा हम कैसे अंग्रेजों के subordinate है सबन में आया तो यहां पे यह सब चीज़े हुई यह देख लो जी और इंडिया political movement सब्देशी movement इस तरीके से हो गई आगे next Bengal partition अब मैंने तुम्हें क्या बताया था कि immediate cause क्या था what was the immediate cause behind the extremist का rise होना that was Bengal movement Bengal partition अब जब हमारे देश में इतना कुछ हो रहा था extremist phase दिरे दिरे बढ़ रहा था तो इसको तोड़ने की तो बात होगी न क्योंकि nationalism बढ़ रहा है तो nationalism बढ़ कहा रहा है capital में Calcutta Bengal में ऐसा नहीं है कि महराष्टा में नहीं हो रहा है administration नहीं कर पा रहे तो इसको तोड़ दो इसको दो हिस्सों में हम administration के लिए तोड़ रहे है तो इसी लिए Bengal partition हुआ actually ये करना क्या चा रहे है divide and rule इनको तोड़ोगे तब ही तो rule कर पाएंगे तो यहां में देखे जी partition of Bengal into the West Bengal and East Bengal 7 July 1905 को announce किया कि हम Bengal partition करेंगे 7 July को announce हुआ 16 October को Bengal partition हुआ और actually ये partition किसकी थी Hindu Muslims की partition थी reason क्या दिया कि लोग बहुत बड़े लोग बहुत जादा है administration ठीक डंग से नहीं हो रही तो इसलिए हम इसको तोड़ रहे है तो ये बना दिया जी आपका ऐसे East Bengal ये और असम और इधर आपका Bengal जाने की West Bengal वाला हिस्सा अब यहां पर देखो जी ये points सिर्फ पढ़ने वाले points है मतलब self-explanatory points है इन में ध्यान नहीं देंगे सिर्फ सुनेंगे करजन का real motive क्या था कि क्योंकि nationalism की भावना बढ़ रही थी इसको तोड़ो हिंदो और मुस्लिम मानों को तोड़ो divide करो और जो British government के against जो power खड़ी हो रही है इनको तोड़ो तो ये इनके main name थे जो हम अभी discuss कर भी रहे है आम लोग का खड़ा होना partition of Bengal जो है यहां पर movement बढ़ गई देश को जब तोड़ने की बात करोगे तो लोग खड़े होंगे न तो इसलिए इनों ने सबदेशी movement के बारे में बात करी इसलिए इनों ने anti partition movement के बारे में बात करी और यहां पर extremism phase जो है lead में आया अब इससे क्या हुआ अब करजन की करजन है थोड़ा सा दिमागी बंदा कैसे जब Calcutta Corporation Act में अपने बंदों को बिढ़ा सकता है University के Act को Universities को अपने अंडर कर सकता है Official Secret Act पास कर सकता है तो हमें भी तोड़ेगा तो पहले तो इसने तोड़ा Bengal फिर इसने तोड़ा Hindu मुसल्मान फिर इसने क्या किया मुसलिम लोगों को बोला यार तुम्हें तो कुछ मिली ने रहा तुम्हारे तो राइट्स ही मिल रहे तुम तो बहुत कम लोग हो यहां पे इस देश में तो तुम्हें भी कुछ राइट्स मिलने चाहिए क्या करो Organization बनाओ जैसे I.N.C. ने बनाई है चलो जी हाँ हाँ ठीक है क्योंकि आगे लोग फस गए इनकी बातों में फस गए जब यह हमारे देश की उपर रूल कर सकते है तो यहां पे कोई धर्म की तो बात ही नहीं है लेकिन हाँ इनको बातों में फसा लिया तो कहते क्या Muslim League बना लो जी बना ली Muslim League बना ली यहां पे और फिर इनको क्या कहा Muslim League को बना ली यहां ठीक है जी तुम बना लो अब जैसे I.N.C. काम करेंगी तुम parallel तुम भी काम करेंगी ठीक है Muslim League बना दी फिर उसके बार जब इनको पता लगने लग गया कि चलो जी एक तो चीज़ हो गई I.N.C. और Muslim League दो चीज़े बन गए तो अब लेकिन I.N.C. ने कभी नहीं माना कि Muslim League है और Muslim League ने कभी नहीं माना कोई I.N.C. है तो यह अलग एक identities हैं यह groups हैं यह अपने matters के लिए बात कर रहे हैं लेकिन यह दोनों एक ही हैं एक परेंगे लेकिन इन में कभी लड़ाई नहीं थी कोई हिंसा वाली बात नहीं थी कुछ भी नहीं था लेकिन Muslim League को बस इनों ने क्या बना लिया कटपुतली बना लिया यहां पर कैसे बना लिया कि पहले तो हमने क्या किया Bengal partition करवाया INC अलग करवादी और Muslim अलग करवादी और फिर Muslim League को बोला कि तुम्हें तो rights नहीं मिल रहे हैं तो तुम्हें ऐसे करो तुम्हें हम rights देते हैं क्या separate electorate देते हैं तो यह तो कहेंगे हाँ हाँ देतो देतो क्यों? क्योंकि संख्या में कम है क्योंकि यह बातों में आ रहे हैं क्योंकि इनको power मिल रही है तो यह क्या कह रहे है? INC वाले क्या कह रहे है? अरे ऐसे कैसे तुम हमारे देश में division कर रहे हैं और तो यह लोग भढ़केंगे क्योंकि यह खुश हैं मुस्रीम लोग खुश हैं लेकिन ये भढ़केंगे कि तुम ये क्यों कर रहे हैं तभी ये छोड़ो आजाओ INC अब INC में दो तरीके के लोग हैं एक है मॉडेट्स और एक है एक साथ कर रहे हैं लेकिन इन्हों ने क्या किया मॉडेट्स कहते हैं कॉंस्रीशन के तरीके से काम करेंगे ये कह रहे हैं फोर्स वली तरीके से काम करेंगे ये इनको कह रहे हैं तुमारे कारण बेंगॉल पार्टिशन हुआ ये कह रहे हैं कि तुमारे कारण बेंगॉल पार्टिशन हुआ तो उनकी बातें मानी गए तो मतल में session में modets ने कहा राश बिहारी गोश्ट को चे wives बना एक्सीमिस ने कहा लालाश पत्राईजी को कि चेर बनाऊ कि अदो staying अपनी तो यहां पे modets ऑ एक्सीमिस जो कहai है कि से हम in ऊपर लड़ाई हको अब मुझे एक चहे ही बता हो जब मीटिंग होगी तो आम जंता में होगी न बिल्कुल होगी तो जब ये लड़ पड़ेगी हाँ मॉडेट्स ये चारे है एक्स्रीमिस ये चारे है आपस में लड़ पड़े इतना गंदा लड़े कि उस लड़ाई को खतन करने के लिए पुलिस आएगी बिल्कुल आएगी और पुलिस कौन है अंग्रेज अच्छा तुम लड़ रहे हो क्या मुद्दा है नहीं नहीं सर हम तो चाहते है राश्बियरी गोश्ट को बनाना नहीं नहीं सर हम चाहते है लाला लाश्पतराईजी को बनाना चलो ऐसे गरो तुम अलगी हो जा भाई यह क्या हो रहा है बॉड़ेश तूट गए एक्स्रीमिस तूट गए मुस्लिमिक तूट गए यही मोटी था इनका इनका अंग्रेजों का लॉड कर्जन का You got my point You got my point समझ में आ रहा है तुमें समझ में आ रहा है कि यह तीन फेज कैसे हो गए समझ में आ रहा है तुमें यह तीन फेज कैसे हो गए Modents, Extremists and the third one is Muslim Lake कि एक लोग थे तीन लोग कर दिये इनों ने तो मतलब nationalism जो खड़ा हो रहा था ना तुमारे भारदेश में Modents के थुरू, Extremists के थुरू तोड़ दिया समझ में आया अब यही कहानी हम पढ़ेंगे आगे यही हम पढ़ेंगे मौरले मिंटो रिफॉर्म जो हमारा 1909 का एक्ट आएगा जिसमें separate electorate की बात करी गई फिर Muslim League को powers देने की बात करी गई फिर Modents और Extremists को तोड़ा गया यह सब आगे जाके सारी चीज़े यहां पर आएंगे तो ध्यान से समझना है यह चीज़ तो देखो जी Muslim League का foundation करना ठीक है Bengal was reunited in 1911 यह देखो यह बात की बात है Bengal को reunited इसलिए किया गया था दिली दरबार सजाने का मतलब मैंने तुम्हें पहले भी बताया था दिली को पूरा सजा देते हैं क्योंकि उस time पे जे क्योंकि उस time पे दिली में जो George V है और उनकी wife है Queen Mary यह भारत देश में आते हैं और जब यह आते हैं तो entry तो कहां में करवाई जाएगी दिल्ली में entry करवाई जाएगी दिल्ली को देखके ये ठंग रहा जाते हैं कि हाँ ब्रिटेन जैसा महल यहां पर दिल्ली इतनी सुंदर है तो ऐसे करो कलकत्ता capital ही नहीं अब अब कलकत्ता से capital shift करो दिल्ली में तो इसी कारण बेंगॉल partition को रोकर कैंसल और कलकत्ता से जगा से अब shift कर दो capital कहां पर दिल्ली में अनाउस हुआ 1911 में happened 12 में और फिर आगे बंबी फेके जाएंगे वो दिखाएंगे तो में बंब फेकते हुए कहां पर चलिए जी तो देखेंजी यहां पर जब ये रीज उनाइट किया गया और उस चाइम पर जब इन्होंने बोला कि कलकत्ता से दिल्ली capital shift कर दो चार और उडिशा को अलग province बना दो असं को एक अलग province बना दो ये सारी बातें यहां पर होती है 1111 में अब यहां पे देखेंजी यह कहाणी मैं समझा चुका हूँ just point समने है हमने यहाँ पे 16 अक्तूबर 1905 को Bengal partition हुआ जब Bengal partition हुआ तो लोगों ने protest किये, लोगों ने मौंधारन किये और political life जो Bengal की है वो change हो रही है यहाँ पे, लोगों ने राखी दिवस celebrate किया लोगों ने एक दूसरे को राखियां बांदी और बालगंगदर तिलग जी ने परमोट किया गनपती और शिवाजी फेसिवल को क्यूँ, क्योंकि हम एक है हमारा देश एक है और इकठे रहो देश में nationalism की भावना को और आगे लेके आने के लिए बालगंगदर तिलग जी इन चीज़ों को परमोट किया कि नहीं देश तूटेगा नहीं इनकी एक कर्तूत से कि हाँ बेंगॉल को अगर तोड रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है, पूरा देश तूट गया है नहीं, हम इकठे हैं तब भी बालगंगदर तिलग जी ने राष्टरबाद को आगे लेके आने के लिए बात करीए यहां पे और अटी पार्टिशन मुवमेंट कल्मिनेटेट इन्टू दा सब्देशी मुवमेंट एंड सब्देशी मुवमेंट सेम चीज़ कि सब्देशी मुवमेंट बढ़ाई बाइक और दा फॉर्ण गुड्स किया ओके एकनॉमिक सेल्फ रिलाइट जब हम कह रहे हैं कि हम सब्देशी अपनाएंगे तो इसका मतलब क्या है हम अपनी फैक्टरी भी हो लेंगे किया हमने जैसे के टेक्से मिल्स बनाई बेंगॉल कैमिकल फैक्टरी जो पीसी रेकिक फैक्टरी थी ये सब कुछ ओपन किया हमने क्योंकि हम जब एजुकेशन को भी नैशनल वाली एजुकेशन को फॉलो करवा रहे हैं वेदानता फिलोसफी को फॉलो करवा रहे हैं रिलिजिन को पढ़ रही हैं गौड को पढ़ रहे हैं शिवजी फेस्टिबल को सेलिब्रेट कर रहे हैं गनपती फेस्टिबल को सेलिब्रेट कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है हम अब सब कुछ अपना अपनाएंगे तभी तो बात आएगी ये सेल्फ रूल की बात आएगी तभी तो बात आएगी self government की बात आएगी तभी तो बात आएगी सब्देशी की तभी इन्होंने textile mills भी स्टार्ट कर दी Bengal chemical factory भी स्टार्ट कर दी इंडिया में partition जो हुआ और फिर उसके बाद क्या होता है हमने art school भी स्टार्ट की ये गगेंदरनाथ बोस और अबेंदरनाथ बोस जी ने इस चीज़ को स्टार्ट किया और भारत माता की painting भी मनाई गए भारत माता की painting सबसे पहले अबेंदरनाथ टैगोर जी ने बनाई थी तो इस इस वेरी इंपोर्टन जब arts को पर्मोट कर रही है तो arts भी आगे चलेगी एलोरा पेंटिंग्स को पर्मोट किया गया राजपूर ट्रडिशन को पर्मोट किया गया जगदीश चंदर बोस जी ने invent किया क्रेस्कू ग्राफ तो inventions भी होने लगी है हमारे बारदेश में एक क्रेस्कू ग्राफ क्या होता है जो प्लांट की ग्रोथ को देखता है कि प्लांट की ग्रोथ कितनी हो रही है उन्होंने invent किया 1906 में सेक्रेटरी था मौरले और मिंटो कौन था गवर्नर जनर जिसने क्या किया रिफॉर्म किये legislative council में और ये legislative council में वो reform किया थे वो इस separate electorate वाली करने लगे थे और जिसमें moderate तो agree कर रहे थे लेकिन extremist जो है against थे यहां पर तो that means अब moderate extremist divide होंगे सब्देशी चाहे मुद्दा वो ही है सब्देशी अपनाना क्योंकि उदर से Muslim League को भी खड़ा किया जाएगा Muslim League को हमें हिंदू-Muslim वाली चीज़े करवाई जाएंगे हमारे देश में समझ में आ रहा है अंग्रेजों की कर्तूते समझ में आ रही है तुमें कि ये Bengal को मुद्दा क्यों बनाया क्योंकि हिंदू भी है यहां पर Muslim भी है यहां पर और unity है यहां पर तो मतलब धरम के according divide करवा दो इनको जैसे तैसे तो वो ही किया इनको लेकिन हम हट नहीं रहे हम क्यों नहीं हट रहे हमें चाहिए सुराज हमें चाहिए सेल्फ रूल हमें चाहिए नैशनल एजुकेशन हमें चाहिए सब्देशी सेल्फ रूल सेल्फ गवर्मेंट हम नहीं हटेंगे तबी तो कहा था इन्होंने, एक्स्रीविस ने कहा था, जैसे वो मुवीज में दिखाते न, कि बरफ की सिल्यों पे लटाके कोडे मारते थे, इन्होंने कहा जितने मर्जी तुम हमें मार लो कुछ मी कर लो, लेकिन हम नहीं हटेंगे बिछे, हमें चाहिए आजादी, हमें चा और फुल फ्लेच, पॉलिटिकल मास स्ट्रगल बन जाता है, जिसमें यह सवराज क्याते है, क्योंकि एक्सिमिस ने क्या किया था, आम लोगों को जोड़ा था, तो पूरा का पूरा, यह क्या बन गया, पॉलिटिकल मास स्ट्रगल, ज्या रखना, अब यहां पे है, जो सर्देशी मुवमेंट चल रही है, एक आपका 1920 में हम आगे जाखे पड़ेंगे, नौन कोपरेशन मुवमेंट, जिसमें हम क्या कहते है, यह मास बेस्ट मुवमेंट थी, यह मास बेस्ट का मतलब क्या है, पूरा देश इनवार्ट था, लेकिन यह क्या बनी है, पॉ नारस में, और उस राइम प्रेजिडेंट होते हैं, आपके गोपाल कृषिन गोखले जी, और इनकी डिमाट, गोपाल कृषिन गोखले कौन है, मॉड़ेट्स, यह अगेन वही कॉंसलिशन के तरीके से काम करेंगे, सर्वेंट्स ऑफ इंडिन ससाइटी वाले बाते करेंग इन्हों ने क्या कहा, हाँ, वो गलत कर रहा है, छीक है, यह तो सब को पता है, गलत कर रहा है, गोपाल कृषिन गोखले जी कह रहे हैं, हम इसका बहिशकार कर रहे हैं, पाइकॉट कर रहे हैं, लेकिन उस तरीके से नहीं कर रहे हैं, जिस तरीके से एक्सिमिस कर रहे हैं, Extremist को कह रहे हैं पकड़ो हमें, jail में डालो, मारो हमें, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हमें चाहिए self-rule, लेकिन अगेन यहाँ पे उस तरीके से गोपाल, क्रिश्ण, गोखले जी द्वारा उस तरीके से नहीं बोला गया, क्योंकि गोपार्ल कृष्ण गोखले जो हैं वो मौडेट्स से बिलॉंग करते हैं क्योंकि मौडेट्स का वो मुद्दा ही नहीं है कि हमें मारो हम आपके गेंश हैं ये हैं वो हैं नहीं क्योंकि मौडेट्स क्या हैं resolution, petition, constitutional reforms बस बासचीत करके लेकिन यहां पर क्या कहा है, forceful तरीके से, हमें कोई petition नहीं फाइल करेंगे, हमें तो चाहिए सुराज, हमें चाहिए seraf rule, बस बात खतम, पॉइंट सामन में आया, यह ध्यान रखना है इन चीज़ होंगा, next, अब यहां पर थोड़े से तो बालगंगद तिलग जी कह रहे हैं, क्योंकि वो चाहते हैं लाठी कलब बना रहे हैं, वो शिवाजी फैसिवल को सपोर्ट कर रहे हैं, बाकी चीज़ों को सपोर्ट कर रहे हैं, और forceful तरीके से, आजादी लेना चाते हैं, self-pool करना चाते हैं, और इसलिए यह दोनों की इसलिए दोनों की आइडालोजी डिफेंट है, और आइडालोजी डिफेंट है, लेकिन एम सेम है, देश की, सफ़दीशी दोनों ही कह रहे हैं, भाईकाट और फोर्ट दोनों ही कह रहे हैं, बस मॉडटेट क्या कह रहे हैं, शांती बोरवक यह कहते हैं, forcefully तरीके से, इसल कलकत्ता सेशन में क्या बात करी जाएगी, कलकत्ता सेशन में बात करी जाएगी सौराज, कौन काईगा, दादाबाई नरोजी, सफ़देशी मूमेंट को आगे बढ़ाएंगे, लیکिन सौराज वर्ड यूजज़ करेंगे, self-rule की बात करेंगे, क्योंकि कहीं न कहीं, यह लो decided to work as a faction within the Congress itself. क्या मतलब बना? पतलब बना? बालगंगा दतिलग जी अलग हैं और गुपाल कृष्ण को खले अलग हैं लेकिन बालगंगा दतिलग जी ने बोला नहीं चाहे हमारा हम दोनों के बात करने का समझने का तरीका अलग है लेकिन हम लड़ेंगे तो एक ही मिलके क्योंकि देश को तो आजाद कराना ही कराना है ठीक है? फिर उसके बाद दादा भाई नरोजी जी ने जो है आगे बात करी आपका कलकत्ता सेशन में 1906 की और यहां पे वर्ड यूज किया सुराज सब्देशी मुमेंट की बात करी बाइकॉट ऑफ वर्ण गूट की बात करी और बाइकॉट अगर्मेंट स्कूल की बात करी नैशनल एजुकेशन की बात करी यहां पे बात होती है ऐसे अब यहां पे कोशन यह आ जाता है कि सब्देशी मुद्दा क्या था सब्देशी का मतलब क्या है सब्देशी मुव्मेंट का मतलब यही है कि again वो ही सेम चीज स्कूल भी अपने, खाना पीना भी अपना बायकॉट करेंगे फॉरं गूड्स की चीज़ों का हम नहीं अपनाना चाते कोई टेक्स नहीं देंगे, कोई कुछ नहीं करेंगे यह सब बाते कर रहे हैं सब्देशी मुव्मेंट में तो यहाँ पर बस पॉइंट समझने वाले पॉइंट्स हैं यहाँ पर, ओल लेडी जितनी कहानी हमने स्टार्टिंग से स्टार्ट करी है जितने वे पॉइंट्स अभी तक हमने समझे हैं वो सारे तुम्हें पता लग जाएगा कि सब्देशी मुव्मेंट में आके इकठे हो गई तो देखे जी क्या है पहली बार ऐसा हुआ, इंडियन स्टगल जो है और जिसमें बैरिस्टर अब्दुल रसूल ल्याकत हुसेन और गुजनाभी और मुलाना अजाद इन्होंने इन चीज़ों को सब्देशी मुव्मेंट को सपोर्ट किया तो यह है जी सब्देशी मुव्मेंट तेखो, लोग क्या कर रहे हैं सडकों पे आ रहे हैं कि हम नहीं करेगे तुमारी चीज़े नहीं अपनाएगे अब यह एजेंडा क्या है? एजेंडा भी वो ही है सेम यहां पे जितनी कहाने पड़ी वो भी एजेंडा में समझ में आ जाएगी ती ये हिंदू है ये मुस्लिम है इनों ने हमारे लोगों में से ही अलग निकल वा दिये मुस्लिम लीग बना दी और मुस्लिम लीग के अंदर जो है ना एंटी हिंदू सेगमेंट्स डाल दिये और अगेन यहां पे भावनाई थोड़ी सी डिफर कर गए तो जब ये हुई त मुव्मिंट को खत्म किया जाए सदेशी वोलिंटर्स को बहुत मारा गया और जेल में डाला गया और बंदे मात्रम जो बोल रहा है इसको खत्म करो गवर्मेंट इम्प्लॉइंग जो इंडियन्स हैं उनकी जॉब्स को खत्म करो और इसी कारण जो एक्स्रिमिस लीडर है इनको जेल डालो और यहां से बेजो पॉइंट सावन में आया तो यह क्या हुआ जी यहां पे यही एजंडा है इनका तो सेम चीज यही है कि इसके लिए इन्होंने मेजर क्या किये भाई मुस्मिली खड़ी कर दी इन्होंने हमारी बाते नहीं मानी लोगों को जेल में डाल कहलो इन लोगों के पास क्या आगी थी एक्स्रिमिस फेस के साथ आम लोगों का साथ जो मौडेट्स में नहीं था बहुत इंपोर्टन पॉइंट आइए आम लोगों का साथ तबी तो जब 6-7 1908 से लिके 1916 तक जब बालगंगत तिलग जी कहां पे रह रहे हैं जेल में रह 1899 में 6 महीने के लिए जेल में गए थे तब भी एक्स्रिमिस फेस नहीं रुका था जो उनकी आइडॉलजी थी तब भी चल रही थी वो क्यों चल रही है और ये लीडर्स जो है शान्त हो जाएंगे ये विपिन चंदरपॉल अरविंदो वो शान्त हो जाएंगे लाला बात यहां पर यह है एक्स्रिमिस फेस नहीं रुका नैशलिजम नहीं रुका शीवाजी फेस्टिबल नहीं रुका यह जो है यह लाठी कलब नहीं रुके क्योंकि आम लोगों को साथ ले लिया था इन्हों ने तबी यह मूमेंट आगे जाके सफन होती है देखते हैं जी क 1770 में हुआ था और बंदे मात्रम गाया गया रबिंदरना टेगोर जी द्वारा 1896 में पहली बार और फिर इसको नैशनल सौंग के रूप में आई एंसी ने घुशित किया 1937 में जो बार में इंडिया ने इसको अपनाया That was बंदे मात्रा Muslim League का formation जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि इनको बताया गया तुम कम हो इनको बताया गया कि तुमारी संख्या कम है इनको बताया गया anti-hindoo anti-muslim वाली बाते करी गई इनके साहर पावर देने की बाते करी गई यहां पे तो इसलिए Muslim League आगे आती है अब देखते हैं जी क्या है मुस्लिम लीग में सर सयद एमद खान had founded the momdan educational conference in 1886 December 1906 में 3000 मुस्लिम delegates जो है all over इंडिया में इस conference में आते हैं धाका में आते हैं और यहां पे मुस्लिम लीग को परपोज किया जाता है किसके द्वारा नवाब सलीम उल्ला खान of डाका द्वारा परपोज किया जाता है और हमारी ये मुस्लिम लीग बन जाती है 30 December 1906 में अब यहां पे again मैं बार बार कह रहा हूँ यहां पे हिन्दू-Muslim sentiments मतले के आना यहां पे बात समझो ध्यान से अंग्रेजों की dividing and rule वाली पालिजी को समझो ठीक है divide and rule वाली पालिजी को समझना क्योंकि मुझे पता हैं कि काफी लोग हिंदू-Muslim करके बात करते नहीं यहां पे divide and doole की बाह समझा, कि इनको बताया गया, पहले तो इनको बताया गया, पहले तो इनको बनानी चाहिए, जैसे INC ने बना रखी है, क्योंकि उनको बताया गया, इसमें सारे हिंदू हैं, maximum हिंदू हैं, मुस्लिम तो ही नहीं हैं, तो obviously बात है, किसी के मन में भी बात है, हाँ बना लो यार मुस्लिम बना लो, फिर पावर देने की बात करेगे, तब ही इलेक्टोरेट की बात करेगे, यागे, तो इसी कारण जो है, यह हिंदू मुस्लिम फेस खड़ा हो गया, किस टाइम पर, यहा जोने, हम, क्योंकि इनको पता था, कि धरम बहुत बड़ा मुद्दा है यहाँ पर, हमने धरम में घुसे, हमारे साथ इन्हों ने लड़ पड़े, 1857 का रिवोल्ट इंडिया में पूरा स्प्रेड कर दिया, उसके बाद नैस्टरिजम की बावनाई आने लगी लोगों के अ नवाब सलीमुल्ला खान धाका बनाते हैं, और हेड़कोर्ट रखे जाते हैं जी आपके लखनवों में, और नवाब सलीमुल्ला खान जो है वो धाका से बिलोंग करते हैं, और यह बहुत सारी लोग हैं, यहाँ पेपर में आते हैं, नाम आता है, यह पेपर में पूछा ज देखो जी पेपर में यहां पे आपसे पेपर में मैक्सिमम टाइम में ने देखा है ये पूछा जाता है कि इड में आपके मुस्लिम लीग के मेंबर कौन थे कौन नहीं थे एक सिंगल वर्ड टेप में कोशन पूछता है तो आपको ये छे साथ लोगों का नाम याद होना चाहिए अच्छे से क्योंकि ये में प्रॉमिनेंट परसन थे मुस्लिम लीग के बनाने में नवाब सलीम उल्ला खान आगा खान बड़े इंपॉटन परसन है इसे ही यहां पे भी पूछे जाते है तो ये कहानी मेंने समझा दिया कि actually मुस्लिम लीग की बात क्या थी तो देखे जी क्या है अब इन्होंने क्या कहा मुस्लिम लीग बना लो जी ठीक है हम तुम्हें पावर भी देदेंगे ठीक है जी देदो तो आप हर साल सेशन किया करो और हमसे डिमांड किया करो कि क्या चाहते हैं अब तुम खुद देखो जिनको पता भी नहीं था ऐसी चीज़ें उनको पहले हमें बनाया उनसे बोला कि आप हमसे डिमांड करो तो इन्होंने डिमांड करनी स्टार्ट कर दी। तू कॉन मै कॉन क्योंकि INC के साथ भी इन्होंने यही किया तू कॉन मै कॉन वाली बात करी क्यों क्योंकि इन्होंने INC खुदी तो बनवाई थी यह मुसलिम लिग इन्होंने खुदी तो बनवाई है यहां पर तो इसका मतलब तू कौन मैं कौन चलने वाला है अब यहां मुस्लिम लिख कुछ कहेगी तभी तभी याद करो अभी हम आगे भी पढ़ेंगे तर्की के सुल्तान जो खलीफा थे उनको गदी से हटा दिया कौन खलीफा कौन कुछ खतम कर दिया खिलाफत मुव्मेंट भड़ गई थी मुस्ल क्या हा चल रहा है अंग्रेज क्या करे अंबस पकड़े में आई कि में तुमने यहां तक शायन पर जोंचे नहीं पता तुमने सोचा था यहांसे समिंघवां था पर ध्यां से तो यह इनकी पहली अचीवमेंट थी यह अक्चल में इनकी अचीवमेंट नहीं थी मैं आपको बताओ दिमाग इसका चल रहा है अंगरीजी सरकार का दिमाग इसका चल रहा है मौरले मिंटो का समय में आ रहा है मौरले मिंटो का दिमाग चल रहा है वीछे क्यों कि करजन ऐसा करके गया है भारत में क्या partition क्या Hindu Muslim करके गया है इसको आग लगाओ और वो ही चीज़ चल रही है यहां आपके ठीक है इस original political goal was to define and advance the Indian Muslim civil right अब यहां से समझो its original political goal was to define and advance the Indian Muslim civil right इसका मतलब क्या है मैंने तुम्हें क्या गा था तुम्हें कुछ नहीं मिल रहा कुछ ले लो बना लो organization बना लो अंग्रेज कहा रहे है हाँ बना ली ठीक है फिर तुम्हें electorate देते हैं तुम अपने लोगों को आप चुनो ठीक है जी चुनेंगे चलो जी चुनलो तो लेकिन actual goal क्या था यह यह कहां से आ गया यह कहां से आ गया और यह कहां से आ गया separate electorate तुमने तो यह कहा था यह चीज हमसे बोले था और यह कहां से आ गया बै हिंदू हिंदू को वोट मुस्लिम को वोट करेगा लगा ले दिमांग अंग्रेजों ने डिवाइड रूल कर दिया तो ध्यान से समझो यहां पर इट मेंली रिपर्जेंटेट दा लैंडिड एंड दा कमर्शिल मुस्लिम इंट्रेस्ट ऑफ युनाइट प्रोविंस got it you got the point अरे बोलो भाई समझ में आ रहा है ये कहां बोला इनोंने कि भाई हमें चाहिए सिविल राइट यहां पर हमें सिविल राइट छोड़ो तुम ऐसे करो separate electorate ले जाओ अरे वाँ हम सिविल राइट मांग रहे थे हमें electorate मिल गया तो ये तो खुश होंगे लेकिन इनको स समझ में नहीं आ रहा इनको यह नहीं समझ में आ रहा आईशी के सादवी इन्हों ने यहीं किया था ऑट्रलेट को पहले फुश किया था फिर कैते गया इतनी बात हो समझे जाके उन ज यह न unpredictable गे दो आगे सूरत विवाजन ये तो तुम्हें कहानी सारी बता दी वो प्रेजिडेंट वाली बात जो मैंने बताई थी थी ठीक है ओके आए जी आगे दा मॉटेट्स एक्सिमिस डिस्प्यूट ओवर टेक्नीक्स लेट तो स्प्लिट इन दा आई एंसी फाइनली एड़ दा सूरत सेशन गडबड तो अंदर थी नबज इन्होंने पकड़ ली डिवाइड गरवा दिया राश ब्यारी गोश्ट को प्रेजिड इंड़ाना चाहते हैं यह लोग लेकिल लाला लाज की पत्राइज याद यूँ अच्छी स्फिमीस लोग तो लड़ाईया होंगी जब लड़ाईयां होंगी तो पुलिस आएगी पुलपया करेगी तो क्या करेगी अantal पता यह क्या करेंगी कि आ समय में आ रहा है तुम्हें एक मिनट पानी पिलो फिर आगे बढ़ते हैं कहानी समय में आ रहे हैं कि इंडिया ये हिंदू-मुस्लिम की कहानी कैसे स्टाट करें थी इन्होंने हमारे देश में क्या हो गया अब डेकलाइन ऑफ सब्देशी मुव्मेंट कैसे डेकलाइन होता है अब सब्देशी मुव्मेंट कैसे होगा ज्यान से सुझाओ सब्देशी मुव्मेंट सब्देशी मुव्में में मॉडेट्स भी कठे हैं एक्स्रीमिस भी कठे हैं तूट गए Muslim League अलग हो गई लोग active politics में थे retired हो गई समझ में आया non-corporation movement एक मुद्दा रह गया हम corporate नहीं करना चाहते passive resistance मुद्दा रह गया नहीं ठीक है पिछे बैठके रहेंगे बात खता तो ये मुद्दे बनगे रह गया तो इसी कारण सब्देशी movement खत्म होगी देखे जी कैसे the severe government ये act बगएरा पास किये थे ना जैसे मैंने तुम्हें बताया था the movement failed to create an effective organization of a party structure अरबिंदो गोश विपन चंदरपॉल retired कर गए internal बहुत सारी ये सूरव split up हो गया non-corporation movement passive resistance ये एक आइडियाजी रह गये ये सिर्फ आइडियाज रह गये एक्षिन में हो नहीं रहा था कुछ ऐसा ये बालगंगादा तिलग जी को जेल बेज दिया गया था 1916 में वापिस आये थे जब 1916 में वापिस आये तब भी टिके नहीं ये क्योंकि देश में आजादी खून में सु सुराज is my birthright इन्होंने word use किया है ये तब ही अपनी moment में ये बार बार कह रहे हैं ये सुराज इस my birthright लोगों नfeld कहना सार्ट कर दिया था तो जब 1916 में वापिस आएंगे तो आके इंडिया में फिर क्या स्टार्ट करने वाले है होम रूल movement का मतलब ओम द्रूल मतलब हमा मतलब देश का रूल करेंगे हम लोग बस नाम चेंज कर दिया सेल्फ गवर्मेंट का नाम चेंज हो गए यहां तो वो ही चीज़े यहां पे हो रही है और जब इन्हों ने 1916 में हॉम रूल मुवमिन्ट स्टार्ट करें तो इन्होंने headquarter बनाती है यह कहां पे डाड़ी जिन्दा महाराश्चा टूने में और आनी पेसेंट पूरे rest of इंडिया में start करती है और फिर start होता है आपका मदरास से मदरास में अधियार जो है इन्होंने headquarter बनाती है ओके तो यह start होगा झी आपका सब्देशी मूव्मेंट का decline होना proper तरीके से अब यह तो तुम्हें पता लग गया जी कि सब्देशी मूव्मेंट का reason गया था fail होने का अब यहाँ पे देखो सारे हमने पढ़ चुके हैं सिर्फ read करेंगे यहाँ पे क्योंकि लोगों का जो है main drawback था कि सब्देशी मूव्मेंट का कि it was not able to garner the support of the mass लोगों का support नहीं ले पाया था कॉमनलिजम की भावना अंग्रेजों ने पैदा कर दे थी Muslim League बना दे थी ठीक है और प्लस यह है कि सब्देशी मूव्मेंट की जो बात थी किसानों को साथ नहीं लेके गए आम लोगों को इतना साथ नहीं लेके गए सारे लोगों को साथ नहीं लेके गए यह fail होने अब बनता था 1908 में obviously बात है इन्होंने बहुत सारी चीजों की उपर control लगाया, act बनाए public meetings नहीं होने दी और at the end जो है ban होगा ही होगा, यह point movement जो है major contribution रहा idea of nationalism में proper दरीके से हर society के लोगों को यहां पर इकठा किया सब्देशी movement and सिदी से बात है, mass politics से यहां पर होने लगे अब बात करते हैं Muslim league के उपर Muslim league के उपर बताओ, इसको continue करें Muslim league से लखना हो, pact जा next lecture में समझना है जल्दी से जल्दी बताओ क्योंकि Muslim league अरे कहां गया है Muslim league एक अलग topic भी है अगर आपको लगता है कि यहां तक ही पढ़ें तो हम यहां तक इसको over कर सकते हैं नहीं तो next lecture में देख सकते हैं क्योंकि extremist space खतम हो चुका है आपे अब स्टार्ट होगा Muslim league Muslim league से लखनाओ pact पढ़ सकते हैं बताओ अगली क्लास Muslim league और लखनाओ pact तक लेगे जलें बताओ जी हाँ ठीक है चलिए तो Muslim league को next lecture में continue करेंगे क्योंकि बहुत बड़ा lecture बन जाएगा अभी क्योंकि ये lecture जो है ना अभी भी दो घंटे का पढ़ा है क्योंकि मैं टिकूंगा तो नहीं तुम्हें पता है मैं तो घुसूंगा उसके अंदर topics में मुझे लगा था कि मैं पढ़ा दूँगा दो घंटे में बट ये एक complex lecture बन चुका है complex मतलब बहुत बड़ा lecture बन चुका है तो इसको absorb भी तो करना है सिर्फ में से सुनना ही नहीं है ना पढ़ना भी तो है घर पे जागे तुम लोग होने तो अच्छे से पढ़ना इस चीज़ को ठीक है तो करेंगे जी next class करेंगे Muslim League से लेके लखनाव पक्त की फिर उसके बाद discuss करेंगे revolutionary phase और फिर गांदे नीरा फिर उसके बाद independence तक चलेंगे ऐसे ओके तो ये ध्यान रखना तो आज जो topic है हमारा topic है Muslim League इससे पहले हमने 1857 discuss कर लिया इससे पहले हमने जो है INC discuss कर लिया और ये modest extremist phase discuss कर लिया हमने जिसमें हमने Bengal partition सब्देशी movement वगरा discuss किये थे और मैंने आप लोगों को बताया था कि हम अगला topic हम start करेंगे वो करेंगे Muslim League का अब ये Muslim League का जो समय है जो मैं आज के particular lecture में लेने वाला हूँ वो 1906 से 1916 तक का समय है अब question यहाँ पर ये आता है कि यह moderate भी थे extremist भी थे तो actually इन्होंने किया क्या ऐसा actually इन्होंने काम ऐसे क्या किये कि उसके बाद जो है ये Muslim League कहां से बीच में आगी मतलब I.N.C. चल रही थी है Muslim League बीच में कहां से आगी तो तुम लोगों को मैंने पहले बताया था कि ऐसे ही जिस तरीके से इन्होंने I.N.C. के जे देखे जो भी आपके classes के जो link है जा आपकी videos है वो सारी के सारी उसमें है हमारी playlist बनी हुई है spectrum वाली उसमे playlist में जाओ ना playlist में आपको देखने को मिलेगा और मैंने telegram channel के उपर भी सारी playlist दे रखी है तो मुझे नहीं पता आप लोग उनको देखते हो या नहीं देखते हो तो lecture पे आ जाओ end में बात करेंगे कहां पे है कैसे है वो भी मैं YouTube पे दिखा दूँगा आपको ठीक है तो start करते हैं पहले session start करते हैं otherwise हमारी कहानी अदूरी रह जाएगी और हम अदूरी कहानी नहीं करना चाते हैं हम पूरी कहानी करना चाते हैं ओ बनाने का मुद्दा गया था कि हां भाई अगर तुम्हारा कोई issue हो safety valve की जो इन्होंने बात करी थी कि कभी कोई तुम्हारा issue हो देश में तो आप हम से discuss कर सकते हैं ठीक है हम आपको कुछ rights दे देंगे ठीक है जी दे दो दे दो rights दे दो हमें दे दो बहुत बढ़ी आए हमें rights दे दो मिल जाएंगे अच्छी बात है ठीक है फिर उसके बात जो है इन्होंने बात करी थी कि हां मतलब जैसे जैसे इनको लगा कि इन्होंने कांग्रस ने जो है अपनी demands increase करने स्टार्ट कर दी पत्ता कट पत्ता कट करने का मतलब borders और extremist में डिवाइड कर दिया अब कहा नहीं यहां पर मुस्लिम लीग की भी यह आगी है कि देश में nationalism की भावना बढ़ रही है पहले तो बेंगॉल पार्टिशन करवा कि हिंदू मुसल्मान को तोड़ने की बात करी क्लास ट्रगल क्लास और community को डिवाइड करने की बात करी फिर यह मुस्लिम लीग को क्यों बना आपको पूरे तरीके से चीज़े प्रोवाइड नहीं करी जाती जिस तरीके से इनको मिल रही है तो मतलब उंगली लगाई और मुसलिम लीग बना दी जैसे INC के साथ हुआ वैसे ही इनों ने किसके साथ कर दिया मुसलिम लीग के साथ पहले तो आओ जी आओ भगत पूरी प्रोवाइड किये जाएंगे उसके बाद जो है राइट्स आपको मिलगे उसके बाद जो है आप लोगों को प्रॉपर तरीके से राइट्स मिलगे फिर आपके एनुल सेशन्स चलेंगे आपकी डिमांड के उपर बात करी जाएगी फिर हम आगे जाके कुछ बात करेंगे लेकिन बात क्या होती है। मैं इनी शॉट बताता हूँ फिर आपको पूरी लेक्चर में हम स्टार्ड करेंगे। फिर बात कहां पर आती है। क्या चीजे आती हैं। कहां पर ये बाते आके रुकती है। ये annual sessions होते हैं, ये हमें हिंदो और मुसलमाण divide करने की बात करते हैं, separate electorate देने की बात करते हैं चलो जी दे दिये separate electorate भी इन्होंने दे दिये फिर उसके बाद दिल्ली दरबाद सजाते हैं और capital shift करने की बात करते हैं करदी जी फिर उसके बाद जो है ये तरकिश सुल्तान जो के Muslims head है खलीफा जिसे कहते हैं उनको उनकी seat से हटा देते हैं कि कोई नाम की चीज नहीं है कोई कुछ नहीं है ऐसा हम ही सब कुछ हैं जब खलीफा को हटाते हैं तो dad means setback इसको लगेगा Muslim League को लगेगा अब ये Muslim League को setback लगता है तो ये आपस में फिर कठे होते हैं कौन ये INC और Muslim League now pact की बारे में अगर हम बात करें ठीक है और इसी के चलते चल support दिखाया कि हाँ हम आपके साथ हैं moderate चाते थे कि हाँ चलो जी कुछ power मिल जाएंगी extremist चाते थे नहीं हमें self governance मिल जाएगा जो उस तेम पर revolutionary phase चल रहा था कि वो चाते थे कि हाँ यार ये तो right time है इनके मारो अभी क्योंकि ये बाकी विदेशों में मतलब अटके पड़े ह हैं अब इनको मारो और एर्दन देश को आजाद परो हर बंदे का अपना-पना अलग मोटिव चल रहा था तो जो आज के इस lecture में हमने समझना है और इस lecture में हम proper तरीकी से detailed way में ठीक है हम discuss करेंगे proper तरीकी से muslim league के बारे में हम discuss करेंगे home rule league के बारे में proper तरीके से क्या impact आ समझता है तो ध्यान से समझ के इस सारी कहानी को आज के lecture की कहानी को समझना पढ़ना और आप लोगों को एक अलग तरीके की knowledge आपको मिलेगी जो आप चीज़े पढ़ तो लेते हैं लेकिन काफी चीजों से वंचित रह जाते हैं वो वंचित रहने का मतलब क्या है कि काफी चीज़े आप ऐसी कर जाते हैं कि हाँ बढ़ तो ली लेकिन हमने उसको implement नहीं किया पहले क्या होता था कि जिस सरीके से questions आते थे ना उपर उपर से आते थे अच्छा है ये ठीक है ये ठीक है ये कब बना ये ठीक है बस कहानी खता लेकिन अब उस तरीके की चीज़े नहीं है हमने कि internal कहानिया कहां पे छुपी हुई थी internal कहानिया वो चाहता क्या है internal कहानियों में actually है क्या चीज़ static तो पढ़ना ही पढ़ना है लेकिन internal चीज़ हमें पढ़नी है तो आज इस lecture को start करेंगे और इस class को लेके आ रहा हूं मैं मेरा नाम है dr. विपन गोल हम discuss करेंगे 1906 से 1916 का समय तो चलिए जी start करते हैं यहाँ पे अब हम बात करेंगे Muslim League के बारे में तो Muslim League की जो formation होती है 1906 म में भी समझा था ठीक है प्रीविस लेक्चर में भी समझा था और साथ के साथ अभी भी हमने कहाने डिसकस करी मैं आपको एक चीज़ बताता हूं क्योंकि अब जो questions आते हैं आपको बहुत ही analytical point of view question आते हैं तो जिसके कारण हमें एक slide से पहले मैं आपको क्या करूंगा slides समझ के चलना देखेजी they conducted the annual session and put their demands to the British government जैसे INC हर साल अपना effort लगाती थी हर साल मिलते थे लोग तो ऐसी ही ये हर साल मिलेगी और अपनी demands जो हैं अंगरेजों के सामने रखेगी इनकी जो सबसे बड़ी achievement थी सबसे पहली achievement थी वो ये थी कि हाँ अब ये भी election में participate कर सकते हैं इनके लोग जो हैं इनके लोग मतलब Muslim people जो हैं वो इनको चुनेंगे हिंदू हिंदू को वोट करेगा मुसलिम मुसलिम को वोट करेगा और ये achievement इन्होंने हासिल कब करी मॉरले मिंटो रिफॉर्म में जिसे हम जो है 1909 का act भी कहते हैं मॉरले यहां पे कौन है ये secretary of the state है मिंटो यहां पे कौन है governor general vice right देखने को में मिलता है its original political goal was to define and advance the Indian Muslim civil right जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि हम आपको rights दे रहे हैं कुछ और चीज़ नहीं दे रहे हैं INC के होते होते आपको कुछ नहीं मिलने वाला हम तो आपके चहीते हैं अंग्रेज इनको कह रहे हैं कि हम तो आपके चहीते हैं हम आपको rights दे रहे हैं that means कौन से civil right दे रहे हैं कि हाँ आपकी बे पहचान बने आप भी जो है voting कर सकें आप भी जो है election लड़ सकें हिंदू हिंदू को vote करेगा मुसलिम मुसलिम को vote करेगा यह main इन्होंने propaganda यहाँ पर इन्होंने मुसलिम लोगों के दिमाग में लेके आए ठीक है it mainly represented the landed and the commercial muslim landed का मतलब जिनके पास जमीने हैं commercial का मतलब यह है जो business करते है muslim people interest of the united province जो की उत्तर प्रदेश वाला इलाका है उसके लोगों का ही interest इन्होंने शो किया बड़ा important point आई यह कि यहाँ पे जो interest शो हो रहा है सारी community का शो नहीं हो रहा यह उन लोगों का शो हो रहा है जिनके पास जमीने हैं land वाले हैं जा फिर वो commercial muslim है जाने कि sale purchase जाने कि business में involved है उन लोगों का interest यहाँ पे शो हो रहा है जो daddy is in the muslim league में अब यहाँ पे जो है establishment कैसे होती है आगा खान और Lord Minto की meeting होती है आपकी शिमला में और यह होती है किस दिन 3 October 1906 में और इसमें initiative लगता है किस चीज़ का Muslim league का तो 3 October को पहली meeting जब इन्होंने बात करी कि हाँ हम Muslim league बनाना चाते हैं आगा खान और Lord Minto के बीच में होती है लेकिन यह discussions होती रहती है और discussion होते होते 30 December 1906 में आपकी All India Muslim league जो है बन जाती है नवाब Salimullah Khan of Dhaka आगा खान और सर सयद एमद खान जो है इसको start करते हैं लेकिन the main person is Salimullah Khan of Dhaka This is very very important point clear याद रखना Muslim league president was सयद इमाम in 1908 1908 में Muslim league के जो आपके president थे वो थे सयद इमाम जहां पे इन्होंने demand किया separate electorate ये separate electorate का मतलब क्या है separate electorate का मतलब वो ही है हिंदू हिंदू vote Muslim Muslim को इन दा अमिरिस्टर पंजाब सेशन अब यहां पे कहाने समझों जी कहानी क्या हुई कहानी क्या हुई वो समझों जैसे हमने बात करी starting में बात करी कि Muslim league बनना कब start हुआ तीन अक्तूबर को meeting बैठी इसके बीच में आगा खान के बीच में और लॉड मिंटो के बीच में इन्होंने बोला कि हम Muslim league बनाना चाते हैं बना लो जी ठीक है और बनाई क्या 30 दिसंबर 1906 को आपकी ये Muslim league बन जाती है नवाब सलीमुल्ला खान ओफ धाका वाज़ा में पर्सन सयद इमाम और सर सयद एहमद खान ये में पर्सन है ये Muslim league बनाने का में अब्जेक्टिव क्या है कि हम आपको civil right प्रोवाइड करना चाते हैं और at the end ये उनको मिले जो के जमीन वाले लोग है जा commercial business करने वाले लोग हैं ये उनको rights मिल रहे है that is Muslims को उनको rights मिल रहे है अब यहां पे सीन क्या आ जाता है कि चलो ठीक है यार यह राइट्स मिल रहे हैं यह सब अच्छी बाते हैं बहुत अच्छी बाते हैं आपको राइट्स मिल रहे हैं आपको यह मिल रहे हैं आपको वो मिल रहे हैं बहुत अच्छी बाते हैं लेकिन यहां पे सीन क्या आ जाता है क्या कि यहाँ पे जब यह कहते हैं कि हम आप लोगों को अलग अलग चुनाव के लिए responsible है I mean कहने का मतलब हिंदू हिंदू को वोट करेगा मुस्लिम को वोट करेगा हम आपको separate electorate देंगे 1909 इसके लिए पहली बात मुस्लिम लीग ने 1908 में 1908 में अमरिस्टर सेशन चल रहा था मुस्लिम लीग का सेशन चल रहा था वहाँ पे इस चीज़ को डिमांड करते हैं कि हाँ हम आपको जो है प्रॉपर तरीके से separate electorate हम चाहते हैं और 1909 में मौरले मिंटर रिफॉर्म के चक्कर में आपके अलग अलग जो है voting rights आपको मिल जाते हैं हिंदू हिंदू मुस्लिम मुस्लिम को वोट करेगा ये आपकी बात हो जाती है और 1908 सेशन के जो प्रेजिडेंट रहते हैं मुस्लिम लीग के और वो रहते हैं सर सयद इमाम ये चीज़ आपको याद रखनी है समझ के चलना है अब उसके बाद ध्यास के समझ जीए एक मुमेंट आती है जिसे हम कहते हैं अहरर मुमेंट ये मुमेंट जो है जितने मुस्लिम नैशनलिस्ट हैं जाने के बेंगॉल में वो एम क्या करते हैं कि हाँ हमारा पार्टिसिपेशन नैशनल फीडम स्ट्रगल में भड़े और जो है ये जो है ये कहते हैं कि हाँ हम आपकी लॉयलिटी शो नहीं कर रहे हम ब्रिटिशर्स के लॉयलिटी शो नहीं कर रहे और ये मुवमेंट किसे ने लीड करी मुलाना मुहम्मद अली, हाकिम अजमल खान, मुलाना जफर अली खान और हसन इमाम एंड नजरूल हक ये लोग जो हैं ये किस मुवमेंट के साथ संबन दीता है यहां से कोशन पूछा जा सकता है कि वाट इस अमीनिंग आफ अहर मुवमेंट आप कहेंगे कि हां मुस्लिम लीग जब बनी थी उसी टाइम पे एक मुवमेंट हुई थी डैड वाज अहरर मुवमेंट और उसमें वो बात क्या कर रहे हैं कि जो मुस्लिम लोग हैं बेंगॉल के अंदर वो नैशलिजम की बात कर रहे हैं वो राष्टबाद की बात कर रहे हैं उनमें में में बरसन कोई है मुलाना मुहम्मद अली हसन इमाम ठीक है हाकिम अजमल खान मुलाना जफर और नजरूल यह main person है जो इस movement के साथ link करते हैं पॉइंट सामने में आए बस एक episode है यह that is the horror movement बीच में अब आगे बात करते हैं तो इस तरीके से Muslim League बनती है हर साल आपके sessions होते हैं यहाँ पे और meetings होती है मौरले मिन्टो reform पास किया जाता है Government of India Act 1909 भी कहते हैं Indian Council Act 1909 के नाम से भी जानते हैं जिसे मैंने आपको पहले बताया था जो मौरले है यह Secretary of the State है और London में बैठते हैं यह मिन्टो 2 है जो के इंडिया के viceroy है यह आपके कैलकटा में बैठते हैं अब यह कैलकटा में इसलिए दिल्ली इसलिए नहीं क्योंकि उस त्रेम पे अभी तक capital हमारी कैलकटा है तो कैलकटा में बैठेंगे बाद में आपकी capital shift होगी तो दिल्ली में आएंगे अब यहाँ पे देखे जी यह बड़ा important point है यह बड़े important point है यह समने वाले point है आपके यहाँ पे अब बात यह है कि 9009 का act separate electorate की जो बात करी यह ऐसी थोड़ा आ गई दिमाग में हाँ जी बैठें है सुबह उठे अंग्रेज उठे आँखों को आँके मली और उनको कह दिया कि हाँ भई हम आपको separate electorate दे रहे हैं ना उस time देश में ऐसा कुछ चल रहा था जिससे अंग्रेजों को डर था जिस तरीके से इन्होंने बेंगावल partition किया उसी तरीके से यह अब देश को और भी divide करना चाहते थे Muslim को एक अलग identity देना चाहते थे उस time पे देश में extremism जाने के जो गरम दल वाले लोग है वीडी सावर कर जीडी सावर कर ठीक है ये लाल बाल पाल लाल अलाज पत रहे बालक इंगदर तिलग विपिंच अंदर पॉल इनकी जो चीजें हैं इनकी जो बातें हैं देश में अलग लेवल पे फैल रही है तो इनको रोकना बनता था तो जो rising extremism है वो अच्छा नहीं था अंग्रीजी सरकार के लिए तो इनको ये 1909 का एक्ट इसलिए पास किया गया कि हम वैसे तो डिवाइड कर नहीं सकते अब करके भी देख लिया हमने बेंगौल पार्टिशन करके भी देख लिया दोग तो युनाइट हो गए nationalism की बावना बढ़ने लगे इसलिए हम क्या कर रहे हैं separate electorate दे रहे हैं ठीक है जी दे पास किया और उसके बाद जो है इंचे नंबर कम करी जा रहा है तो ऐसी पॉलिसी जो है हमारे देश के हित में नहीं थी और जिसके कारण ये आपका 1909 का एक्ट पास हुआ 1906 में शीमला डेपूटिशन ये जो हमने अभी डिस्कस किया था अभी हमने डिस्कस किया था आगा खान मिंटों के साथ मिलते हैं separate electorate की बात होती है अब जहां रखना शीमला डेपूटिशन में पहली बार बात होती है 3 अक्टूबर 1906 में फिर उसके बाद 1908 में 1908 में ये separate electorate की डिमांड करते हैं जब आपके सयद इमाम जो है आपके प्रेजिजेंट थे separate electorate यहां पे बात आता है 3 अक्टूबर को जो शीमला डेपूटिशन होते हैं आगा खान मिलते हैं और 30 अक्टूबर 30 अक्टूबर 1906 को आपकी जो है All India Muslim League जो है बन जाती है और ये 1908 में separate electorate की डिमांड करते हैं सयद इमाम समझ मैं है ये कहानी आपके सिमाग में होनी चाहिए अब इस एक्ट की important provisions क्या थी सबसे बड़ी important provision तो आपके सामने ही है वो क्या that is separate electorate वाली बात ही ठीक है वो क्या था the important provision क्या है the principle of election to the council was legally recognized अब जो election होंगे वो legally recognize किये गए पहली बार ध्यान से समझे legally recognize किये गए election की बात याई क्योंकि अभी बात क्या करी हिंदू हिंदू को vote करेगा Muslim को vote करेगा तो पहली बार election को legally recognize किया गया दूसरी बार communal representation की बात आई सबसे पहली बार हिंदू मुस्लम की हिंदू मुस्लमान की बात आई यहाँ पे separate electorate को जो है provide किया गया Muslim लोगों को provide किया गया और यह electorate जो है यह class और community की उपर based हो गया कि हाँ जो landed class है landed मतलब जिसके पास जमीने हैं और जिनके पास commercial business है तो वो Muslim लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं community पे कैसे divide हो गया हिंदू मुस्लिम हो गया class divide कर दी upper class lower class वाली बात कर दी तो Muslim में भी आगे division कर दी इन्होंने तो Muslim लोगों को separate electorate मिला था तो उनमें भी किसको मिला पढ़े लिखे लोगों को business वाले लोगों को class community की उपर divide किया इन्होंने जैसे इन्होंने INC में बात की थी INC में पहली बार क्या आये थे moderates आये और वो moderates क्या थे पढ़े लिखे इंसान थे upper middle educated class तो यहां पे भी जब इन्होंने separate electorate की देने की बात करी तो यहां पे भी वो बात क्या कर रहे है landed और plus commercial Muslims को जो है चीज प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं तो इसी रही यह जो divide हुआ separate electorate का divide हुआ यह class और community की उपर division हो रही है rather than else कुछ भी और चीज नहीं है class और community की उपर विवाजन हो रहा है यहां पे अब बात करते हैं Minto Morale Reform of 1909 Government of India Act of 1909 Indian Council Act 1909 जैसे अभी अपने बात करी थी हमने बात क्या करी थी यहां पे कि यहां पे पहली बात जो है election को legally recognize किया गया था अब यह जो legally recognize का मतलब यह है कि यहां पे जो आपके elected members है Imperial Legislative Council में और Provincial Legislative Council में इन लोगों को increase किया जाएगा जहां से समयना है यह चीज़ हमने बात करी कि legally recognize किया गया जब legally recognize किया गया तो इसका मतलब Imperial Legislative Council और Provincial Legislative Council में members को increase किया जाएगा यहाँ पे अब यहाँ पे जो यह लोग होंगे यह ऐसा नहीं है डिरेक्ट इलेक्शन होगा यह होगा आपका इंडिरेक्ट इलेक्शन होगा यह इंडिरेक्ट इलेक्शन में कैसे होंगे जो लोकल बॉडिज है जैसे आज आज हमारी पंचायत और मुंसिपलिटी है पंचाय यहां पे legally recognize तो किया गया लेकिन यहां पे आपके अभी भी जो है indirectly method से हम बात कर रहे हैं यह चीज ध्या रखना अभी भी हम बात कर रहे हैं indirect elections की बात कर रहे हैं यहां पे चुने होए लोग आगे चुनेंगे कहने का मतलब यह है जब हमने elections को recognize किया गया तो imperial legislative council और आपकी provincial legislative council में members को increase करने की जब हमने बात करी तो यहां पे बात क्या हुई कि जो local body वाले लोग हैं वो आगे चुनेंगे कि इसको provincial वालों को provincial वाले आगे चुनेंगे कि इसको imperial वालों को I mean central वालों को चुनेंगे तो indirect elections हो गया separate electorate जो है Muslims को representation in the excess of the strength of their population यहां पे separate electorate देने की यहां पे बात कर दे हिंदू हिंदू मुस्लिम वाली बाते कर दे मिने जैसे आपको बताया Muslim में भी किसको landed class जिनके पास जमीने हैं और commercial वाले लोगों को clear तो यही दिक्कत आई आगे जाके देखो सीरी सी बात है यहां पे जो powers है वो बढ़ा दी गई आप powers बढ़ाने का मतलब यह नहीं है कि आप कुछ भी कर सकते हैं ना ऐसा नहीं है आप जो है resolutions पास कर सकते हैं लेकिन यह resolution जो होंगे वो accepted भी हो सकते हैं यह not accepted भी हो सकते हैं आप question पूछ भी सकते हैं लेकिन एक चीज धिया रखना है यहां पे आप जो है vote separate items इंदा budget कहने का मतलब budget के अंदर जैसे budget है budget के अंदर 10 चीज़े हैं तो आप उसमें separate एक दो त दिधान रखना है बड़ी important चीज़ है कि यहां पे as a whole budget को आप जो है vote नहीं कर सकते हैं आपकी power यहां पे बढ़ाई गई लेकिन power बढ़ाने का मतलब क्या है कि आप किसी मुद्दे के उपर बात कर सकते हैं resolution पास कर सकते हैं discussions कर सकते हैं point 7 में लेकिन आप जो budget भी discussion होगा उसके मुद्दों के जो उनके मुद्दे हैं अंदर उनके उपर discussion करके आप उसमें vote कर सकते हैं लेकिन आप कहें कि हाँ budget 500 क्रोड का budget है तो 500 क्रोड के उपर आप vote कर सकते हैं वो नहीं आप कर सकते हैं 500 क्रोड के अंदर आपने 10 चीज़े हैं 50-50 क्रोड की तो 50-50 क्रोड की उपर discussion कर सकते हैं वोट कर सकते हैं लेकिन 500 कुरोड की उपर total pay vote नहीं कर सकते हैं ये इनका मुद्दा है तो यहाँ पर हमें ये आपके moral elementary form में ये चीज़े हमें मिली है अब बात यहाँ पर यह है एक इंडियन्स को appoint गया गया पहली बार जिनका नाम था SP SINA और ये 99-09 में यहाँ पर आपके चुने गए तो देखो CDC बात यहाँ पर यह आगी है जो 1909 का आपका separate electorate था यहाँ पर mainly बात क्या करी गई थी यहाँ पर जो legislative council है वहाँ पर लोगों को increase किया गया और वो भी provinces में भी और सेंटर में भी provinces वालों को कौन चुनेगा लोल goal body चुनेगी local body चुनेगी provinces वालों को प्रोविंस वाली लोग चुनेगे किसको Center वालों को that means indirect elections की यहाँ पर बात करेगी जब indirect elections की यहाँ पर बात करेगी तो obviously बात है यहाँ पर जो power है वो धिरी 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 बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी यहां पे आप पूछ सकते हैं कोई भी question पूछ सकते हैं discussion कर सकते हैं vote पूरे budget को नहीं कर सकते उसकी individual चीजों को आप vote कर सकते हैं यह बात कर रहा है और यहां पे पहला Indian SP सिना जी जो है पहले इंडियन यहां पे आपके बैटे थे council के अंदर पॉइंट समझे में आया यहां पे यहां से समझे है introduction of the elective principle let the groundwork for the parliamentary system in India reforms did not address the demand for self-government as demanded by the India यहां पे ध्यां समझे elective principle यहां पे कहने का मतलब यह है कि यहां पे आप लोगों को अगर आप चुन रहे हैं तो यहीं से हमें idea मिल जाता है कि इसका जो आज हमारे भारत देश में parliamentary system है जैसे आज हमारे देश में parliamentary system है इसके जो seeds हैं यहीं पे ही बोए जाते हैं यहां पे तो this is very important दूसरी बात अगर हम करते हैं कि इनोंने कभी भी जो है self-government जाने कि आप अपना session करें जा लोग कह रहे हैं इंडियन्स को कहें इंडियन्स को कहा जाए कि यहां आप अपना rule regulation करें वो यहां पे बात नहीं करी गई रूल regulation करने वाले हम ही हैं जाने यह अंग्रेज हैं यहां पे self-government की कोई बात नहीं करी गई हां आपको अंदर बिठाया discussion करी members बढ़ाये यह सब बाते होगी लेकिन आपको self-rule की बात नहीं करी गई यहां पे द्यान से समझेए मैंने क्या बोला था कि यहां पे अगेन जब आपको बोला गया कि आप vote कर सकते हैं वो vote आप कैसे कर सकते हैं क्लास अपकर क्लास लोर क्लास वाली बाते होगी मुस्लिम्स में रिपर्जेंटेशन दी लैंडेड और इसको जो आपके बिजनस करते हैं कमर्शिल वाले लोगों को तो यहां पे रिपर्जेंटेशन वोट करने का भी यदिकार उनको ही है पहले INC में भी यही प्रवाइड किया था इन्होंने अपर एजुगेटेड मिडल क्लास भई ठीक है और यहां पे भी वोई डिवाइड कर रहे हैं अब तो और भी काम हो गया हिंदू मुस्लिमान कर दिया तो कॉमुनिटी भी डिवाइड कर दिया इन्होंने पॉइंट सामन में आया तो यह आपकी जो है narrow franchise की बात हो रही थी यहां पे ऐसा नहीं था कि पूरा देश वोट कर रहा है ऐसा नहीं हुआ यहां पे पॉइंट सामन में आप पॉइंट सामन में आप लोगों को तो यह चीज धियान रखना है और यहां पे the separate electorate was the most detrimental step which aimed at dividing the national strength also the lower income qualification for muslim created a mistrust between the communities जैसे मैंने तुम्हें बताया कि इन्हों ने क्या किया कि इन्हों ने बोला landed and commercial muslims की बात करी ठीक है कि जो पड़े लिखे हैं पैसा वाले लोग muslim लोग है उनको इन्होंने representation दे दी तो मतलब जो lower वाले हैं उनको तो कुछ providing किया तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपने divide कर दिया muslim को भी आगे divide कर दिया separate electorate hindu muslimान तो किये किया उसके बाद में भी आपने muslim में divide कर दिया upper class lower class नों divide कर दिया जो lower income वाले लोग हैं जब qualification वाले लोग हैं तो उनमें अपने ही अपने ही लोगों के लिए upper muslims के लिए क्या होगा भेदभाव होना start हो जाएगा और वो भेदभावी जो है आगे mistrust create करेगा between the communities क्योंकि आपको देखने को मिलेगा INC में भी यही हुआ अब यह Muslim League में भी यही कर रहे हैं और जो हम समझ नहीं पा रहे हैं पॉइंट सामने में यह यह चीज दिया रखता है यहां पे budget put note भी voted upon जैसे मैंने आपको बताया था कि budget के उपर आप पूरा vote नहीं कर सकते आप उनकी provisions के उपर vote कर सकते हैं no real responsibility was considered मतलब आपकी कोई real responsibility यहां पे आपको बताया नहीं गई आपकी actually responsibility क्या है अगर members को increase किया जा रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपको सारी चीज़े provide कर दी लेकिन आपकी real responsibility क्या है यह नहीं बताया इन्होंने आपको यह बता दिया हाँ आप resolution pass करो question पूछ सकते हो जितने बर्जी पूछो supplementary question पूछो जितने भी budget के अंदर चीज़े हैं उसके उपर आप vote करो लेकिन बुरे budget को आप vote नहीं कर सकते तो at the end of scene क्या हुआ हमें पता ही नहीं हमें करना क्या है separate electorate दे दिया हिंदू-Musliman कर दिया बिठा दिया कर दिया ये हो गया वो हो गया लेकिन actually हमारा काम क्या है ये हमें बताया ही नहीं अगर आप हिंदू-Musliman करके हमें communal representation दे भी रहे हो तो actually हमारा काम क्या वो तो बता तो ये भी नहीं बताया इन्होंने जैसे में नहीं बताया लोकल वाले प्रोविंशल वालों को चुनेंगे प्रोविंशल वाले आपके सेंटर वालों को चुनेंगे ये हमें बात करी थी तो ये सारी की सारी चीज़े मौरले मिंटो रिफॉर्म में देखने को में मिल रही है अब बात यहां पने से समझते है, मौरले में जो मिंटोर रिफॉम का इंपक्र पड़ा नेशलिजम के ऊपर राष्टवाद की उपर क्या फरक पड़ने वाला है? अब जहां से समझे? अब राश्टरवाद क्या है कि भाई पूरा देश की बाते कर रहे हैं हिंदू-मुस्लिम लोग जो है वो देश की बाते कर रहे हैं अब nationalism के ऊपर क्या impact पड़ा हिंदू-मुस्लमान करने पे वो point समय से हैं separate electorate created the new problem for the national politics. It created a permanent political barrier to the unity of the Hindus and the Muslims. At the same time, different communities claim such privileges as Sikhs and Dalit. Appeasement of the small section created the division among the nationalists. अब ध्यान समझे जब इन्होंने हमें divide किया हिंदू-मुस्लमान वाली बाते करें अब जब हिंदू-मुस्लमान वाली बाते हुई separate electorate की बाते हुई तो पूरे देश में भी यही बाते होंगे. Sikhs लोग खड़े होंगे और आपके दलित लोग खड़े होंगे. आपके और different communities खड़ी होंगी. हमें भी representation चाहिए. जैसे इन लोगों को चुना के तुम लोगोंने अंदर बिठाया है तो हमें भी बिठाओ. तो add and जो हमारा political barrier है वो बन जाएगा. इसका मतलब क्या है कि मुझे भी बिठाओ अंदर जाके मैं भी देखना चाता हूँ अंदर क्या हो र अब सारे धर्मों के लोग भी आएंगे, सारे communities के लोग भी आएंगे तो ये nationalism की जो भावना है यहां पे हमारी खतम होनी स्टार्ट होगी. मतलब तूटनी स्टार्ट होगी जो अंग्रेज चाहते थे जो अंग्रेज चाहते थे और वो उसमें सफल हो रही हैं. दूसरा, the failure of reforms to fulfill the aspiration of the Indians, nationalists realized that popular pressure was required to attain the concession from the government. अब देखे जी क्या होता है, जैसे INC और Muslim League, ये दोनों जब इकठे थे, जा दोनों एक साथ मिलके काम कर रहे थे, जो सबसे पहली बार काम हो रहा था, तो क्या होता था, कि कुछ भी demand होती थी थी ना, जैसे let's suppose, मैंने कहा कि, मैंने INC को सर ये चाहिए, ठीक है ना, ये चाहिए, तो दस लोगों ने और बोला, सर ये चाहिए, तो क्या होता था, INC या Muslim League, क्या करती थी, पूरी की पूरी बाते रखके अपना काम निकलवा लेती थी अंगरेजों से, लेकिन अब क्या हो गया, अब जब आपने हिंदु-मुस्लम खतम, अब आप collective approach से काम ही नहीं कर सकते, तो इसका मतलब क्या है, तेरी बाते तेरे पास रहगी, तेरी बाते तेरे पास रहगी, मेरी बाते मेरे पास रहगी, तुम्हारे बाते तुम्हारे पास रहगी, तो यहाँ पे जो हम लोगों की बाते करते थे, देश की बाते करते नहीं वो क्यों नहीं पहुंची आपस में लड़-लड़ के मर गए पॉइंट समय में आर वो ही यह चाहते थे डिवाइडन रूल ली ही चाहते थे और डिवाइडन रूल देखो तुमारे सामने हो रहा है इसी कारण हमारे भारदेश में होम रूल लीग की बात करी गई थी जो हम आगे बढ़ेंगे और होम रूल मुवमेंट केम एज रिप्लाई टू दा रिफॉर्म यह पूछा जा सकता है तुमसे कि अच्छा यह बताईए ठीक है इन्होंने डिवाइड कर दिया सब कुछ कर दिया जो यह होम रूल लिग आई यह किसके रिस्पॉंस में आई यह आई आई आपके इंडियन काउंसिलेक्ट 1909 के रिस्पॉंस में मौरले मिंटर रिफॉर्म के रिस्पॉंस में separate electorate के response में ये movement आती है आगे home ruling, this is super important point मैं आपको एक चीज बता दूँ, अगर आप state PCS, UPSC exam की अपतियारी कर रहे हैं तो आप भूल जाएए कि आपको सीधा सीधा question आएगा home ruling किसने start करी, ये morality reform में separate electorate दिया गया अब नहीं आएंगे question, अब आपको analytical work आएगा तो ध्यान से समझ के चलना कि अगर आपसे पूछा कि अंग्रेजों ने तो ये कर दिया, इसके response में इंडियन्स ने क्या किया, तो वो home rule league आपका response था इन reforms के against, clear, the movement gathered support from the most of the nationalists including the zinnah, यहाँ पे इस movement, जो home rule movement है actually home rule movement ये reply तो आया, लेकिन यहाँ पे सारे लोगों ने इनका support क्यों किया क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बात किस चीज की करे थी, self government की बात करे थी क्योंकि इन्होंने बात क्या करे थी, self government की, इन्होंने बात करे थी, सुराज की बात करे थी क्योंकि बालगंगद तिलग जी यहां पे आके कहते है स्वराज is my birthright and I shall have it मतलब भई स्वराज मेरा जनम से ददिकार है और इसको मैं लेके रहूँ का तो यही बाती यहां पे हो रही है तो स्वराज की बाते हो रही है self government की यहां पे बाते हो रही है तो add and यहां पे देश के अंदर एक fresh elections की बात हो रही है दोबारा से यहां पे the home rule movement gave a fresh direction to the freedom struggle the power of the struggle was now to be in the hands of masses who were to play an important role during the gandhian phase this is the important one morale minto reform का response home rule league home rule league का आगे response क्या जो gandhian phase चलेगा non-corporation movement चलेगी यह आगे जो movement चलेगी gandhian era चलेगा तो यह ध्यान से समझने वाला point है यह पूरा का पूरा जो चीज है कहानी कहां पे जुड़गी यह कहानी ऐसे जुड़ रही है ध्यान से समझो Bengal partition हुआ फिर सदेशी movement start हुई Muslim league बनाई गई Muslim league के बाद जो है सूरत विवाजन हुआ सूरत विवाजन के बाद जो है आपका separate electorate की बात करी गई separate electorate के बाद जो 1909 वाला जो point हुआ उसके बाद इसके response में हमने home rule league चलाई home rule league जो है आगे continuation चली गांधिन एरा को और गांधिन एरा में actually किस चीज़ को non corporation movement को आगे lead कर रही है यह तो यह पूरा का पूरा response ऐसे चल रहा है यह ध्यान रखना अब इसमें और चीज़े मत गुसाना कि हाँ यह कुछ और चीज़े मत गुसाना यह कहानी actually यह चल रही है अंग्रेजों ने क्या किया हमने क्या किया हमने क्या किया अंग्रेजों ने आगे क्या किया ये कहानी इस तरीके से चल रही है यहाँ पे कि हाँ अंग्रेज हमें कुछ कर रहे है उनके response में हम उसको क्या करके दिखा रहे है तो ये कहानी ऐसे चल रही है ये जहां रखना कि हाँ एक गांधियन फेस तक ये चीज़े लेके चलेंगे हम ऐसे ओके तो आगे बढ़ते हैं अब क्या हुआ अब क्या हुआ अब ये हुआ कि भाई जब आपको मौरले मिंटो रिफों में सेपरेट एलेक्पोरेट दे दिये गए जब सेपरेट एलेक्पोरेट दे दिये गए ना तो दिल्ली दरबार सजाया गया 1911 का ये 1911 का दिल्ली दरबार सजाया क्यों गया ये इसलिए सजाया गया क्योंकि जो George V है राजा King George V और उनकी wife Mary हमारे भारत देश में आ रहे हैं जब ये भारत देश में आएंगे तो obviously बात है जब दिल्ली आएंगे तो दिल्ली को सजाया जाएगा ये जो George V और Queen Mary है ये इतना खुश हुए दिल्ली को देखके उनको लगा कि स्वर्ग में आ गए है तो इन्होंने क्या कर रहे हो तुम Bengal Partition करिया रहे हो Bengal Partition Cancel अब तुम ऐसे करो कलकत्ता से Capital Shift कर दो दिल्ली में Capital Shift कर दो और ये सब कुछ Cancel कर दो ये तुम Bengal Partition बगरा जो करिया आ रहे है ठीक है और ये जो दिल्ली दरवार सजाया गया था 12 दिसंबर 1911 को सजाया गया था 1911 में एक कमैटी बैटी थी अरुंडेल कमैटी इस वेरी वेरी इंपोर्टन अरुंडेल कमैटी बैटी थी जिसके रिस्पॉंस ये इनकम में क्या था में एम वाज़ा Capital Transfer वो दिल्ली Capital Shift करी थी कल इस इंपोर्टन ओटी थी अब उस टाइम पर जो गवर्नर जनरल वासराय है वो कौन है Lord Harding फैकेंड आपके जो है गवर्नर जनरल वासराय होते हैं उस टाइम पर जब बैंगॉल पार्टिशन होता है और एक कलकता से दिल्ली Capital Shift हो जाती है आपकी 1911 में Coronation दरबार जो George V का और दिल्ली में होता है ये भी 1911 में होता है और Annulment of the Bengal Partition जाने कि बेंगॉल Partition आपकी यहाँ पे cancel कर दी जाती है और Hindu महासभा यहाँ पे set up होती है 1915 में clear और Bannara Sindhu University जो बनती है आपकी 1916 में बनती है यह सारा काम किसके टाइम पे होता है यह आपके Lord Harding Second जो आपके Governor General Viceroy है इनके टाइम पे देखने को हमें मिलता है यह This is important point समझ में आया है आप लोगो यूगाट मैं पॉइंट यह सारी कहानिया जो है यह George Lord Harding Second के टाइम पे होती है यह सारी कहानिया इनके टाइम पे देखने को में मिलती है अब कोशन यहाँ पे यह है कि Lord Harding जो है जब Governor General Viceroy है तो इसको ही responsible माना जाएगा तो इसी लिए यहाँ पे एक बंबी फेका जाता है Lord Harding Bombing Case यह क्या है इसमें 23 दिसंबर 1912 को इनके उपर बंब फेका जाता है दो लोग बेजते हैं इनके उपर सचेंदरनास सानयाल और राश भिहारी बोस यह बंब फेक देते हैं और यहाँ पे यह दोनों सानयाल और राश भिहारी बोस यह भाग जाते हैं यहाँ से बंब फेक के अब यह तो कहानी जो है जी यह तो कहानी एक नॉर्मल कहानी थी यह कहानी तो नॉर्मल एक कहानी थी यहाँ चलो भी बंब फेक दिया यह हो गया वो हो गया ऐसे हो ठीक है अब कहानी यहाँ पे यह में नहीं लेके आएंगे पूरा world war topic ने discuss करेंगे हम discuss करेंगे world war first world war and India's response nationalist response क्या रहा अब जो first world war है आपकी 1914 से लेके 1919 तक होती है ठीक है और इसमें जो britisher है जो हमारे उपर rule कर रहे हैं वो किसके साथ ही होते हैं फ्रांस के साथ ही होते हैं Russia Russia, Russia, US, Italy और Japan के साथी होते हैं और ये किसके against war start करते हैं Germany, Austria, Hungary and Turkey के against war start करते हैं तो यहाँ पर ये कहानी ये है कि ये जो लोग हैं ये दोस्त हैं किसके अंग्रेजों के कौन France, US, Italy, Japan, Russia ये दोस्त हैं और ये against किसके हैं Germany, Austria, Hungary, Turkey के against हैं तो ये लड़ाई स्टार्ट होती है अब obviously बात है हमारे Indians का साथ चाहिए होगा क्यों हमारे लोग जनसंक्या हमारी ज़्यादा है और हमारे जो लोग हैं military में भी लगे हुए हैं army में भी लगे हुए हैं अब तीन तरीके का case यहाँ पर चलता है अब तीन तरीके के लोग हैं यहाँ पर एक को हैं moderates जो मतलब जो चाहते हैं constitution reform जाते हैं जो हमने last lecture में भी निसस किया था और यह कहते क्या है यह बढ़िया है इनको support करो यह तो हमारा यह मतलब एक राष्ट्रिया जो है matter है जाने के यह हमारी duty है कि जो हमें हमारे उपर rule कर रहा है उसको बचाना ठीक है और जैसे हम राजाओं को बचाते थे तो यह हमारे राजा हैं तो इनको बचाओ तो moderates यह कह रहे हैं extremist यह कह रहे हैं हम बचाएंगे लेकिन बदले में हमें पता यह बताओ कि हमें self rule मिलेगा यह नहीं मिलेगा क्योंकि home rule league जो मैंने आपसे बात करी थी उनका main name क्या था self rule तो यहां पे हमें सुराज मिलेगा हमें यहां पे self government मिलेगी तो यह इसके response में आ रहे हैं कि ठीक है हम आपका साथ दे देंगे अंग्रेज कहते हैं ठीक है हम आपको self government दे देंगे अब थर्ड की बात करते हैं थर्ड आते हैं revolutionaries क्रामतिकारी यह कहते हैं यह राइट टाइम है कि हां कि जो सर है जो अंग्रेजों का सर है वो तो first world level में उदर जुका पड़ा है उदर जुकाव है तो इंडे की तरफ उनको जुकाव नहीं है उनको इंडे की तरफ देखी ने रहे तो यही point है कि इनका सर काटो यहां से सर काटने का मतलब यहां भी यह है कि that means यहां पे अब हम देश को आजाद करवा सकते हैं तो यह मुद्दा बन गया यहां पे तो तीनों की अपनी अपनी बाते बन गई nationalist response यह शो हो गया कि modest चाहते क्या है कि हाँ हमें support करना चाहिए कि यह हमारी duty matter of duty है तिलग जो है extremist including तिलग यह चाहते क्या है कि हाँ हम proper तरीके से आपकी loyalty शो करेंगे लेकिन आपको बदले में self government देनी पड़ेगी revolutionaries कहते हैं कि इस opportunity को use करो और देश को आजाद करो यह कौन चाहते हैं यह revolutionaries चाहते है अब एक सिसी तिसी बात है अगर यह हमें divide ना करते अगर यह हमें divide ना करते और अगें यह हिंदू, muslim यह छोटी class, बड़ी class यह ना बनाते तो तुम्हें लगता है यह तीन तरीके की बाते हमारी खड़ी होती ना, तीन तरीके की बाते होती हम तो यही कहते कि आजाद कर आप जाह हम यहीं चाहते कि नहीं हमें इनको मतलब I mean, इनको support करना चाहिए जाह हम यह चाहते कि हाँ इनकी उपर अब attack कर दो एक बात होती, यहाँ पे तीन तरीके की बाते start हो रही है अब आपके सामने है कि इनोंने divide and rule करके हमारी opinion create करना यहाँ पे start कर दिया था तो यह तीन तरीके opinions की यहाँ पे देखने को आपको मिलती है अब यहाँ पे first world war में की अगर हम बात करते हैं and nationalist response की बात करते हैं any percent any percent जो है अपने motive सुराज्या के साथ आई वो ही आपका home rule league वाली जो बात करी है हमने उसके साथ आई और इन्होंने all इंडिया national congress and council of ministers की meeting करवाई so यह help करें in the formation of home rule league अब यहाँ पे इंडिया national congress भी सताई पड़ी है आपके all इंडिया muslim league भी सताई पड़ी है तो अब कौन करता है any percent इनको कहती है कि आप इकठे हो और हम home rule league start करते हैं home rule league का main aim क्या है self government, self rule की बात करते हैं तो यह किस ने start किया any percent ने start किया और इनोंने बात करीं Bombay election हुए 1915 में जिसमें moderates और extremists में moderates को सीटे मिली 8 out of 15 सीटे यहाँ पे मिल जाती है तो obviously बात है हर बंदे का साथ हमें important है यहाँ पे हमें muslim ने का भी साथ चाहिए हमें चाहिए moderates का भी साथ हमें चाहिए extremists का भी साथ हमें revolutionaries का भी साथ हमें तो साथ सब का चाहिए देश को आजाद करवाने में तो इसलिए इनोंने बात करी any percent ने आओ एकठे आओ और home rule इक बनाओ जो हमारा vision है जो हमारी सोच है देश को आजाद करवाने की जा देश के ऊपर self rule करने की उसको हम आगे लेके चलें ये main aim चल रहा है यहाँ अब यहाँ पे जो इंडियन्स हैं फर्स्ट वर्ल्ड वर में इतने लोगों ने participate गया 1.3 million Indian soldiers serve under the British army in the great war 5,000, 50,000 से जादा जो है उन्होंने अपनी जाने गवाई और इनके response में जो आपने देखा होगा दिल्ली में India Gate बना हुआ है India Gate के उपर काफी जो है pictures बनी हुई है और नाम भी लिखे गए है वो सारे नाम किसके लिखे गए है That is the first world war में जिनोंने अपनी जान गवाई थी उनके नाम है India Gate ना New Delhi War Memorial जो है यहां पर बना दिया जाता है उनकी याद में उनको उनर करने के लिए clear अब कोश्चन यहां पर क्या है यह इतना कोश्चन नहीं खतम होता है ठीक है INC ने यह बोल दिया Moders ने यह बोल दिया Muslim League ने यह बोल दिया और अलग अलग लोगों ने यह यह बोल दिया यह नहीं है अब मुद्दा क्या है analytical point क्या है ध्यान से समना Indian supporter of British war effort fail to see that the imperialist powers were fighting actually पता क्या है अब ध्यान से समना अब ध्यान से समना अब यहाँ पर कहानी क्या चल रही है Moders ने अपना काम बोल दिया आपने जो revolutionaries ने अपना बोल दिया extremist ने अपना बोल दिया कि हाँ हम ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे अंगरे जोगा साथ देना चाहिए नहीं देना चाहिए लेकिन actually जब यह सब काम चल रहा था यह world war one चल रही है इसमें आपके जो ब्रिटेन वाले लोग है ब्रिटेन, US, इटली, ठीक है फ्रांस, USA यह सारे देश जो है against किसके है जर्मनी, ठीक है तर्की और आपके हंगरी इन देशों के against चल रहे है अब actually हम क्या कर रहे हैं हम सोच क्या रहे हैं इंडियन क्या सोच रहे हैं कि जो अंग्रेज हैं वो हमारे लिए लड़ रहे हैं वो हमारे लिए लड़ने का मतलब क्या है वो इंडिया के लिए लड़ रहे हैं इंडियाज की जो आपने पोलोनीज बनाई है, मार्किट रिफॉर्म जो बनाई है, कोलोनीज में आप रहने लगे तो इंपिरिलिस्ट की अप्रोच जो आपने अपनाई है, तो कहने का मतलब यह है कि जो आपके आज जितने भी राज्य हैं, जितने भी स्टेट्स हैं, जितन यह क्या पता चला? यह क्या कर रहे है? ये अपना कि हाँ ये मेरी कलोनी ये मेरी कलोनी ये मेरी कलोनी ये मेरी कलोनी ये मेरा एरिया ये तेरा एरिया इसके उपर बात कर रहे हैं ये ऐसे नहीं बात करें इंडिया मतलब बिटिश इंडिया नहीं इसके उपर बात नहीं कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि अच्छा ये इसमें मैं रूल कर रहा था तो ये मेरा इलाका ये तू रूल कर रहा था तो तेरा इलाका तो इसके उपर बात चल रही है यहाँ पे इंडियन्स को ये पता लग गया इस response में point 7 में है कि इनका देश के के लिए कोई hit नहीं है इनका अपने पास hit है तो फिर दूसरी बात क्या होती है कि ये तेरा इरिया ये मेरा इरिया फिर क्या होती है कि अब हम अब तेरा इरिया तेरे पास मेरा मेरिया मेरे पास तो डैट मेंज अब हम लड़ाई नहीं करेंगे लड़ाई खतम हो रही है जो तेरे पास एरिया थे वो तेरे रहे गे मेरे पास एरिया थे मेरे पास रहे गे तो add and जो हम लड़ रहे थे जो हमारे ये modests चाह रहे थे कि हमारी duty है revolutionarys चाह रहे थे कि हाँ इनको अभी खतम कर दो, ये extremist चाह रहे थे कि हाँ भाई self rule चाहिए ये कुछ नहीं मिलने वाला ये कुछ नहीं मिलने वाला हमें तो ये कलोनी रखके बैढ़ गई ये सारे लोगों ने अपने पास कलोनी रखके बैढ़ गई अब देखो जी क्या बनता है यहां पे कहानिया Indian supporters of British war efforts failed to see that the imperialist powers were fighting precisely to safeguard their own colonies and market worldwide the allied powers to rally the colonies to their side during the war had promised them an era of democracy and self-determination after the war ये क्या कह रहे है हम आपकी लिए लड़ रहे है इस लड़ाई में हम आप हमारा साथ दो Indians को कह रहे है और अपनी colonies को कह रहे है कि हम आपको democracy और self-determination self-rule की बाते करेंगे लेकिन जैसी ही war start हो जाती है दोनों side जो है अपने propaganda को आपका expose करते हैं एक दूसरी को expose करते हैं और जैसी war खत्म होने पर आती है Paris Peace Conference जो आपकी First World War को खत्म करती है तो यहाँ पर यह होता है कि जो है कोई intention नहीं है कि वो अपनी no intentions of loosening their hold over their colonies in fact they were went to divide the colonies of banquished powers among themselves कहने का मतलब यह है कि इनका जो main aim था जैसे जब यह लड़े थे तो लड़े थे तो इन्होंने बोला कि हाँ हम अपनी colonies को बचा रहे हैं हम आपको democracy देंगे हम आपको self rule देंगे ठीक है इंडियास को लगा लिया लड़ लड़ पड़ो यहां पे हमारे इंडियास को बचाओ इंडिया को बचाने की तुम्हारी duty है तो इंडियास भी लड़ पड़े ठीक है अब बात यहां पे यह आ जाती है फिर जब एक दूसरे को expose किया दोनों ने यह USA ने UK ने दूसरे को expose किया Germany ने USA यह UK को expose किया तो उसमें पता क्या लगा तो इंका aim क्या था जो यह colonies बनी ही है जो इंकी markets है यह इस चीज को lose नहीं करना चाते बाकि जो area जिसके पास है वो अपना area अपने पास ही रखना चाता है जाने कि दूसरी colonies को exploit ही करना इंका main aim था यहां पे कोई democracy नहीं देना चाते ना कोई self determination देना चाते है ना कोई यह self rule देना चाते है यहां पे तो यह main aim था यहां पे analytical points यहां सी यह निकल के आते है तो समझ में आया तुम्हें तुम्हें समझ में आया यह कहानी चल रही है यहां पे तो ध्यान से समझने वाली बाते हैं यहां पे, ओके, आगे बात करते हैं, Home Rule League Movement, अब यह Home Rule League Movement जो है, जैसे मैं तुम्हें बताया था, Any% ने इकठा किया, Any% ने इकठा किया सब लोगों को, तो यह response है, First World War का, Any% अइरिश थियोग, Sophist, Decide for a Movement for Home Rule League, on the lines of Irish Home Rule League, जैसे Ireland में, क्य चाहती हैं, जिसके लिए इन्होंने All India Muslim League को, और आपके, जो है, INC को, इकठा करने की बाती यहां पे करी थी, और तिलग वास रेडी टू अज्यूम दा लीडर्शिप, आफ्टर हीज रिलीज इन ना 1914, री अश्योर्ड दा गवर्मेंट आफ इस लोयलिटी, मतलब यह कह पहुंचा मने में है, Home Rule League का जो में एम है, वो क्या है, में एम क्या है, जो Home Rule League बनाना चाहते हैं, बालंगद दिलग जी, एनिपसेंट बनाना चाहते है, इनका में एम क्या है, तो में नेम इम इस सेल्फ गवर्मेंट, जाने कि हम अपना शासन खुद करेंगे, हमें अंग् Vernacular Language का मतलब क्या है, Vernacular मतलब जो अपनी भाषा है, लोकल भाषा है, अब एक चीज़ बताओ, जब लोकल भाषा को पर्मोट कर रहे हैं, तो इट मेंज ये क्या कर रहे हैं, ये स्टेट्स को भी भाषा के अकॉर्डिंग जो है, डिवाइड करना चाहते हैं, रिफॉर्म कर करना चाते हैं, sorry, reorganize करना चाते हैं, तो इसलिए इन्होंने दूसरा aim क्या रखा, linguistic based stage, ताके मेरी भाषा में और दूसरे बंदे की भाषा में कोई difference ना है, उसको पता न चले मैं क्या कह रहा हूं, तो जो लोकल भाषा है, vernacular language है, उसी को ही पर्मोट करना चाते हैं, और उस क्या significance आएगा, इन्होंने, जो है, मासिस को awareness फेलाएंगे, जब मासिस को जब अवेरनेस फेलाएंगे, तो obviously बात है, जो पहले चीज़े चल रही थी, आपकी awakening वाली बाते चल रही थी, nationalism की बाते चल रही थी, तो ये home rule की movement की जो बाते होंगी, ये लोगों तक पहुँचे हैं, यहाँ पे, clear, तो जब awareness फेलेगी, तो obviously बात है, आपका national movement भी बढ़ेगी, इसका मतलब क्या है, nationalism की बापना जो है, जाला बढ़ेगी, अब यहाँ पे, ध्यान से समझना, जब इन्होंने, ये आपकी INC बनाई, moderate extremist divide किये, फिर उसके बाद Muslim League बनाई, उसमें भी दो division कर दी, अब यहाँ पे, जो actually ये लोग create किये गए थे, वो upper class के लोग create किये गए थे, अब home ruling आने से, अब आपको, upper class तो ही है आपके साथ, अब आपके पास lower class भी है, that means, यहाँ पे focus जो है, politically backward regions, like गुजरात और सिंद के उपर भी आपका किया जाएगा, और यहाँ पे, public library और meetings को promote किया जाएगा, organize किया जाएगा, और आपके social works को promote किया जाएगा, यहाँ पे, तो कहने का मतलब यहाँ पे यह हो गया, कि यह local logo को साथ लेके जो है, आगे बढ़ रहे हैं, अब, जैसे moddates ने गलती करी थी, कि local logo को लेके नहीं गए थे, ठीक है, Muslim league में भी इन्हों इम देखने को में मिल रहा है, जिसते awareness भी फैल रही है, nationalism की बावना भी फैल रही है, गुजरात और सिंद वाले, इतने backward reasons की उपर भी focus किया जा रहा है, public meetings हो रही हैं, तो discussion यहाँ पे अच्छे तरीके से देखने को आपको मिलेगी, तो यह सारा का सारा जो response है, यह home rule movement का response आपको देखने को मिल रहा है, दो home rule ली create करी गई, 1916 में, एक तो करी गई बालगंगद तिलगजी द्वारा पूना में और April 1916 में, एक करी गई एनिबेसेंट द्वारा लंडन में in June 1916, एंड मदरास इंडिया headquarter थे, September 1916 में, तो ध्यान रखना है, तो पहले बालगंगद तिलगजी स्टार्ट करते हैं, उसके बाद जो सब्तमबर में, मदरास में कौन स्टार्ट करती है, यह एक बड़ा point important है, clear, अब बात यहाँ पर यह है, कि यहाँ पर जो आपके एनिबेसेंट है, एनिबेसेंट जो थियोसोफिकल मूव्मेंट से लिंक करती है, जो New York की थि आई है, और बाकी लोग भी यहाँ पर हमें देखने को मिलें, जैसे के for example, यहाँ पर आपके जैसे जो हालाल नहरू अलहाबार से आखी यहाँ पर मिलें, ठीक है, बीच चक्रवर्ती और जेब एनरजी जो है आपके कलकत्ता से जोइन कर गए, होमरूर लीक को, turning point क्या था, यहाँ पर turning point यह था, यह turning point का मतलब क्या है, कि जब देश के different corners से आप लोग मिल रहे है, जोहाला नहरू आ रहे है, ठीक है, और यह जेब एनरजी आ रहे है, चक्रवर्ती जी आ रहे है, आप लोग मिल रहे है, देश इकठा हो रहा है, नैशनलिजम की बावना बट रही है तो फिर पीछे से मदरास में इन लोगों को अरेस्ट करने के लिए बोल दिया जाता है, वीबी वादिया, जो मदरास union से बिलॉंग करते हैं, जो एनिबसेंट, जिनोंने अपने headquarters मदरास में बनाए थे, और जब इनको अरेस्ट करने के लिए बोल दिया जाता है, तो यह बढ़ेगा, ध्यान से समझेए, इसके चक्कर में, सुबरमन्यम अयर जी, जो है अपना knighthood का title छोड़ देते हैं, कि भाई यह क्या कर रहे हैं, और जो इन movement से अलग थे, जैसे के for example, moderate streeter like, Mother Mohan Malviya, Surinder Nat Benerji, Mohamed Ali Zina, now listed as a member of the Home Rule League, to record their solidarity with the internist and their condemnation of the government section, अब देखो जी कहानी क् बने, Home Rule League अभी भी जो है कहीं न कहीं से टूटी हुई थी, वो क्यों टूटी हुई थी, क्यों क्यों बड़े-बड़े leaders का साथ नहीं मिल रहा था, वो बड़े-बड़े leaders कौन हैं, जैसे यह धिर धिरे आये, यह जो है, यह जेब एनरजी आये, चक्रवरती जी आये, फिर फिर बाद में, मदरास में उनको capture करने की बात कर दीगे, कि भाई उसको arrest करो, कि इसको, any percent को, any percent को, VP बादय को, अरेंडेल को, जो है, आपक करो, मतल़ इनको arrest करो, कि यह क्या movement movement लगा रखी है, क्या nationalism लगा रखा है, इनको पकड़ो और jail में डालो, अब इसके चक्कर में, यह home rule league को joint कर लेते हैं, और दिखाते हैं कि nationalism first, राष्टरबाद first आता है हमारे सामने, तो यह जितनी भी इन्होंने सीख सिखी होती है, तो यह home rule league वले लोगों को जो है, proper तरीके से बताते हैं, और at the end, फिर देश एक movement के साथ, फिर खड़ा हो जाता है, अब कोई हिंदू नहीं है, मुस्लिम नहीं है, कोई भी बात यहाँ पे नहीं हो रही, तो यह अब एक movement बन रही है, यहाँ पे home rule moment, जिसमें हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, और plus extremist भी है, moderates भी है, सारे लोग है, अपर क्लास है, लोर क्लास है, सारे के सारे लोग हैं यहाँ तो this is the great step, this is the very important step, जो home rule league है, क्योंकि home rule league जो response किसके आई, first world order के आई, और home rule league response किसका था, separate electorate का response था, क्योंकि यहाँ पे जब separate electorate में हिंदू मुस्लमान किया गया, तो यहाँ बे मौमद अली जिन्ना भी जॉइन कर रहे हैं, यहाँ बे, यहाँ पूरा देश जॉइन कर रहा है, all India Muslim league भ है, जैसे हमने बात करी, कि बालगंगद तिलग जी ने start कहां पर करी थी, that is in the Maharashtra, ठीक है, तो Maharashtra तक concentrated थे, लेकिन Maharashtra में Bombay वाला area जो है, exclude किया हुआ था, Bombay area में नहीं थे, यह question आ जाता है, कि Bombay में इनका बोल बाला नहीं था, यहाँ महाराश्टरा में था, Bombay की Central Province और बिरार वाला area जहां पर तिलग जी की movement आपकी responsible थी, बालगंगद तिलग जी ने organization जो start करी, उसके president बनाए जौसप बैप्तिस्ता और NC केलकर को secretary बनाया, एनिपेसेंट की movement जो है, वो सारे rest of India को concentrate कर रही है, लेकिन उन्होंने headquarter कौन से बनाए, मदरास अधियार headquarter ब मिलते हैं, और यहां पर जो any percent के headquarter है, वो मदरास अधियार में headquarter देखने को मिल रही है, जो गोपाल कृष्ण गोखले जी है, इनको enter करने से रुका गया, कि वो इसमें enter नहीं हो सकते, और गोपाल कृष्ण गोखले जी ने servants of Indian society organization started करी थी, जब हमने सरदेशी movement discuss किया था, तो इन लोगों को इसमें enter नहीं होने दिया जाएगा, home rule league में, अब newspaper जो है, मराथा newspaper, केसरी newspaper, बालगंगा तो तिलग जी का है, new India and common will जो है, any percent का जो है, आपको newspaper देखने को मिलता है, तो this is again important point, clear, यह याद रखना, अब यहाँ पे, जिस तरीके से Irish, जाने कि Ireland वाला जो home rule league था, वो any percent ने इंडिया में start किया, ऐसे ही इंडिया के जो लोग थे, उन्होंने different different जगा की उपर home rule movement start करी, जैसे के शामा जी, कृष्णा वर्मा जी ने start करी, मैडम विका जी कामा ने setup किया, Indian home rule society, London में 1905 में start करी गई थी, लाला दाश्मतराईज ने Indian home rule league start करी, अमेरि and it work round the year unlike INC, हर साल लगातार ये काम कर रही है, INC की तरह काम ने करी, कि session एक बार होगा, ये लगातार सारा साल काम कर रही है, वैलेंटाइन शिरोल, ये अंगरे जी राइटर है, उन्होंने बुला, father of Indian unrest on बालक इंगदा तिलक, बालक इंगदा तिलक जी को father of Indian unrest के नाम से जाना गया, बारत में अरसन तोष के जनक, इनके उपर एक book लिख दी, अब इस book को, इस book को जब लिखी कि भारत में अरसन तोष की जनक, जानकी बारत को टिकने कौन नहीं देगा, बालक इंगदा तिलक जी टिकने नहीं देगे, ये इनका कहना है, वैलेंटाइन शिरोल का कहना है, तो इसके response में ये बापिस लंडन चले जाते हैं, कौन बालक इंगदा दिलक जी और इंगे उपर case करके आते हैं, ठीक है, अब उसके बाद, एंगलो इंडियन, most of the Muslims and non-Brahmin's from South didn't join the movement, दिया रखना, इस movement में किस ने join नहीं किया था, South के लोगों ने काफी join नहीं क किया था, non-Brahmin's ने नहीं join किया था, खास करके South के दिया रखना है, और एंगलो इंडियन ने join नहीं किया था, यहाँ बे, they all felt home rule would mean rule of Hindu majority, mainly the higher caste among the Hindus, तो वो ही मैंने तुमें जह से बताया, कि main aim क्या चल रहा था, क्योंकि अंग्रेजों ने यही perspective बना रखा था, कि जो लोग मिशन में आ रहे है, वो अपर कास्ट हिंदू है, लोग कास्ट वालों को कुछ नहीं बूचा जा रहा, यह अंग्रेजों ने हैं बसा के रखा हुआ था, लोगों के बीच में, जिस कारण हमारी हर मुव्मेंट जो है कही न कहीं week पड़ जाती थी, तो home rule league में भी यह ही बात हो रही है, कि यहाँ पे बी आई एएंसी और मुसलिंगी के गठे कठे पन रहे हैं, लेकिन खास तबहें ऐंग्लों इंडियों नहीं आ रहें, Muslim league साओध हिंडिया की नहीं आ रहें, यह कहा क्या रहे है, कि यह अपर क्लास ही है, अपर क्लास ही चल रही है यहा पर यहां पर यहां पर यहां पर यह सारी बाते होगी यह उन्होंने बोला they all felt home rule would mean rule of the Hindu majority मिली the higher caste Hindus ध्यान रखना important part है यहां पर the turning point again turning point क्या था जब उन्हों को jail डाला गया ठीक है home rule का main aim क्या था again जो home rule or self government movement was not a not treated as a seditious activity यहां पर बड़ा important point है यहां पर कि यहां पर एक declaration होती है Montague declaration जहां पर यह बात करते हैं कि हाँ यह देश के against नहीं थी और यह जो है however this didn't mean that the British were ready to grant the self government यहां पर Montague declaration हुई थी जो के आपकी 1970 में हुई August 1917 में और यहां पर जो इन्होंने बोला कि ठीक है home rule लिग जो आपने start करी है वो एक seditious activity नहीं है seditious का मतलब क्या है कि देश के against नहीं है माल लिया हमने कि आप देश के against काम नहीं कर रहे है आप राष्ट्रबाद की बात कर रहे हैं देश को जोडने की बात कर रहे है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम आपको जो है self rule self government देने वाले हैं यह पार्ट नहीं है और यही चीज चलते चलते home rule league आगे चलते चलते 1920 में all India home rule league जो है इसका नाम जो है सवराज्य सबा बच जाता है 1920 में तो this is very important तो home rule league जो start हुई 1916 में दीरे दीरे आगे आगे चलते चलते सवराज्य सबा नाम इसका बन चुका है उसके बाद अगर बात करी जाए इनकी main achievement क्या थी यह ध्यान रखे यह पढ़ चुके हम लोग इट created a generation of art and nationalists who formed the backbone of the nationalist movement in the later year under the leadership of मात्मा गांधी the Indian freedom struggle entered the new truly mass phase जैसे हमने बात करी थी home rule league में क्या हुआ सारे लोग इगठे हुए दोबारा से यहाँ बे nationalist response आये हिंदू जुड़ोए बुस्लिम जुड़ोए और different communities, caste, people जो है सारे जुड़ जाते हैं यहाँ और at the end यह home rule league जो है आगे continuation में जाती है गांधीन phase में जो हमने non-corporation movement की बा non-corporation movement जो गांधीन phase में आगे चलती है अब बात यहाँ भी करते हैं कि government के measures क्या थे, government ने क्या action लिए home rule movement के, obviously बात है government भी इस चीज़ को रोकना चाहेगी, किसको home rule league को रोकना चाहेगी, इसमें क्या होता है, severe repressions, especially in madras, were the students from, students were prohibited from attending the political meetings, कहने का मतलब क्या है, कि madras, तो any percent को पकड़ा क्यों गया था, क्योंकि यह movements को आगे बहुत बढ़ा रही थी, जब उस movement को आगे बढ़ा रही थी, तो उनको jail में डाला गया, जिसके कारण देश ही कथा और हो गया, तो वहाँ पे बोला गया, कि हाँ, भाई, तुम political meetings नहीं कर सकते, लोगों को बोला, students को capital है, दिल्ली was the capital, दिल्ली के साथ ही लग रहा है, पर जाब तो वहाँ पे नहीं जाने दिया जाएगा, आपको नहीं जाने दिया जाएगा, एड़ी बेसेंट और उनके associates को arrest किया गया, 1917 में, और उसके बाद जो है, अंग्रेजों ने क्या बोला, Montego Declaration की बात करी, जहाँ प दोबारा से reunion में जहाँ पे हुआ, लखनव के अंदरगत, 1916 में, और यहाँ पे एक बात आई क्या, लखनव pact की बात आई, जहाँ पे हिंदू और मुस्लमान दोबारा से कठे होगे, और nationalism की बावना जो है, आगे जाके बढ़ जाती है, यहाँ पे, clear, तो यहाँ पे अब क कहानी क्या हुई, कि जब यह दोनों जुडगे, हिंदू, मुस्लमान जुडगे, लखनव pact sign हो गया, अब कहानी क्या जुड़ती है, कि इसकी achievements क्या रही, अब आपके सामने है, home rule की achievements क्या रही, पहली बात तो सीधी सी बात है, nationalism की बावना बड़ी, ठीक है, और दूसरी ब इंडिया में भी, जहां पर साउथ इंडिया ले लोग हैं, वो भी इस movement में participate करेंगे, और यहां पर जो ideas हैं, ऐसा नहीं है कि अपर क्लास के ideas ले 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 ले, यहां पे हर बंदे का idea यहां पे लिया गया, और उस idea को लेके एक nationalist response शो किया गया, अंग्रेजों और at the end, लखनव पैक्ट जिसमें modest और extremist इकठे आगे, जिसमें हिंदू और muslims इकठे आगे, अगस्त declaration यहां पे इन्होंने हमने बात करी इनसे कि आप self-government दीजी, तो इन्होंने बात करी कि ठीक हम आपको self-government देंगी, पॉइंट समझ में है, और Montague Chancellor Reform पास हुआ, 1919 का जो हम आगे भी discuss करेंगे, समर्भाया, 1919 का Chancellor Reform Act पास हुआ, तो कहानी क्या हुई जी, response में देखे जी, यहां पे nationalist response आया जी, जैसे मैंने तुम्हें कहा, और freedom struggle की बाते होने लगी, यहां पे masses की बाते होने लगी, और यहां पे गुजरात और सिंध, United Province, विहार, और South India में ल अंग्रेजियों दवारा हुई, लखनू प्लक्त हमारे दवारा हुआ, और Montague Chancellor Reform 1919 का पास किया गया, तो add that यह इतनी बड़ी achievements यहां पे हमें देखने को हमें मिली, कि यह Home Rule League की achievements हैं यहां पे, तो this is very important, clear, अब यहां पे बात आती है, किस चीज़ की उपर, that is a reason for end of the Home Rule movement, अ इनों ने support नहीं किया हमें, मतला Home Rule League को support नहीं किया, तो यहां पे वही point बनते हैं, इसको पढ़ते हैं फिर मैं इसको समझाओंगा आपको, though gain popularity among the non-Brahmin, however, both the leagues remained dominated by Brahmis and the upper caste Hindus, this kept non-Brahmin and Muslim away, Besan had the passive resistance program on hold due to the proposal for the Montech reforms, this frustrated her support-based young extremist leaders, Tilak went abroad for liberal case against the Valentine's schedule, Muslim League remained leaderless in the leader phases, Gandhi's idea on national movement was gaining momentum and in 1920, All India Home Rule League was named Surajaya Sabah and later merged with the Congress in 1920, अब यहां पर ध्यास सब्दी है, Home Rule League के जो, एक इमना, sorry, Home Rule Movement के जो आपकी, क्या था, reason थे, end होने के वो क्या थे, वो यही थे, कि जो Muslim League है, जा आपकी INC है, इसमें अपर elite class ही है, इसमें lower classes कोई लेंदे नहीं है, upper class, Brahmins, इनके उपर बात होती है, non Brahmins के उपर बात नहीं हो रही है, और जो lower Muslims हैं, जिनकी salaries वगरा कम हैं, वो इस movement से दूर हटे हुए है, ठीक है, और again, जो any percent का, जो आपका participation है, passive resistance की वो बात कर रही है, वो क्यों कर रही है यहां पे, क्योंकि जो Montego Declaration आया है, जहां पे इन्होंने self government देने की बात करी है, तो वो self government हमें नहीं दे रही है, और उसके response में any percent टिक के बैठी हुई है, कि हाँ, यह जैसे self government देंगे तो ठीक हो जाएगा, लेकिन जो इनके साथ young blood जुडा हुआ है, जो कहता कि आज याजादी चाहिए, वो इनसे हटने लग जाता है, बालगगद तिलग जी वैलेंटाइन शिडोल के पीछे चले जाते हैं, केस लड़ने के लिए कि हाँ, तुमने मुझे father of Indian arrest क्यूं बोला, जब home rule league स्टार्ट होती है, उसके बाद जो Muslim league के leaders होते हैं, वो दीरी दीरे खतम होने लग जाते हैं, खतम होने का पतलब क्या है, कि वो गाइब होगे, भई Muslim league के leaders ही गाइब होगे, फिर उसके बाद गांधी जीस के ideas इतने ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं, गांधी जीस की moment इतनी आगे बढ़ने लग जाती है, गांधीन एरा स्टार्ट हो जाता है, तो ये non-corporation, जो जो महमनूर league के लोग हैं, ये ज सारे के सारे reasons थे आपके end होने के, अब मैंने क्या बात करी थी, लखनौव pact भी sign हुआ था, आपका, that is 1916 का, अब लखनौव pact क्या है, लखनौव pact में क्या है, modest extremist मिलते हैं, और हिंदू और Muslim league मिलती है, किसके effort से मिलती है, ये किसके effort से मिलती है, कि that means, किसके effort से मिलती है, अब लखनौव pact ये किसके effort से मिलती है, देखते हैं, understanding for joint action against the British wars, between the Congress and the Muslim League, and it was called the Lankanao pact. INC यहाँ पे जुट जाती है यहाँ पे जो है Muslim League अंग्रेज के साथ ऐसा क्या हो गया था Muslim League के साथ Muslim League का मुद्दा क्या था कि इन्होंने partition को जो है cancel कर दिया दूसरी बात यह है कि अलिगर Muslim University को कहते है कि तुम्हारी युनिवस्टी ने अंबरिला युनिवस्टी नहीं है Muslim Students के लिए और तीसनी बात के लिए टर्की टर्की के खलीफा जो टर्की सुल्दान है खलीफा उनको उनके सीड से हटा दिया गया जिनके चक्कर में Muslim League जो है भड़की हुए थी अंग्रेजो के गेंस तो इसी लिए ये Muslim League भी यहां पर इकठी होती है अब यहां पर जब लखनू पैक्ट होता है तो I.N.C के प्रेज़ेंट कौन होते है अंबी का चरण मज़ूमदार एसी मज़ूमदार इनके प्रेज़ेंट होते है जिन्ना को यहां पर टाइटल मिलता है अंबैसडर और लखनू पैक्ट हिंदू मुस्लिम यूनिटी क्यों कहा जाता है क्योंकि जैसे एनी बेसेंट ने इकठा किया था मॉडरेट्स और एक्स्टीमिस्ट को और मुस्लिम लीग को मुस्लिम लीग को बोला गया था कि तुम भी जॉइन करो किसको जॉइन करो भाई तुम भी जॉइन करो लखनू पैक्ट को जॉइन करो ये किस ने बोला था डैडिस मॉअम्मद अली जिन्दा ने बोला था जिसके कारण को अंबैसडर ओफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी बोला गया यहां पर और अब यहां पर कोशन यह है कि इस लखनू पैक्ट का importance क्या है हमारे उसमें मतलब history में importance क्या है यहां पर तो ध्यां से वन एक एक वर्ड को समझना है ध्यां से important step दिन था हिंदू मुस्लिम यूनिटी सिदी सी बात है हिंदू मुसलमान यहां पर पहली बार, I.N.C. ने accept किया separate electorate of Muslim for the first run, I.N.C. ने माना ठीक है, हिंदु-हिंदु को वोट करेगा, Muslim-Muslim को वोट करेगा, one-third सीटे मुस्लिमानों को दिये जाएंगी, और legislative council जो है, पांस साल के लिए होगी, और जो Indian council, जो अंग्रेजों ने रख रखिये, उसको cancel किया एगा, until they ask for a joint electorate, सभी communities को separate electorate देंगे, जब तक वो कहते नहीं है, कि हाँ, एक joint electorate बना लो, सारे लोग उसमें participate करो, सारे लोग जो है, election करो, सारे लोग जिस मर्जी को चुन सकते हैं, तो ये जब तक नहीं होगा, तब तक हम सब को separate electorate देंगे, प्रांति लेबल की उपर, प्रोविशियल लेबल की उपर, फोर फिफ्थ मेंबर जो होंगे, वो नॉमिनेटिड होंगे, ज़ने के फोर फिफ्थ जो होंगे, वो आपके इलेक्टिड होंगे, और जो आपके वन फिफ्थ मेंबर हैं, वो क्या होंगे, आपके नॉमिनेटिड होंगे, all the members except those nominated should be elected directly based on the adult franchise, कहने का मतलब यह है, कि यह जो चार पटा पांच लोग होंगे, यह डिरेक्ट इलेक्शन से आएंगे, और वन फिफ्थ जो मेंबर होंगे, वे आपके किस से आएंगे, that is the indirectly nominated होंगे, आपके, पॉइंट सामन में आया, तो यह सब चीज़ें यहाँ पे देखने को हमें म काउंसिल को खतम करने की बात करे गई, जहां पे बोला गया कि चार पटा पांच लोग जो होंगे, वो डिरेक्ट इलेक्शन से आएंगे, और एक बटा पांच जो लोग होंगे, वो nominated होंगे, तो यह बाते करे गई यहाँ और दोनों ने हां कहा एक दूसरे को, और separate electorate की य अब यहाँ पे significance क्या है, लखनो पैक्ट में को response, मतलब इसका significance क्या है, जब सूरत विवाजन हुआ था, जो हमने mortis और extremist phase में discuss किया था, कि हाँ, आपके जो blunder हुआ सूरत विवाजन का, जिसके कारण जो Congress है, वो एक politically inactive हो गया, जिसमें, जिसमें यह कह रहे थे कि लाला कठे होते, तो चीज़ें कुछ और होती, reflected the sincere desire of Congress to ally minority fears about the majority domination, यहाँ पे Congress को पहली बार पता लगा, कि हाँ, majority का मतलब क्या है, हिंदू, majority मतलब हिंदू, upper caste हिंदू, इनकी majority होने के चक्कर में, जो minority वाले लोग जो है, वो अपने आपको कमजोर महसूस कर रहे हैं, जा अकेल का feel कर रहे हैं, यह actually है, यह actually उनका feel करना बनता है, तो उन्होंने यह चीज़ को realize किया, किसने, Congress ने realize किया, a shift in the Muslim League stand under the young nationalist having the more anti-imperialist stand, कहने का मतलब यह है, कि अब अंग्रेजों को यहाँ पे बिठाने नहीं दिया जाएगा, जो young blood था, Muslim League के अंतरगत, वो कहा क्या रहे है कि ठीक है, तुमने कोलोनी बना ली, सब कुछ कर लिया, अब तुम आगे हमारे rule नहीं कर सकते, anti-imperialist approach जो है, young blood में थी, Muslim League के, तो यह significance रहा हमारे, किसका, that is the laknau pact का significance हमारे देश में देखने को मिला, तो start करते हैं गाईज, आज हमारा जो next lecture है, and that is the first phase of revolutionary activities, that is from the 1907 to the 1970 1907 से लेके, 1917 तक हम discuss करेंगे, अब actually कहानी यह है, कि हमने अभी तक जो कहानिया पड़ी, जो हमने अभी lectures पड़े, उसमें हमने जाना, कि Indian National Congress जैसे बनती है, फिर moderate आते हैं, फिर extremist आते हैं, फिर Muslim League बनती है, फिर Home Rule League बनती है, सब कुछ हमने discuss किया पूरे detail में, और उसमें एक phase आपका रह गया, and that is the first phase of revolutionary activities, मैंने आपको बताया था, जब first world war चल रहा था, तो उस time पे, modest चाते थे, support करो, extremist चाते थे, बदले में हमें self rule चाहिए, और revolutionary कहते थे, कि हाँ, ये right time है, इनको मारो अभी, इनको बगाओ इंडिया से, तो ये revolutionary जो चीज़े हैं, करांतिकारी बाते हैं, ये important मन जाती हैं, हमारे भारत देश में, Indian history में, अब यहां पे जो revolutionary activities हैं, हम पढ़ते हैं करांतिकारी बाते हैं, लेकिन अगर मैं कहूं, कानून की नजर में, तोकि उस time पे अंग्रेजों का कानून है, अंग्रेजों के लिए ये क्या हो हैं, कौन सी activities हैं, ये terrorist activities हैं, तो इसमें ऐसा नहीं है, कि आप लोग ऐसा समझें कि हां, sir revolutionary terrorist कैसे हो गए, हम उसको समझ रहे हैं, lecture की context में, British India के context में, हमारी history के context में समझ रहे हैं, हम तो उनको revolutionaries बताते हैं, करांतिकारी बताते हैं, लेकिन सरकार की नजरों में, British India की नजरों में, जब अंग्रेजी सरकार यहां पे rule कर रही थी, तो उनके लिए वो क्या थे terrorists, क्यों terrorists, क्यों terrorists, क्योंकि terrorists जो ऐसे activities करते हैं, हाँ भाई कहीं पे bum फेक दिया, कहीं पे गोली मार दी, तो ये जो revolutionaries हैं, इन्होंने अपनाया ही ये रस्ता था, बंदू के चलाना, bum फेकना, weapons रखना, अंग्रेजों को मारना, किसी भी अंग्रेज को देखे मार दो, तो इस तरीके की activities वो कर रहे थे, तो जिसके कारण ये अंग्रेजी सरकार इनको क्या कहती है, that is, what, क्या कहती है, terrorist, समझ में आया, तो मैं कोई terrorist word ना होके, वो terrorist word ना होके, वो actually revolutionary word है, क्रांतिकारी, समझ में आया, तो यहाँ पे start करते हैं, जी, आज के इस lecture को बढ़ाते हैं, आगे, start करते हैं, और इस class को लेके आ रहा हूँ, मैं मेरा नाम है Dr. Wipan Koyal, जैसा कि आप सबको पता है, तो जहाँ जहाँ भी आपको ए class share कर क है, बाकी students के साथ, अब बात करते हैं, जी, revolutionary's की, कौन है ये revolutionary's, कौन है ये करांतिकारी लोग, कहां कहां पे इन्होंने करांतिकारी वाली बाते जो हैं, हमारे भारत देश में करी, ये क्या, ये terrorist moments, जो अंग्रेज इन्हें कहते हैं, कि ये terrorist moments करते हैं, ये जो देश के इनको, क्या कहते हैं, इनको represent करते हैं, यहां पे, ठीक है, तो यहां पे समझिए जी, revolutionary activities, again, कहानी सासा समते चले जाएंगे, करक्स मैं end में बताऊंगा, लेकिन पहले one word, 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 जो है, वो समझना है कि कहानी कहा, क्या कह रही है, outcome of the same set of the causes, which give rise to the extremist wing in the national politics, अब मुझे एक चीज़ बताओ, यह revolutionary भावना, जो भारत देश में आई, यह क्यों आई, इसका reason क्या था पीछे, इसका reason वो ही था, जो extremist, जो गरम दल वाले लोग थे, उनका, जैसे उनका, मतलब aim था जा, जैसे वो खड़े होके आए, तो same aim इ चाते हैं, कि यह अंग्रेजों से लड़ना चाते हैं, अंग्रेजी सरकार से अपना root revolution की बात करते हैं, लेकिन बात यहां पर यह आ जाती है, कि जो moderates हैं, वो constitution reform चाते हैं, यह तो बदले में फटफट आजादी दो, यह चाते हैं, तो जैसे extremist movement हमारे भारत देश में, ऐस हां, हम किसी को मनाएंगे, नहीं, हम तो गोली दागेंगे, और अपने देश को आजाद करेंगे, हमें कोई pressure नहीं चाहिए, किसी का, हमें तो freedom चाहिए, सीधा decision चाहिए, हम नहीं इनसे बाते करेंगे, हमें decision चाहिए, हमें आजादी चाहिए, clear, British rule was destructive of all, that is worthwhile in the national life, political liberties, religious freedom, morality and Indian culture, ये जो British rule है, अगर हमारे भारत देश में ये रहेगा, हमारे Indian culture को, हमारी nationality को, हमारे nationalism को, freedom की बातों को, morality को, कहीं ना कहीं ये खतम करने की, मतलब खतम करेगा ही करेगा, ये कौन कहते हैं, ये कहते हैं, एक्स्ट, ये revolutionary लोग कहते हैं, करांतिकारी लोग कहते हैं, और अब बात ये है, इनके methods क्या हैं, इनके methods हैं, violence, बंदूक मारो, गोली मारो, bombs and revolvers, जहां पर मिलेगा अंग्रेल मार देंगे, हमें आजादी चाहिए, हमें तो एक क्या, दस क्या, सो क्या, पचास क्या, हमारे लिए तो सारे ही देश के दुश्मन हैं, तो हमें अपने पास बंदूके रखनी पड़ेंगी, revolvers रखने पड़ेंगे, bomb रखना पड़ेगा, और यही चीज़ जो है, revolutionary इसकी खासियत है, violence करते हैं, समझ में आया, लेकिन इसको देश के context में मसा मैं न, इनको British India के context में समझ था, क्योंकि British India इस तरीके के word use कर रही है, और यह हमें समझना है, क्योंकि इन्होंने violence करी थी, इन्होंने गोलियां मारी थी, ऐसा नहीं है कि अंग्रेज दूद के दूले थे, उन्होंने पहले violence करी, तभी तो हमने response में revolutionaries खड़े हुए, clear, तो यह बातें नहीं करना चाते, यह आजादी लेना चाते हैं सीधा, अब phase 1 जो है, वो 1890 से 1918 का है, और phase 2 जो है, वो 1920 के onwards, यह हमें देखने को मिलता है revolutionaries का, पहला phase की अगर हम बात करते हैं, हमारे इंडिया के different corners पे revolutionaries जो बाते हैं, वो start हुई, सबसे पहली बार जो है, आपका mainly बेंगॉल वाले एरिया में, महाराष्टरा वाले एरिया में, पंजाब वाले एरिया म और मदरास वाले एरिया में, यह revolutionaries group जो है, बनते हैं, अब यह revolutionary groups यहां ही भी क्यों बन रहे हैं, क्योंकि यहां पे ही राष्टरवाद ज़्यादा फैला हुआ है, बेंगॉल, कैलकटा वास अ कैपिटल, ओविसली बात है, इधर महराष्टरा में, बालंग अगद तिलग बैठे हैं, लोगों में भावना हैं, नैशनलिजम की, मदरास, देखो कलकटा, बॉंबे, मदरास, यह presidency states थे, जहां पे गवरनर्स बैटते थे, तो ओविसली बात है, यहां पे तो काम हो गई ही होगा, तो यह सारी चीज़ें यहां पे देखने का आपको मिल गी, पंजाब वैसे ही कॉम्टन सेंटर रहता था, कोई भी इंडिया में एंटर घुसता अंदर आता था, तो सबसे पहले पंजाबसी हो गए आता था, लैंड रूट से, तो ओविसली बात है, यहां पे इन एरियाज में जो है, यह revolutionaries बावना जागी, क्रांतिकारी बावना जागी, अब यहां पे जो extremist हैं, गरम दल वाले, यह कह रहे हैं self rule, यह हम नहीं चाते, हमने कोई मनाना नहीं है इनको, हमें कोई pressure पुशर नहीं चाहिए, हम तो गोली मारेंगे और सिधा आजाद करने की बात करेंगे देश को, और यह जो started है, मतलब इनोंने movement जो है, वो different corners of the India में start कर इंडिया में भी करी, बाहर भी करी, तो अलग-लग जगाओं के उपर जो है, यह revolutionary भावना जागने लग देगे, अब यहां पे सबसे पहले अगर बात करी जाए बेंगॉल में, अनुशिलान समती और युगांतर इसको establish किया गया कहां पे? बेंगॉल में, this is very important, अनुशिल आते हैं, मैच ओदा फॉलिंग में पूछे जा सकते हैं, बंदों के नाम पूछे जा सकते हैं, किसने क्या क्या किया? भारत माता association, यह नील कंड ब्रमचारी ने start करी मदरास में, तो यह सारी movements important है, बेंगॉल, महराष्टरा और मदरास में यह association जो है, आपकी start होती है, और association पंजाम में भी start होती है, जो अजीत सिंग करते हैं, और जिसमें यूद को promote किया जाता है, यूद को attack किया जाता है, भारत माता association बनाते हैं यह, पंजाम में भी, और यूद को attack करके, revolutionary बावना जगाते हैं, देश को आजाद कराने वाली बातें, यहां पे करते हैं, लाला में, बंबे में, मदरास में, बेंगॉल में जो है, वो आपके ये बैठे हैं, अनुशिलान समती और युगांतर वाले, और उसके बाद जो है, महराष्ट्रा बंबे वाली साइड पे बैठे हैं, अब इनभारत society वाले, मदरास में कौन बैठा है, मदरास में बैठे हैं, भ कि देश को आजाद करवाना है, क्लियर, राजा महेंदर परताप ने भी एक पार्टी बनाई, किसकी मदद से, जर्मनी की मदद से, कहां में काबुल में, जर्मनी की मदद से, काबुल में एक पार्टी बनाते हैं, वहाँ पे, तो ये भी क्या है, ये revolutionaries activities start कर रहे हैं, different corners of the world, अब, कोशन यहाँ पर यह है, क्योंकि महाराष्टरा में हमने डिस्कॉस किया, कि अभिना भाराष सुसाइटी बने, अब बहुत सारी societies, बहुत सारी organization और बनती हैं, जो paper में आती हैं, यहाँ पर जब activities के उपर question आता है, जा तो किसी case की उपर question आता है, ठीक है, कोई case किसी का relate कर रहा हूँ, जा फिर question paper में आता है, कि हाँ यह society है, यह कब बनी, इसके headquarters क्या है, इनके newspaper क्या है, papers क्या है, जा इनके leaders कौन कौन से हैं, तो इस तरीके के exam में question देखने को मिलते हैं, तो अगर हम बात करते हैं महाराष्टरा में, तो revolutionary activity जो है, यह चितपावन ब्रामिन आफ पूना के द्वारा start करेगी, चितपावन ब्रामिन आफ पूना, 1890s में, तिलग बिगेन प्रोपागेटिंग ना militant ideas, थू हिस जनल केशरी एंड मराथा, जब तिलग जीन ने revolutionaries बाते करी, जब militant वाली बाते करी, extremist वाली बाते करी, तो इससे परभावित कौन होगे, चापेकर ब्रदर्स, यह चापेकर ब्रदर्स कौन है, दामोदर चापेकर, और बाल कृष्णा चापेकर, इनों ने एक बंदे को मारा, जिसका नाम है, रैंड, और यह प्ले कमिशन का चेर पर्सन था, प्ले कमिशनर आफ पुना, एड लेटन आइरिस्ट, इन दोनों लोगों को मार दिया, तो इसी लिए कहते क्या है, कि बाल कंगदर तिलग जी ने, यह revolutionary बावना, militant बावना, कहिना कहिन, महाराश्रमें फिलाईए, कहिना कहिन, यह link करते हैं, तब ही अगर आपको, कल का lecture अगर आपको याद होगा, हमने discuss किया किया था, कि the father of Indian unrest किसे कहा जाता है, वैलेंटाइन शिरोल ने बोला था, बाल कंगदर तिलग, जो वो इन activities के कारण बोला गया था, समझ भया, तो इन activities के कारण, कि उनके paper ने ही, उनके papers ने ही, उनमें ऐसी बाते लिखी गई, कि जिसके कारण, जो आपके चापेकर ब्रदर्स हैं, उनको पढ़के इतने activate हो गए, कि उन्होंने Rand Commission को, और Lieutenant Irish को मार दिया, समझ में है, बाकी चित पावन ब्रहमिन ओफ पूना ने, ये activity स्टार्ट करी थी, अब सावरकर, जिनोंने, अभिना भारस सुसाइटी स्टार्ट करी थी, सावरकर बदर्स में किया है, BD सावरकर, एड गनेश सावरकर, इनोंने क्या स्टार्ट किया, मित्रा मेला सुसाइटी, कहां पे नाशिक में स्टार्ट करते हैं, 1904 में, मित्रा मेला के बाद, BD सावरकर और्गनाईज करते हैं, अभिना भारस सुसाइटी, जो के एक secret सुसाइटी है, revolutionaries की, तो पेपर में तुमसे ये पूछा जा सकता है, कि पहली association कौन से बनती है, तो पहली association जो बनती है, वो बनती है आपकी मित्रा मिला, पहली मित्रा मिला बनती है, मित्रा मिला के बाद जो है, आपकी, वो association जो बनती है, and that is the, अभिना भारस सुसाइटी, तो जैसे मैंने तुम्हे बताया था कि ये जो लोग है ये टिक्केर बैठने वाले लोग नहीं है ये तो गोली मारें तबी तो अनंत खरेने जो है जो के अभिना भारस सुसाइटी से बिलॉंग करते हैं उन्हें जज्ज को इमार दिया नाशिक के तो ये activities क्यों कर रहे हैं इनका aim क्या है इनका पीछे दिमाग क्या चल रहा है इनका aim दिमाग जो चल रहा है वो बस यही है कि देश को आजाद करवाना है तो अभी हमने अभिना भारस सुसाइटी पड़ी इसमें मित्रा मिला एस्सोसीशन पड़ी ठीक है हमने पड़ा चितपावन ब्रह्मी ने स्टार्ट किया बाल गंगदा तिलग जी के पेपर से परवाबित होके चापेकर ब्रदर्स ने रैंड कमिशन और लेफ्रेंड आइरिस्ट को मार दिया तो ऐसी activities जो हैं आपकी कहां में हो रही हैं यह सारी महराष्ट्रा में activities हो रही है मैंलिया यह देखे जी यह है जी बाल ग्रिशन चापेकर दामोदर चापेकर वास्तुदेव हरी चापेकर तो यह सारे जो हैं महाराष्ट्रा में इस तरीके की activities जो हैं यह लोग कर रही हैं जे तो यह revolutionary activities महाराष्टा में होती है अब महाराष्टा के बाद धीरे धीरे activities दूसरे different corners में भी फैलती है और अब जो है यह आपकी कहां पे आई बेंगॉल अब यह कहां पे आई बेंगॉल में ठीक है अब बेंगॉल में पहले तो अनुशिलान समती बनती है अब अनुशिलान स मती जो है यह कहां पे बनती है मिदनापूर डिस्टिक जो के एक secret society है जो revolutionary activity को परमोट कर रही है अब कहानी यहां पे यह आ जाती है कि 1902 में पी मित्रा जतिंदरनाथ पैनरजी और बरिंदर कुमार धूश और ग्यानेंदरनाथ बोस इन्हों ने अनुशिलान समती बनाई म इदनापूर डिस्टिक में और यह एक secret society है जहां पर revolutionary activity स्टार्ट हो रही है अब आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा कि यह जो बेंगॉल में moment स्टार्ट हो रही है अब पी मित्रा जी ने अब पेपर में बता क्या कोशन आया members बता हिए यह सब बच्चे रटके चले जाते हैं कि हाँ ठीक है पी मित्रा और बरिंदर गुमार घोश्ट थे यह ग्यानेंदरनाथ बोस बूल जाते हैं जतिंदरनाथ बेनरजी बूल जाते हैं और मिदनापूर डिस्टिक में स्टार्ट करी गई है secret society स्टार्ट करी गई पर यह सब कुछ बोल जाते हैं एक्जाम के टाइम बे तो यह सारे नाम आप लोगों को अच्छे से पढ़ने हैं समझ में है धाका अनुशिला समती ये कौन स्टार्ट करते हैं पुलिन दास कहाँ पे इस बेंगौर में कहाँ बे इस बेंगौल में हाँ जी समझ में आए अब ये अनुशिला समती जो है ये पी मित्रा जी बरिंदर कुमार गोश जदेंदर नाग बेनर जी ग्यानेंदर नाग गोश मिदनापूर इस्टिंग में स्टार्ट करते हैं फिर उसके बाद ये डाका अनुशिला समती आकर गुंच और बुरिसल इन्दा इस्ट बेंगौल ऐसी सें एसपूर्टी जो है हम़ारे डिफरन डिफरन कोर्नर ऑफ़ इंडिया में बनती थी और ऐसे ही ये चार एसेशिलां और बी जो है ये बेंगौल में बनी है तो इसपर इंप्र्टे इस समझ में आया तो ये ये paper publish करते हैं बवानी मंदर उसके बाद 1906 में बरिंदर कुमार गोश और बपेंदर नात दक्ता ये एक paper start करते हैं जिसका नाम क्या है युगांतर अब ध्यान से समझे बरिंदर कुमार गोश ने एक paper start किया बवानी मंदर और बरिंदर कुमार गोश और बपेंदर नात दक् युगांतर की बात करूँ 1906 में स्टार्ट किये गए बोपिंदर नाधत्ता और बरिंदर कुमार गोश अब यहां पर ध्यां से समझे पेपर में कहां से कैसे कोशें पुछा जा सकता है यह भवानी मंदिर बरिंदर कुमार गोश ने स्टार्ट किया उसके बात युगांतर बरिंदर कुमार गोश और बपिंदर नाधत्ता ने स्टार्ट किया और उसके बात यही इन दोनों ने ही संधिया पेपर भी आपका स्टार्ट करते हैं तो यार यह कोशन पेपर में आते हैं इस तरीके की कोशन देखने को आपको मिलते हैं कि हाँ किस-किस person ने क्या-क्या association कौन-कौन सी organization जो है start करी है तो this is important factual data जादा है लेकिन हम तरीके से फिर भी पढ़ रहे हैं कि महराष्टा में कैसे हुआ और उसके बाद बेंगॉल में कैसे हुआ तो अनुशिलान समती बेंगॉल में चाही हुई है समझ में आया तो यही चीज आपने को ध्यान रखनी है जो पेपर में पूछी जाती है अब बेंगॉल में आगे अगर बात करते हैं 23 दिसंबर 1907 को revolutionaries ने धाका के अंदर फरीदपूर में railway station की उपर मैजस्टेट को मार दिया यह पेपर में वैसे कम पूछा जाता है और यह assassinate करने की कोशिश कर रहे थे leftian governor of Bengal को लेकिन leftian governor of Bengal को assassinate किये बिना ही इन्होंने मैजस्टेट को assassinate कर दिया मैंने तुम्हें क्या बताया था इंगा aim क्या है सिर्फ aim यह है कि कोई भी अंग्रेज हमें मिलता है उसको मार दो violence, weapons, revolvers, बंदूके यह सब कुछ रखना, bomb रखना अपने पास तो यह इनके main aim है यहां पे point 7 में आ है तो यही इसी aim को लेके आगे बढ़ रहे हैं यह और इसी aim को लेके ही जो है यह आपके इन लोगों को खतम करते चले जा रहे है प्लियर हो गया अब आगे बात करते हैं ऐसा ही same case 1908 में हुआ है खुदी राम बोस और प्रफुल चकी ने bomb फेका किसकी उपर Kingsford के उपर bomb फेका जो के unpopular vice raya है मुझफरपूर बिहार का और यह इसमें जब Kingsford के उपर bomb फेका Kingsford के उपर तो लगा नहीं तो उनके साथ जो दो लेडी सी वो मर गई जब वो दो मर गई तो प्रफुल चकी ने तो अपने आपको गोली मार ली और जो खुदी राम बोस हैं खुदी राम जो बोस हैं उनों को जेल डाला गया और उनको assassinate किया गया I mean उनको जो है फासी दी गई clear यह जो घोश ब्रदर्स हैं यह घोश ब्रदर्स हैं along with the others who are arrested and tried a little conspiracy case for the act देखो सीदी सी बात है मजफर पुर conspiracy case में मजफर पुर conspiracy case में इन दोनों का नाम आता है प्रफल चक्की का और प्रफल चक्की का और at the end जो है खुदी राम बोस का तो सेम इसी चीज़ के लिए जो है बाकियों को भी अलिपुर conspiracy case के चक्कर में यह घोश ब्रदर्स यह जो बरिंदर कुमार घोश यह बरिंदर कुमार घोश यह बंदे जो है आगे जो है चीजों को फेला रहे हैं जैसे चापे कर ब्रदर्स को परमोट परमोट कहेंगे ज़िए मतलब ऐसे कहेंगे कि उनको जो है केतना की एक चिंगारी लगाने का काम बालंगत तिलख जी ने किया कॉंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं और ऐसे ही ऐसे ही यह किंग्सवर्ड जो है यह प्रफुल चक्की और खुदीराम बोज को चिंगारी लगाने का काम किसनी किया घोश बदर से यह बोलते हैं ऐसी चीज़े कि हाँ यह रिस्पॉंसिबल है बंदे नहीं तो यह इनके दिमाग में कहां चलती थी यह चीज़ें तो इसी लिए इन लोगों के नाम बड़े हो जाते हैं हमारी हिस्ट्री में बालक अंगदतिलक अर्बिंदो गोश ब्रिंदर कुमार गोश यह सारे जो के इंपॉर्टन बन जाते हैं समझ में आया तो यह इस तरीके से महराश्ट्रा में और इसी तरीके से बेंगॉल में जो है आपकी नैशनलिसम फैलती है यहां पर यह देखे कितने छोटे बच्चे हैं यह प्रफुल चकी एंड खुदीरम जिनोंने गोलियां मारी थी समझ में आया अब ऐसी एक्टिविटीज मैंने जैसे तुम्हें बताया कि महराश्ट्रा में तो होगी अब उसके बाल जो है बेंगॉल में हमने डिस्कुस कर ली नाव थर्ड पार्ट इस पंजाब और दिल्ली में पंजाब मिलके रेवलिशनरी एक्टिविटी स्टार्ट करी पंजाब में तो अबिसली बात है गोली मारेंगे आज़ाद करवाने देश तो अलग-लग डिफिर्ट डिफिर्ट कॉर्नर्स पे इस तरीके की बाते चल रही है तो भारत माता सुसाइटी एक पार्टी बनाती है जिसे कहते हैं अंजुमन महबत ये वतन इन लाहौर वेरी वेरी इंपॉर्टन कुशन ये अजीर सिंग कौन है ये अजीर सिंग जो है ये ये अंकल है किसके चाचा चाचा है किसके भग सिंग जी के चाचा है समझे में आया अब कोशन यहां पर यह आ गया कि पंजाम में यह सूफी अंबा परसा अजीज सिंग, लाला हर्द्या जेम चितर जी यह और्गनेशन स्टार्ट करते है भारत माता सुसाइटी भारत माता सुसाइटी ही आगे एक पेपर जारी करती है भारत माता फिर एक पार्टी बनाते हैं अंजुमन महब्बते वतन लाहोर के अंदरगात तो दिस इस वेरी वेरी इंपॉर्टन और ऐसे ही जब यह जेल से रिलीज होते हैं नाइंटी जिरो सेवन में सरदार अजीज सिंग जो है एक revolutionary outfit बहुत different corners पे फिलाते हैं क्योंकि इनको पता होता है इनका जिन्दा रहना बहुत ज़रूरी है इसी लिए अजीज सिंग जब जेल में होते हैं तो वहाँ से भाग जाते हैं और यह भाग कहा जाते हैं फ्रांस में यह भागने का मतलब यह नहीं है कि डर के बाग है यह ऐसा है कि मेरा जिन्दा रहना जुरूरी है चाता कि यह जो revolutionary भावना चल रही है क्रामतिकारी जो भावना चल रही है मैं इंडिया से अलग-अलग जगाओं के उपर भी इस चीज को फिला से तो इसी लिए यह फ्रांस चले जाते हैं यहाँ से नवंबर 1908 DSP of लाइलपूर and his orderly were assassinated जो DSP लाइलपूर का है और उनको मार दिया जाता है यह पहला इंसिनन्ट होता है पॉलिटिकल इंसिनन्ट जहां पे गोली चलती है यहाँ पे 1908 में यह बात होती है एक जो है बॉम एक्स्प्रोड कर दिया जाता है डिपडिकलेक्टर ओफ अमबाला के घर के बाहर तो यह करना क्या चाहते हैं यह कर क्या रहे हैं अगें देखो सरकार की नजरों की अगर हम बात करें वाइलेंस बॉम फेक दिया रिवोल्वर है गोली मार दिया यह कर दिया वो कर दिया तो यही काम कर रहे हैं यह एक्टने करना क्या चाहते हैं देश को आज़ाद बस तरीके अलग पंजाब में अजीर सिंग सूफी अमबा परसाग जेम चिटर जी लाला हर्द्याल यह मूवमेंट को आगे जब लेके जाते हैं तो यह लाला हर्द्याल बात में यूस चले जाते है जो हमने बात कर रही थी गदर पार्टी की अजीर सिंग जो है यह फ्रांस चले जाते हैं ताकि एक्टिविटीस को और बढ़ाया सके तो यह जिन्दा भी क्यूं है ये जिन्दा भी अपने आपको रखना क्यों चाते हैं ताके हमारा जो revolution है हमारी जो करांदी का रही बावना है ज़ा देश को आजाद कराने का जनून है हमारे में वो जिन्दा रहे और ये जनून जो है हम आगे की generation को दे पाएं जब तक ये अंग्रेज हमारे इंडिया से भाग नहीं जाते तो ये ही चीज़ ये कर रहे हैं यहां पर पॉन्ट सामन में आया उसके बाद Lord Harding 2 एंड दिल्ली conspiracy case ये दिल्ली conspiracy case क्या है आपको याद होगा हमने discuss किया था 1911 में capital shift करने की बात हुई थी capital shift भी होगी थी लेगिन इनके उपर bomb फेका गया उस चाहिम पे governor general viceroy कौन थे आपके Lord Harding 2 23 December 1912 को राश बिहरी बोस और स्चिंदर नास थान्यार ये bomb फेक देते हैं किसके उपर Lord Harding 2 की उपर Lord Harding 2 की उपर bomb तो फेक दिया लेकिन ये बच जाता है कहीना किसी किसी तरीके से ठीक है थोड़ी बहुत injuries बगरा आती है और जो बाकी लोग होते हैं उनकी death हो जाती है 13 लोगों को यहाँ पे arrest किया जाता है जिसे हम क्या कहते हैं दिल्ली conspiracy case के नाम से जानते हैं और 13 के अंदर जो है दिनानाथ one of the arrested became the government approver under the pressure very very important यह जो दिनानाथ है यह गवर्मेंट के लिए जो जो गवर्मेंट को साथ देते हैं कि हाँ मैं बताऊंगा कि किसने बंफिका है दिनानाथ जो है वो government के साथ जानि कि British government के साथ मिल जाते हैं यहाँ पे अब यह दिनानाथ जो मिल गए जानि कि एक कहते हैं कि सरकार के पास सबूत आ गया अब इसी तरीके से 4% को पकड़ लिया जाता है यह लोगों को हैंग कर दिया जाता है क्योंकि यह चार परसन जो है आपके involved हैं किस केस में दिल्ली conspiracy केस में लॉर्ड हार्डिंग 2 की उपर बंफेकने के केस में कौन है एक बंदे मास्टर अमीर जो है बाल मुकंद जी और उसके बाद जो है अवद बिहारी यह कुशन बहुत बहुत इंपर्टन है पेपर में पूछा जाता है यह चार लोग कौन थे जनको हैंग किया गया था दिल्ली conspiracy केस में जा इन में से कौन सा है कौन सा नहीं है यह पेपर में बहुत बार आता है कुशन अब राश बहनी बोश जो हैं यह जापान भाग जाते हैं अगीन मैंने तुम्हें क्या कहा यह अगर इनको लगे कि हाँ हाल हमारी जान को खत्रा है तो यह दूसरे देश में भाग जाते क्यूं क्योंकि इपने आपको जिंदा रखना चाते हैं reason की revolution, revolutionary activities, करांतिकारी भावना वो जागी रहे, तो इसलिए राश्विहरी बोस जो है जापान चले जाते हैं, ये वो ही परसन है, ये राश्विहरी बोस वो ही परसन है, जो आगे जाके Singapore में, जो आगे जाके Singapore में, जब इंडेनेशनल आरमी बनती है, इंडेनेशनल आरमी के जो चेर परसन, इंडेनेशनल आरमी जो बनती है, उसके headquarter के अहाँ पे है, Singapore में, ठीक है, तो अब कहान यहाँ पे आती है, कि जो आइने के चेर परसन सिंगा ये है, और उसुज़री परेजिडेंट, आई एने के प्रेजिडन कोई होते है राश बिहारी बोस और ये राश बिहारी बोस सारी जो है सारी चीजे सुभाश चंतर बोस को पगड़ा देते हैं कि अब आप जो है इंडिनेशन आर्मी को संबालो तो ये राश बिहारी बोस भो परसन है इध्यार रखना यहां पे आश्वियारी घोश थे, वो कौन थे, घोश, ये चीज ध्यार रखनी है, आप लोग, बोस और घोश में दोनों में difference है, बोस वो person है, जो दिल्ली conspiracy case के साथ संबंदित है, गोश वो person है जो के आपके सूरत split के साथ संबनती थे दोनों में confusion मत लेके आना यह देखे जी इस तरह के से bumpfig आ जाता है और इनके जो है थोड़ी बहुत चीजे इनको मतलब खराब होती है ठीक है यह George V और Queen Mary जब भारदेश में आते हैं clear जे अब कोश्चन यहां पर यह है The revolutionary activities in the West अब देखो जी हमने क्या पढ़ा हमने Bengal पढ़ लिया हमने Maharashtra पढ़ लिया हमने दिल्ली पढ़ लिया कि different different corners में क्या क्या चीजे चल रही है और different different corners में क्या क्या चीजे चल रही है और different different corners में किस किस तरीके की activities हो रही है अब हमने ये चार areas पढ़ लिया जो हमने बात करे थी मदरास हमने पढ़ लिया Bengal पढ़ लिया, Maharashtra पढ़ लिया Punjab पढ़ लिया, अब कोश्चन यहां पर देते है activity abroad in the England जाने कि England में भी ये setup करते है और इसमें सबसे पहली जो society बनती है 1905 में शामा जी कृष्णा वर्मा ये Indian Home Rule Society Indian Sociologist, Indian House ये setup करते हैं कहां पर, that is in the London में शामा जी कृष्णा वर्म और ये अपना एक journal भी जारी करते हैं इस society से, that is Indian Sociologist और ऐसे ही 1909 में मदलाल धिंगरा जो मार देते हैं, करजन विली को मारते हैं ये करजन विली जो है Assistant of Secretary for State for India in London कहने का मतलब ये है ये करजन विली कौन है ये जो Secretary State का इंडिया का लंदन में बैठता है उसका Assistant है ये मदलाल धिंगरा इसको मार देते हैं मैंने तुम्हें क्या कहा था ये किसी ना किसी को तूम मारेंगे revolutionary activity को जंदा रखने के लिए ये किसी ना किसी को मारेंगे तो यहाँ पी मतलाल धिंगरा जो है ये मारते हैं करजन विली को धिंगरा को जो है death sentence 1909 में घुशित कर दिया जाता है और India house activities को मनला India house activities को रोक दिया जाता कि अब तुम ऐसी activities नहीं कर पाऊगे उसके बाद जो सावरकर है इनको इंडिया को इंडिया में डिपोर्ट कर दिया जाता है शामा जी कृष्णा वर्मा यहां से भाग जाते है और वो कहां पर settle हो जाते है पैरिस में अगें अब मुझे चीज बताईए जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि जो यह activity start कर रहे है जो यह activity start कर रहे है revolutionary activity start कर रहे है अब यह जो लोग है no doubt no doubt कि revolution को जिन्दा रखने के लिए अब कोई पैरिस जा रहा है कोई फ्रांस जा रहा है कोई लंडन जा रहा है कोई यूएस से जा रहा है यह क्यों यह अपने आपको बचाने के लिए नहीं again मैंने जैसे तुम्हें बताया ये revolution को जिन्दा रखने के लिए ताके बाहर से भी activity हम कर सकें बाहर के देशों को भी बता सकें यहाँ अंग्रेज दूद के दूले नहीं है अंग्रेज हमारे देश में किस तरीकी की activities कर रहे है इंडिया लोगों का साथ चाहिए जो बाहर settled हैं इंडिया से बाहर settled हैं उन लोगों का साथ चाहिए so that हम expose कर सकें किसको ब्रिटिश सरकार को expose कर सकें यह में नहीं हैं यहाँ पे तो इस तरीकी की activities होती है यह वेस्ट में ठीक है ऐसा ही एक Stuttgart जर्मनी में भी activity होती है यह Stuttgart जर्मनी में कौन है मैडम भीकाजी कामा यह तिरंगा लहरा देती हैं वहाँ पे और वहाँ पे second socialist second international socialist conference हो रही होती है 1907 में Stuttgart जर्मनी में तिरंगा लहरा देती है वहाँ पे तो अबिस्ट जब लहरा दिया तिरंगा जब लहरा दिया तो obviously बात है क्या होगा that means देश की भावना जागेगी यहाँ समझ में आया और यह जो मैडम भीकाजी कामा है इनको बोलते हैं Mother of Indian Revolutionary जैसे हमने बात करी थी Father of Indian undest कौन है बालगंगा दतिलग जी Valentine शिरूर ने बोला था लेकिन Mother of Indian Revolutionary भारत में क्रांतिकारी भावना को जगाने की Mother जननी कौन है मैडम भीकाजी कामा क्योंकि मैडम भीकाजी कामा और सर्दार राना यह दोनों मिलके जो है इंडिया को स्मगल करते थे चीज़े अब इस स्मगल वर्ड जो है यह सब बाहर से इंडिया बेशते थे ताकि इंडिया में जो रैवलुशनर वो जागा रहे तो इसलिए इनको Mother of Indian Revolutionary कहा जाता है अब यह वो पर्सन है जिन्होंने एक जन्रल जारी किया था तलवार मैडम भीकाजी कामा जो है यह उपरेड करती थी Paris से Geneva से और इन्होंने एक जन्रल और जारी किया जिसे हम क्या रहते हैं बंदे मात्रम तो इस इस वेरी इंपॉर्डन समन में है इस इस वेरी इंपॉर्डन यहाँ पे तलवार भी इन्होंने जारी किया जन्रल और यहां पे इन्होंने बंदे मात्रम भी जारी किया अगेर ये कर क्या रहे हैं क्यों कर रहे हैं रेविलुशन को जिन्दा रखने के लिए अभी हमने बड़ा भवानी मंदिर मित्रा मिला ठीक है और बंदे मात्रम संद्या, तलवार और भारत माता प्लस ये तुम्हारा तलवार बंदे मात्रम ये जो पेपर्स हैं, ये जर्नल्स हो हैं ये कर क्या रहे हैं क्योंकि देश में जो लोग है वो इसको पढ़ रहे हैं जब इसको पढ़ रहे हैं तो at the end जो है at the end इस चीज की जो बावना है जो नैशनलिसम की भावना है revolution को जिन्दा रखने की बात है तो वो जो चीज है ये लोग accept कर रहे है इस चीज को तो इसका मतलब ये है कि इसको आगे लेके जाना चाहिए तो this is the important one अब बात करते हैं कि जैसे आपने देखा world war one हुआ moderns extremists ने support किया war को मैंने तुम्हें बताया था moderns क्या कहते हैं कि मना लो इनको मना लो जैसे मर्जी अपनी national duty है और चलो करते हैं extremists कहते हैं कि बदले में self rule मिलेगा revolutionaryist कहते हैं कि भाई यही opportunity है इसको use करो इसको मारो बगाओ इंडिया से समझ में आया तो यहाँ पे America में एक JD को बाहर है वो सवदेश सेवक हो जो है start करते हैं Vancouver में और एक paper जारी करते हैं गुर्मुखी मतब पंजाबी language में and that paper is सवदेश सेवक यह सवदेश सेवक जारी किया जाता है अगेन वहाँ पे जो पंजाबी लोग है उनको साथ लेने के लिए और अपनी बाते रखने के लिए United India House स्टेटल में सेट कर दिया जाता है 1910 में जीडी कुमार एंड तारकनादास यह तारकनादास वो ही हैं अंग्रीजी सरकार भी चुपने ही बैठेगी अंग्रीजी सरकार भी आपको क्या करेगी रिस्टिक्शन लगाईगी तो भाई यह रिस्टिक्शन लगाईए हैं इन्होंने यहां अब कोई बंदा कैनडा नहीं आसे तारकनादास एक इंडियन स्टुडेंट है और फिर्स लेडर अफ इंडियन कॉम्मिटी इन नॉर्थ अमेरिका तो स्टाट ए पेपर कॉल प्री हिंदोस्तान ये एक प्री हिंदोस्तान का एक पेपर जारी करते हैं कौन तारकनादास ओके यह रिलाइज आच जारी किया तारकनादास ने और ये उसमें लिखते क्या है कि इंडियन लोगों को फिजी तो बेज सकते हैं ये फिजी में बेजनाएं का मतलब क्या है कि वहां पे ऐसे लेडर काम करेंगे वहां पे लेबर का काम करवाने के लिए ये इच्छुक है ये labor का काम करवाना चाहते हैं कौन अंग्रेज इंडियन से लेकिन ये इंडियन को North America बें बेजने से रोक रहे हैं वो क्यों रोक रहे हैं क्योंकि वहां पे अगर याद होगा पहला सविधान जो बना था लिखित सविधान वो बना था US का पहला देश अंग्रेजों से जो आ आइडियाज के कारण North America में लोगों को बेजने से रोका जा रहा है और फीजी बेज रहे हैं और फीजी क्यों बेज रहे हैं भाई जाके आप वहां पे labor का काम करो समझ में है Center of revolutionary activities soon shifted to the US which provided a free political atmosphere सिदी सी बात यह है कि धीरे-धीरे activities US में established हो रही है और यह center बन रहा है धीरे-धीरे देखो again question यहाँ पे यह है कि इंडिया में सारे आपके areas Bengal, Maharashtra, Madras, Punjab, दिल्ली यह इलाके जो best है for the revolutionary चीज़ों के लिए लेकिन US में बना, France में हमने पढ़ा, Germany में हमने पढ़ा, Japan में हमने पढ़ा तो यहाँ पे भी activities हो रही हैं इंडिया के बाहर, तो यह जो लोग है US को center बना रही है आगे उसके बाद Europe की बात करें, Berlin Committee बनाई गई for Indian Independence जो के 1915 में बनाई गई किसके दोरा, बिरिंदरनाथ, चटोपादया और बिपेंदरनाथ, दत्ता दोरा बनाई गई तो यह जो आपकी Berlin Committee है, पूछा जा सकता है तुम्हें, यह Berlin Committee किस चीज़ के लिए थी इंडिया की Independence के लिए थी, किसने बनाई थी, बिरिंदरनाथ, चटोपादया और बिपेंदरनाथ, दत्ता तो यह लोग क्या करना चाते हैं, देश को आजाद करवाना चाते हैं, नैशनलिजम की बावना को बनाना चाते हैं और revolution को जिन्दा रखना चाते हैं, different corners of the world, clear, yes, अब बात करते हैं घदर movement के, जैसे हमने बात करी, जैसे हमने बात करी, कि जो घदर, आपकी, जो यूएस है वो center बनता चला जा रहा है, तो यहाँ पे जो center है, अब यहाँ पे जो है आपका घदर movement, इसका जो पहला नाम है, form at Vancouver and United India House in Seattle, यह मिने आपसे अभी बात करी थी, कि यह setup होता है यहाँ पे, फिर धीरे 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 जो है, इसकी organization गदर पार्टी बनती है, और गदर पार्टी को establish कहां भी किया जाता है, San Francisco US 1913 में, इसको Pacific Coast, Hindustan Association के नाम से भी जानते हैं, और इनको Hind Association of America के नाम से भी जानत जो गदर हैं, English भाषा में publish किया जाता है, और vernacular language को promote करते हैं, और वहाँ पे जो US में आपके अंग्रेजी सरकार को expose करने की कोशिश करते हैं यह, और भारत में nationalism फैलाने की बात करते हैं, और बताते हैं कि Indian economy को कैसे इनों यह चूस रहे हैं, और कैसे पैसा इंडिया से बा बात कर रहे हैं कि यह ऐसे हो रहा है हमारे भारत देश में, पुलियाप, करतार सिंग सराबा जो के एक वनवदा founders हैं इस party के, यह वो है करतार सिंग सराबा, आज अगर हम भगस सिंग जी की बात करते हैं, तो भगस सिंग जी को करांती कारी बनने के लिए किस ने परवोक कि जा उनके आइडिल कौन हैं, करतार सिंग सराबा, तो बहुत सारे movies में भी देखते हैं कि एक करतार सिंग सराबा की मोद अगर भगस सिंग खड़े कर सकता है, और एक भगस सिंग की death होने के बाद, जब यह इनको फांसी होने होती है, तो देश में कितने भगस सिंग खड़ हो जाएंगे, तो करतार सिंग सराबा जो हैं वो घदर पार्टी से लिंक करते हैं, तो दिस इस वेरी इंपॉर्टन पॉइंट, क्लिया, तूड़े देर बिगंस गदरिंग वार अगेस अ बिडिश राज, हम यहां पे इंडिया से बाहर गदर गदर करी जा रहे हैं, और व मेरा नाम क्या है, तो मैं कहूंगा गदर, मेरा काम क्या है, गदर, मेरा रेवलुशन क्या है, कहां पे रेवलुशन करना है, मुझे भारत में, और जल्दी ही मैं इंडिया में जाऊंगा, और अगेन इंडिया को आजाद करवाऊंगा, यह कौन कहा रहे हैं, करतार सिंग सर अब एक्शली जो है यह जो गदर वर्ड है यह जो वर्ड है गदर इस वर्ड का मतलब ही रिपोल्ट होता है विद्रो गदर वर्ड का मतलब ही रिपोल्ट होता है तो मेरा नाम विद्रो ठीक है और देश को आजाद करवाने के लिए विद्रो क्या एम है विद्रो किसके साथ अंग्रेजों के साथ क्यों भारत को आजाद करवाने के लिए मैं पेन और पेन से, पेन और कॉपी से लही निख सकता मैं तो देश को आजाद करवाना चाता हूँ ये करदार सिंग सराबाजी की बाते हैं जैसे हमने बात करी गदर पार्टी ये आपकी सैन फ्रेंसिस्को में है तो ऐसी ही अगर हम बात करते हैं गदर के founder कौन कौन है देखें सोहां सिंग बाखना ये बाबा सोहां सिंग बाखना ये president है और general secretary कौन है लाला हर्दिया इनके इलावा बहुत सारी लोग और भी है ये person भी involved है आपकी गदर movement में leaders के नाम पूछे जा सकते है दो main person है सोहां सिंग बाखना एंड लाला हर्दिया बाकी बरकतुला जी और कांशिरा मरोली जी और केसर सिंग तथकट ये भी किसके साथ involved है आपके dad is in the गदर party very important गदर means revolt जैसे मैं तुम्हें बताया कि what is the meaning of gather गदर का मतलब होता revolt और front page के उपर अंग्रेजी राज का कच्चा चीठा और an expose of British rule ये एक issue करते थे मैंने तुम्हें क्या बताया था कि गदर paper issue किया जाता था और गदर paper का पहला page जो होता था उसमें लिखते थे कि हाँ इनका कच्चा चीठा क्या है कच्चा चीठा का मतलब ये है कि इन एंड आउट क्या है अंग्रेजी सरकार का जो इंडिया में हमें exploit कर रहे है वो सारी बाते front page पे लिखते थे ताकि देश जो है विद्रो के लिए त्यार रहे देश जो है इनकी इनके against वो और revolution जिन्दा रहे और हम देश को आजाद करवा पाए ये कौन कहा रहे हैं ये गदर वाले लोग कहा रहे है Most powerful impact was made by the poems that appeared in the Gathers soon collected and published as a Gathers and distributed free of cost बहुत सारी poems भी बनाएं गई बहुत सारी कविताएं भी लिखी गई और उनका collection बना दिया गदर की गूंज नाम से और जो लोगों को बहुत ज़दा खीचती थी और देश के अंदर लोगों को देश के आजादी के लिए परवोग करती थी तो that is very important अब इनके जो members हैं इसके इलावा एक आदा और देख लेओ क्या है यह सारे लोग जो है यह किसके साथ लिंग करते हैं तो पेपर में पूछा जा सकते हैं इनमें से कौन सा member है कौन सा नहीं है क्लियर कामा गाटा मारो इंसिडेंट अब अक्शली जब देश में इतनी activities हो रही होंगे तो अंग्रेज भी चुपनी रहेंगे अंग्रेजों ने इंडियन्स को बाहर जाने से रोक दिया यह जो कामा गाटा मारो है एक ship है यह जैपनीज ship है यह अब इस जैपानी ship में बहुत सारे इंडियन्स बैठे थे खास करके पंजाबी 370 लोग जो जा रहे थे कैनेडा जब कैनेडा में उतरने के लिए बोला गया जब उतरने दिया गया तो यह कहते कि हाँ आप नहीं आ सकते आप बापिस जाओ कलकत्ता में एक पोर्ट है जिसका नाम है बजबज पोर्ट वहां पे सारे के सारे यह जो पंजाबी लोग हैं वहां पे सारे लोगों को गोलियां मारती जाती है वहां तो इस इंसिडेंट इस एक कामा गाटा मारू एक जहाज है जो बाई गुर्दित सिंगा है यह देखते हैं क्या है कामा गाटा मारू वाउजा नेम आफ जैपनी शिप इसमें 370 पैसेंजर हैं मेली सिख हैं, पंजाबी मुस्लिम हैं इम्मिग्रेंट्स हैं, सिंगपूर से वैंगूवर कैनेडा जा रहे हैं और कैनेडन अथॉरिटी ने बोल दिया कि हाँ आप लोग नहीं आ सकते जब बापिस बेज दिया गया कलकता में बजबज पोर्ट के उपर यहाँ पे गुरिया मार दिगी और साले लोगों को मार दिया गया यहाँ पे, और बोला गया कि आप इंडिया पापिस जाओ ठीक है, यह सारी चीज़ दिगी बेंगॉल रेवलुशनरीज वर कॉन्टेटेट पॉलिटिकल डखैथीज वर कमिटेट टू रेज फंड मिली इन दा पंचा यहाँ पे जो रेवलुशनरीज बेंगॉल में थे इनका बदला लेने के लिए खड़े हो गए क्योंकि बेंगॉल में कलकत्ता में बजबज पोर्ट के उपर मारी थी गुलिया फिर उसके बाद जो है पंचाब के अंदर भी इस रिफॉर्म को इस जो मुव्मेंट को आगे बढ़ाने के लिए फंड लिकठा किया गया ताकि हम इसको सपूर्ड कर सके और एक्स्प्लोजिव सिच्विशन जो है वो आपकी क्रियेट होगी पंचाब तो इस तरही के से लोगों को मारा लिए यह है जी आपका जैपनिशिप कामा गाटा मत वेरी इंपॉर्नेट अब ब्रिटिश सरकार का रिस्पॉंस क्या था ब्रिटिश सरकार का रिस्पॉंस क्या था इस चीज़ के बदले में इंडिया में ब्रिटिश सरकार भी चुप नहीं रहेगे यह बेंगौर में, माहराष्टरा में, मदरास्त में, पंजाम में, दिल्ली में US में, फ्रांस में, जैपैन में, जर्मनी में तुम इतनी चीजे करी आ रहे हो revolutionary activities को जगा रहे हो तो add and ये भी चुप नहीं रहेंगे तो अंग्रेजी सरकार क्या करती है sedacious meeting act 1907 करती है जिसमें आप लोग meetings नहीं कर सकते अगर आपने meetings करी तो ये उठाएंगे जेल में डाले explosive substance act 1908 आपसे explosive नहीं अगर आपसे पकड़ा गया, जेल criminal law amendment act 1908 criminal law में amendments करी गई newspaper incitement of offense act 1908 again आप newspaper में कुछ चाप नहीं सकते अंग्रेजी सरकार के गेज press act 1910, again rules regulation और लेकिया आए गए तुम paper में कुछ चाप नहीं सकते, अगर ऐसा किया तो at the end क्या करेंगे at the end क्या करेंगे, भाई तुम लोग को जेल डालेंगे, license cancel किया जाएंगे जो पहले हमने पड़े थे, law written वाले same उसी तरीके की बात यहां पे करी गई defense of India act 1915 ये बड़ा important है इसमें again defense त्यार रखने के लिए बात करेंगे, कि हाँ, अगर इस तरीके की activities होंगी, तो इंडिया का defense system खराब होगा तो हमें तो बचाना है देश को ये अंग्रेजी सरकार कह रही है लेकिन actually जो revolutionaries हैं, वो इनको कह रहे हैं कि तुम बागो यहां से पॉंट समल में आया तो revolutionaries तो यह कह रहेंगे तुम जाओ देशाजाद है हमारा, बस बात खतम हम अपनी activities खतम कर देंगे लेकिन यहां पर defense of India पास करने का मतलब यह था, कि revolutionaries वाले लोगों को मतलब suppress करना है revolutionaries activities जो है 1918 के बाद जो है थम गई, रुख गई थी वो क्यों रुख गई, क्योंकि बहुत सारे tough कानून पास किये गई पुलिस के दवारा self rule की बाते करते, यह पुलिस के दवारा रुका गया लाठी चार्ज बगरा कर देते थे यह self rule और responsible government की बात करी थी अगर आपको याद होगा हमने discuss भी किया था अगस्त declaration जिसे हम और क्या कहते है Montague Montague declaration के नाम से जानते हैं जिसमें इन्होंने बात करी थी responsible government की 1917 की यह declaration यह हमने discuss किया था arrival of Gandhi and non-violent method गांधी जी का arrival हो गया इंडिया में गांधी जी non-violence चाते हैं लेकिन अगेन यह लोग हैं जो revolutionary वाली लोग हैं यह violence कर रहे हैं अगेन मैं बात कर रहा हूँ context में British India के context में कि यह violence करते हैं bum फिकते हैं गोलियां मारते हैं लेकिन यहाँ पे गांधी जी क्या कर रहे हैं बातों से काम चला रहे हैं बातों से काम मतलब देश को इकठा भी कर रहे हैं nationalism भी जगा रहे हैं और अंग्रेजी सरकार से बाते करके ही उस चीज़ का solution लेके आ रहे हैं तो non-violent method से काम कर रहे हैं और गांधी जी का जो aura है जा गांदी जी के साल लोग जो है और भी अटेच होते चले जा रहे हैं जिसके कारण ये जो नैशनलिजम की बाते हैं ये आपकी थमने लग गए क्योंकि कानून भी ऐसे पास कर दिये न्यूस पेपर, डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट, क्रिमिनल एक्ट, सिडिशियस एक्ट पता नहीं क्या क्या पास कर दिया और दूसरी जगह के उपर गांदी जी का अर्राइवल भी हो गया और कानून भी इतने खतरनाक होगे कि हाँ आप जो है एक्टिविडिस को आगे नहीं लेके जा सकते थे तो ये सारी बाते जो करी गई आपके इस एक्ट में करी गई और के आगे भड़े तो ये था आपका फर्स्ट रेविलुशनरी फेस बाकी इस लेक्टर की जो पीडिएफ है वो आपको मिल जाएगी टेलेग्राम चैनल की उपर इंस्ट्राग्राम की उपर आप इससे परसनल कनेक्ट कर सकते हैं और कुछ पूशना आप पूश सकते हैं अगर आप इन एक्जाम की स्टेट PCS की तयारी कर रहे हैं तो आप इंडोल कर सकते हैं जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएगा अगर आप UPPCS RO ARO की तयारी वि कर रहे हैं UPPCS RO ARO की तयारी कर रहे हैं तो उसका बैच भी है उसके सारे जो है description और comment section में मिल जाएंगे नहीं तो आप सिधा study.io app या website.io पर जाके आप purchase कर सकते हैं आपको ये code लगाना है तो code लगाईए अपना discount ले सकते हैं इस code को लगाके So thank you so much guys All the very best, अच्छे से पढ़िए तियारी कीजिए अपनी ठीक है? और आगे भढ़िए मैं सर्फ ये ही कोँगा आप से और यहां पर आप connect रहे न मेरे साथ टेलिग्राम चैनल के साथ lectures, video, सब कुछ मैं यहां पर share करता हूँ So किसी का कोई doubt हो, आप उससे पूछ सकते हैं